हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 10th SST का history बुक से chapter number 4, the age of industrialisation. ठीक है, चलिए चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले एक बार बेसिक ओवरव्यू ले लेते हैं कि चैप्टर में हम क्या-क्या चीज़ स्टडी करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे इंट्रोडक्शन दिया हुआ है। इस इंट्रोडक्शन में हमें दो पिक्चर्स के बारे में पढ़ना है। पहला है ये the dawn of the century और दूसरा पिक्चर है दो मैजिशियन के बारे में। ठीक है, ये दोनों पिक्चर के बारे में कुछ बेसिक बात जानेंगे, इंट्रोडक्शन खत्म हो जाएगा। ठीक है, मेन टॉपिक स्टार्ट होता है यहाँ से। बात करें टोटल इस चैप्टर में कितने टॉपिक्स है तो वो है छः। ठीक है, छः में से सबसे पहला टॉपिक है ये before the industrial revolution. Industrial revolution के पहले क्या सीन था वो हम देखेंगे। ठीक है, coming up of the factory, कैसे factory आया, फिर किस स्पीड से industrial change हुआ, वो सब चीज़ हम यहाँ पे स्टडी कर रहे होंगे। फिर उसके बाद आ जाता है दूसरा टॉपिक। इसमें हम दो चीज़ों को, दो चीज़ों का कंपैरिजन देखेंगे। एक है हैंड लेबर और उसके बाद दूसरा है मशीन्स, steam power. ठीक है, देखेंगे इनका क्या खास बात था, इन, इसके आने के बाद क्या-क्या चेंजेस हुआ, वो सब चीज़ इस सेकेंड टॉपिक में हम देख रहे होंगे। ठीक है, देखिए लाइफ ऑफ द workers इसी में स्टडी करेंगे। इतना करते ही ये जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो एंड हो जाएगा। इस पूरे चैप्टर में हम दो कंट्रीज़ पे मेन फोकस करेंगे। ठीक है, एक होगा ब्रिटेन, ठीक है, जहाँ से मेन Industrial Revolution शुरू हुआ, और दूसरा होगा इंडिया, जिसको यहाँ पे colonies बोला गया है। ठीक है, तो तीसरा टॉपिक में हम स्टडी कर रहे होंगे कि colonies में यानी इंडिया में कैसे Industrialisation हुआ, क्या-क्या फीचर्स था, वो हम स्टडी करेंगे। ठीक है, फिर the age of Indian textiles इसी में टॉपिक है, वो देख रहे होंगे। What happen to weavers, और फिर, आ, Manchester comes to India. ये इतना स्टडी करने से हमारा जो तीसरा टॉपिक है वो एंड हो जाएगा। फिर आ जाएंगे चौथे टॉपिक पे, Factories come up. ये भी हम इंडिया के रेफरेंस से ही पढ़ रहे होंगे कि इंडिया में पहले क्या था, जो entrepreneurs थे वो कौन-कौन से थे वो देखेंगे। ठीक है, फिर where did the workers come from, ये सब इंडिया के रेफरेंस लेके हम पढ़ते चले जाएंगे। ठीक है, इतना करने से जो, आ, चौथा टॉपिक था वो एंड हो जाएगा। अब आ जाएंगे पांचवें टॉपिक पे, the peculiarities of industrial growth. Industrial growth का क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स था, फीचर्स था, वो सब चीज़ हम इसमें स्टडी करेंगे। ये हो जाएगा पांचवा टॉपिक और इसको ख़त्म करते ही हम आ जाएंगे लास्ट टॉपिक पे, जो कि है Market for goods. बस ये छः टॉपिक स्टडी करने से ये जो हमारा पूरा चैप्टर है वो एंड हो जाएगा। तो आप देख ही रहे हैं चैप्टर का लेंथ काफ़ी बड़ा है, तो उसी के हिसाब से वीडियो का लेंथ भी काफ़ी बड़ा होगा। और आपको पता ही है मेरा पढ़ाने का तरीका, जब भी हम पढ़ाते हैं तो बीच बीच में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी दे दिए जाते हैं। ठीक है, तो ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ साथ आप एग्जाम के लिए भी एक अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो पाए। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, ब्रेक ले लेके हम बता देंगे कि आपको कहाँ कहाँ पे ब्रेक लेना है, क्योंकि अगर आप ये वीडियो पूरा एंड तक देख लेते हैं और जिस तरीके से हम, अ, अंडरलाइन किए हैं वैसे आप, आप भी अगर अंडरलाइन कर लेते हैं तो आपको इस चैप्टर के ऊपर और कोई वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा। एक बार टाइम इन्वेस्ट कीजिए, पूरा आपका चैप्टर अच्छे से खत्म हो जाएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को।
तो देखिए, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन पार्ट। पहला पिक्चर के बारे में पढ़ते हैं। लिखा हुआ है कि इन 1900 इस साल में एक पॉपुलर म्यूजिक पब्लिशर थे जिनका नाम था ई टी पॉल, नाम याद कर लीजिए, ठीक है। इन्होंने एक म्यूजिक बुक प्रोड्यूस किया। म्यूजिक बुक में यानी इस बुक में म्यूजिक लिखा हुआ होगा, ठीक है। तो इस म्यूजिक बुक का जो कवर पेज था ना, जो ऊपर का कवर होता है, उस कवर पेज में एक पिक्चर था जिसमें लिखा हुआ था the dawn of the century. यही पिक्चर था, मतलब कवर पेज में ये इस ऐसा पिक्चर लगा हुआ था। अब इस पिक्चर में क्या क्या खास बात है वो हम नोटिस करेंगे यहाँ पे। सबसे पहला बात, आपने ये दो चीज़ यहाँ पे नोटिस किया है। सबसे पहले इस म्यूज़िक बुक के पब्लिशर कौन थे, तो ई टी पॉल, ये नाम याद रखेंगे, ठीक है। फिर इस पिक्चर का नाम क्या है, तो डॉन ऑफ द सेंचुरी, ठीक है, सिर्फ dawn of the century. Dawn का मतलब होता है बिगिनिंग, ठीक है, शुरुआत किसी चीज़ का। तो सेंचुरी का मतलब आपको पता ही है, पीरियड ऑफ हंड्रेड ईयर्स, ठीक है। तो यहाँ पे किसी चीज़ का शुरुआत हो रहा है, उस इस पिक्चर में अनाउंस किया हुआ है। देखिए, as you can see from the illustration, at the centre of the picture में क्या है, एक गॉडेस लाइक फिगर है जिसको द एंजल ऑफ प्रोग्रेस बोला गया है, ठीक है, bearing the flag of the new century. Picture के बीचों बीच में आप देखेंगे तो आप पाएंगे एक यहाँ पे एंजल लाइक फिगर है, परी जैसी एक यहाँ पे वुमेन को बनाया हुआ है, ठीक है। इनके हाथों में एक फ्लैग है जो न्यू सेंचुरी का फ्लैग ली हुई है, ठीक है। फिर आगे देखिए, she is gently perched on a wheel with wings symbolising the time. ये जो angel like goddess like figure है वो किस पे खड़ी हुई है, तो काफ़ी जेंटल तरीके से एक व्हील, पहिए पे खड़ी हुई है, ठीक है। और ये पहिया क्या सिंबलाइज कर रहा है, टाइम को सिंबलाइज कर रहा है। जैसे जैसे पहिया रोटेट होके घूम के आगे बढ़ेगा वैसे वैसे मतलब टाइम भी आगे बढ़ रहा है, ठीक है। फिर आगे देखिए, और अगला क्या खास बात है इसमें, her flight is taking her into the future. और वो इस पहिए पे चल के कहाँ पे जा रही है, जैसे जैसे वक्त बीत रहा है वैसे वैसे वो फ्यूचर में जा रही है, ठीक है। Floating about behind her are the signs of progress. और उनके आसपास और उनके पीछे कुछ चीज़ें फ्लोट कर रहा है, तैर रहा है, वो क्या है, वो सब साइंस ऑफ प्रोग्रेस, जैसे कि railway, camera, machine, printing press, factory, आप यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर में। इनके आसपास ये सब चीज़, रेलवे, कैमरा, मशीन्स, ये सब चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इन्हीं सब चीज़ों को क्या बोला गया है, साइंस ऑफ प्रोग्रेस। ये सब चीज़ जहाँ पे आपको दिख रहा है मतलब वहाँ पे क्या हो रहा है, प्रगति, प्रोग्रेस हो रहा है, तो इनको साइन बोला गया है, ठीक है। इसको आप याद रखेंगे, एक मार्क्स का एमसीक्यू में भी पूछ सकते हैं कि साइंस ऑफ प्रोग्रेस किसको किसको माना जाता है, तो इन सब चीज़ों को हम साइंस ऑफ प्रोग्रेस कहते हैं, ठीक है। चलिए, तो इतना ही बात आपको प्रिपेयर करना था इस पिक्चर से। सबसे पहला बात, इसके publisher E T Paul, picture का नाम क्या है, डॉन ऑफ द सेंचुरी, इसका मीनिंग भी समझा दिए। पिक्चर के सेंटर पे क्या है, एक गॉडेस लाइक फिगर है, ठीक है, और वो अपने हाथों में एक फ्लैग ली हुई है न्यू सेंचुरी का, ठीक है। वो एक व्हील पे खड़ी है, ये व्हील क्या सिंबलाइज कर रहा है, टाइम को, ठीक है। और वो उड़ते हुए कहाँ जा रही है, फ्यूचर में जा रही है, ठीक है। और उनके आसपास इन सब चीज़ों को दर्शाया गया है जो कि क्या है, प्रोग्रेस का साइन है, ठीक है। चलिए, इतना चीज़ आपने जाना। इसके ऊपर क्वेश्चन इस टाइप से बनता है कि आपको एग्जाम में इस पिक्चर के ऊपर दो तीन चार पांच स्टेटमेंट दे देंगे और बोलेंगे कौन सा राइट स्टेटमेंट है, कौन सा सही फीचर है, कौन सा गलत फीचर है, ऐसे करके क्वेश्चन पूछेंगे, एक मार्क्स का पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये सब फीचर आप नोट करेंगे। चलिए फिर एक और पिक्चर है यहाँ पे जिसको बोला गया है टू मैजिशियंस। देखिए जो मशीन्स और टेक्नोलॉजी का जो ग्लोरिफिकेशन है ना, ऊपर वाले हमने पिक्चर में देखा कि ये जो मशीन और टेक्नोलॉजी है इनको साइंस ऑफ प्रोग्रेस कहा गया है, मतलब ये सब चीज़ों को ग्लोरीफाई किया गया है, ठीक है, मतलब बढ़ा चढ़ा के, मतलब इनको हाईलाइट किया हुआ, इनका इंपॉर्टेंस बताया गया है। तो इन सब चीज़ों का जो ग्लोरिफिकेशन है वो और भी ज़्यादा हो जाता है कब, जब एक और पिक्चर पब्लिश होता है एक ट्रेड मैगजीन में, ठीक है, लगभग हंड्रेड ईयर्स अगो पहले। इस पिक्चर में दिखाया गया है दो मैजिशियन को, दो, दो जादूगर को दिखाया गया है इस पिक्चर में। एक जादूगर है जिसका नाम है अलादीन और दूसरा जादूगर है मॉडर्न मैकेनिक। चलिए थोड़ा लाइन बाय लाइन जाते हैं। The one at the top is the Aladdin from the Orient who built a beautiful palace with his magic lamp. सबसे पहले इस ओरिएंट वर्ड का मतलब समझ लेते हैं। ओरिएंट का मतलब यहाँ पे लिखा हुआ है the countries to the east of the Mediterranean. Mediterranean के जो ईस्ट में है, अभी वर्ल्ड मैप में देख लेंगे कहाँ पे है मेडिटेरेनियन सी, उसको यहाँ पे ओरिएंट कहा जाता है। मतलब जनरली जो एशिया जो कॉन्टिनेंट है उसको ओरिएंट कहा गया है, ठीक है। The term arises out of a view, a Western viewpoint that sees this region as pre-modern, traditional and mysterious. ये जो टर्म है ओरिएंट, ये मतलब वेस्टर्न व्यू पॉइंट, वेस्टर्न के लोग जो लोग हैं, ठीक है, यूरोप के खासकर से, उन लोगों ने ये टर्म को निकाला है। मतलब ये टर्म बोलने का मतलब है कि यहाँ के जो लोग हैं, एशिया के जो लोग हैं, वो पुराने ज़माने के हैं, प्री मॉडर्न है, ठीक है, ट्रेडिशनल है काफ़ी और काफ़ी रहस्यमय है, उसको ओरिएंट कहा गया है। आप एक बार वर्ल्ड मैप में आते हैं, वहाँ पे और क्लियर समझ पाएंगे आप। तो ये आप देखिए, ये है वर्ल्ड मैप। यहाँ पे आपको बीचों बीच में यहाँ पे मिलेगा मेडिटेरेनियन सी, ठीक है। तो इसके ईस्ट में, तो यहाँ पे ये जो है एशिया कॉन्टिनेंट, ठीक है, इसको क्या बोला गया है, ओरिएंट। ये प्री मॉडर्न है, ट्रेडिशनल है, मिस्टीरियस है, ठीक है। और यहाँ पे है आपका वेस्टर्न वर्ल्ड, ये सब, ठीक है। चलिए, तो ये जो अलादीन है ना, ये कहाँ को, कहाँ से बिलोंग करता है, ओरिएंट, एशिया वाले रीजन से बिलोंग करता है, ठीक है। तो ये अलादीन क्या करता है, एक ब्यूटीफुल पैलेस बनाता है अपने मैजिक लैम्प से। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, इस पिक्चर में दो मैजिशियन, पिक्चर का नाम ही है टू मैजिशियन, ठीक है। तो पहला मैजिशियन हो गया ये अलादीन, जो अपने इस लैम्प को घिसता है और लैम्प को घिस के एक बहुत ही अच्छा महल बना देता है, ठीक है, जादुई तरीके से। फिर दूसरा मैकेनिक है जो नीचे दिखाया हुआ है, इसको बोला गया है मॉडर्न मैकेनिक, ये दूसरा मैजिशियन है, ठीक है, जो अपने मॉडर्न टूल से वी मतलब बनाता है एक नया मैजिक, एक नया मैजिक क्रिएट करता है, जिसमें, अ, ब्रिजेस बनाता है वो, ships, towers, high rise buildings. इसके पास, अ, हथियार के रूप में क्या था, ये मैजिक लैम्प था, जादू से इसने ये पैलेस बना दिया। लेकिन इस जो मॉडर्न मैकेनिक है इसके पास क्या है, टूल्स है, ठीक है, मॉडर्न टूल्स है। ये इस मॉडर्न टूल्स का हेल्प से ब्रिजेस, शिप्स, टॉल बिल्डिंग्स ये सब बनाता है, ठीक है। तो दोनों को मैजिशियन कहा गया है, समझे कि नहीं। तो Aladdin, Aladdin is, uh, shown as represented, representing the east and the past. तो अलादीन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ईस्ट का जो कंट्रीज है, एशिया वाला जो रीजन है उसको, और जो पहले का रीजन है पास्ट, वो थिंकिंग डिनोट कर रहा है ये पहला वाला पिक्चर, ठीक है। और जो मैकेनिक है, जो नीचे वाला जो मैजिशियन है, वो स्टैंड करता है for west and the modernity. ये वेस्टर्न व्यू पॉइंट को डिनोट करता है और मॉडर्न का जो आने वाला जो वर्ल्ड है वो इसी पे बेस्ड होगा। इसका दिन अब गया, ठीक है, जादू वादू का दिन गया, अब दिन किसका है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टाइम है, ठीक है। वो चीज़ ये दो, इस दो मैजिशियन के द्वारा दर्शाया गया है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे भी हम देख रहे हैं कि यहाँ पे भी क्या किया गया है, ग्लोरीफाई किया गया है। ये वर्ड पे आप ध्यान दीजिएगा, मशीन्स एंड टेक्नोलॉजी को क्या किया गया है, ग्लोरीफाई किया गया है, ठीक है, दोनों ही पिक्चर में। चलिए, दोनों पिक्चर का थीम यही है, ग्लोरीफिकेशन। आगे देखते हैं, दिस इमेजेस, ये जो हम हमने दो इमेजेस देखा, ये एक काफ़ी अच्छा अकाउंट प्रस्तुत करता है ऑफ द मॉडर्न वर्ल्ड, ठीक है। इससे हम मॉडर्न वर्ल्ड को और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं ये दो पिक्चर से। तो मो-, हमने ये समझा कि जो मॉडर्न वर्ल्ड है आज के टाइम का, वो एसोसिएटेड है रैपिड टेक्नोलॉजिकल चेंज के, चेंज से और इनोवेशन से। इनोवेशन का मतलब कोई चीज़ नया प्रोड्यूस करना, ठीक है, नया इन्वेंशन होना, मशीन, Factory, रेलवे और स्टीमशिप। तो मॉडर्न वर्ल्ड जो है वो सब इसी के आसपास घूम रहा है, काफ़ी तेज़ गति से प्रोग्रेस हो रहा है। प्रोग्रेस का कारण क्या है, टेक्नोलॉजिकल चेंज है, मशीन्स है, Factories है, रेलवे, स्टीमशिप्स, ये सब चीज़ है, ठीक है। ये सब चीज़ हम समझे यहाँ पे। फिर आगे देखिए, तो इस चैप्टर में हमें पढ़ना क्या है, द एज ऑफ Industrialisation. मतलब Industrialisation का History अगर पढ़ना है आपको तो History ऑफ Industrialisation सिंपली क्या बन जाता है, स्टोरी ऑफ डेवलपमेंट। हमें ये समझना पड़ेगा कि डेवलपमेंट कैसे हुआ, कैसे ये जो आज का टाइम का जो मॉडर्न एज हम देख रहे हैं ये कैसे इवॉल्व हुआ, कैसे कैसे टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस हुआ, ठीक है। तो अगर हम डेवलपमेंट समझ लें, टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस समझ लें, तो हम क्या पढ़ लेंगे, Industrialisation का History पढ़ लेंगे। समझ रहे हैं कि नहीं बात का गहराई? चलिए, तो इस चैप्टर में हम यही सब क्वेश्चंस का आंसर ढूंढ रहे होंगे कि कैसे ये इमेजेस डेवलप हुआ, हम कैसे इस इमेजेस से रिलेट कर पा रहे हैं, ठीक है। क्या Industrialisation जो है वो सिर्फ टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट पे ही बेस्ड है या फिर कुछ और भी है Industrialisation में, और can we today continue to glorify continuous mechanization of all work. आज के टाइम में हम देख रहे हैं कि सभी वर्क में क्या आ रहा है, मशीन्स का यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। तो इसको हम क्या हमेशा ग्लोरीफाई कर सकते हैं, इसको हमेशा अच्छे व्यू पॉइंट से ही देखा जाए, देखा जाया जाए या फिर इसका कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट भी है। तो ये सब जो क्वेश्चंस का आंसर है और इसके साथ साथ जो Industrialisation है इसका इम्पैक्ट क्या पड़ा लोगों के ज़िंदगी पे, तो इन सब क्वेश्चन का आंसर हमें इस चैप्टर में मिल रहा होगा, ठीक है। तो इस चैप्टर का शुरुआत करेंगे हम, पहले देखेंगे History को, मतलब ब्रिटेन का History पे फोकस करेंगे सबसे पहले कि कैसे वहाँ पे Industrialisation हुआ, ठीक है, द फर्स्ट Industrialisation है ब्रिटेन। और उसके बाद हम आएंगे colonies यानी India पे स्टडी फोकस कर देंगे, ठीक है। हम देखेंगे कि यहाँ पे कैसे जो कॉलोनियल रूल था, जो ब्रिटिश रूल था, उन्होंने कैसे industrial change लाया India में, ठीक है, वो चीज़ को स्टडी कर रहे होंगे, समझे कि नहीं। तो बस इतना ही था Introduction पार्ट। इसमें दो पिक्चर के बारे में जो भी फीचर है उतना जो हम अंडरलाइन किए हैं उतना प्रिपेयर कर लेंगे, काफ़ी होगा। इससे बाहर तो यहाँ से कुछ प्रिपेयर नहीं करना है। आ जाइए पहले टॉपिक पे।
चलिए अब स्टार्ट करते हैं पहला टॉपिक को, बिफोर द Industrial Revolution. देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। जब भी हम Industrialisation वर्ड को सुनते हैं तो हम इसको एसोसिएट कर देते हैं growth of factory industry के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे दो वर्ड को आपको समझना पड़ेगा, एक होता है factory और एक होता है इंडस्ट्री, दोनों में डिफरेंस है। Factory मतलब एक ऐसा बिल्डिंग, एक ऐसा प्लेस जहाँ पे कुछ मशीन्स रखा हुआ है और इस मशीन्स के हेल्प पे कुछ प्रोडक्ट को हम मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। तो इस बिल्डिंग या फिर प्लेस को क्या बोल देंगे? Factory बोलेंगे, समझे कि नहीं। मान लीजिए इस factory में एक प्रोडक्ट बन रहा है, मान लीजिए कपड़ा बन रहा है, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं है कि एक कंट्री में सिर्फ एक ही factory होगा, ऐसा एक और भी यहाँ पे factory है, ये भी क्या बना रहा है? कपड़ा ही बना रहा है, टेक्सटाइल बना रहा है। यहाँ पे एक और factory है, ये भी क्या बना रहा है? टेक्सटाइल बना रहा है। यहाँ पे एक और factory है, ये भी क्या बना रहा है? टेक्सटाइल बना रहा है, ठीक है। तो इन सारे factory को मिला के जो है वो क्या बोलेंगे हम लोग? टेक्सटाइल इंडस्ट्री बोल देंगे। बात अगर यहाँ पे नोटिस कीजिएगा, आप समझ रहे हैं इंडस्ट्री और factory में डिफरेंस। Factory मतलब एक सिर्फ बिल्डिंग, एक ऐसा एक प्लेस जहाँ पे मशीन्स का हेल्प से कुछ चीज़ को प्रोड्यूस किया जा रहा है, उसको factory बोलते हैं। और इंडस्ट्री मतलब सारे factory को मिला के जो सेम टाइप का प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है। ये सारे factory क्या बना रहे हैं? कपड़ा बना रहे हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री सबको बोल देंगे, पूरे को मिला के टेक्सटाइल इंडस्ट्री बोलेंगे, समझे। चलिए, तो यहाँ पे लिखा है कि हम अक्सर क्या करते हैं, Industrialisation का मतलब factory इंडस्ट्री समझ लेते हैं कि जितना ज़्यादा factory इंडस्ट्री growth हो रहा है, मतलब factory का ग्रोथ हो रहा है, उतना ही ज़्यादा Industrialisation हो रहा है, हम ऐसा समझ के रखे हुए हैं, ठीक है। जब भी हम इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं तो हमारा मतलब होता है factory प्रोडक्शन, ठीक है। इंडस्ट्रियल workers अगर हम बोल रहे हैं तो हम क्या बोल रहे होते हैं? Factory workers के बारे में बोल रहे होते हैं, ठीक है। तो अगर हम हिस्ट्रीज ऑफ Industrialisation के बारे में पढ़ने जा रहे हैं तो हम of very often begin with the setting up of the first factory. हम हमेशा ये पढ़ते हैं सबसे पहले कि सबसे पहले कैसे जो पहला factory था वो कैसे सेटअप हुआ, कहाँ सेटअप हुआ, ठीक है। वो सब चीज़ हम पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, मतलब जब हम Industrialisation पढ़ना स्टार्ट करते हैं तब, ठीक है। लेकिन इस आइडिया के साथ एक प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम क्या है, वो ये है, देखिए लिखा है कि even before factories began to dot the landscape in England and Europe, there was large scale industrial production for an international market. ये कीवर्ड है यहाँ पे, देखिए, this was not based on factory. बोला गया कि Factories का आने से पहले, कहाँ पे, खासकर से अभी हम इंग्लैंड और यूरोप का बात कर रहे हैं, ठीक है, ब्रिटेन का, तो यहाँ पे Factories का आने से पहले भी क्या होता था, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन होता था। और ये इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन काफ़ी लार्ज स्केल था, मतलब बहुत ज़्यादा गुड्स प्रोड्यूस होता था। और ये गुड्स को क्या अपने ही कंट्री में कंज्यूम कर लेते, कर, और ये गुड्स को क्या अपने ही कंट्री में कंज्यूम कर लेते थे? तो नहीं, ये गुड्स को क्या क्या चीज़ के लिए प्रोड्यूस किया जाता था? फॉर इंटरनेशनल मार्केट, मतलब दूसरे दूसरे कंट्री में बेचने के लिए इस गुड्स को प्रोड्यूस किया जाता था। तो मतलब उस समय भी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन था। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का मतलब सिर्फ factory प्रोडक्शन नहीं होता है, ठीक है।
इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन मतलब उस समय भी तो कपड़ा प्रोड्यूस होता था ना, तो उस कपड़ा प्रोडक्शन को क्या बोला गया है यहाँ पे? इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन बोला गया है, ठीक है। तो बोलने का मतलब सिर्फ यहाँ पे इतना है कि Factories का आने से पहले भी बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल में इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन होता था इंटरनेशनल मार्केट के लिए। बस डिफरेंस ये था कि ये इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन factory पे बेस्ड नहीं था, मतलब ये इसमें जो सामान बनता था वो factory में नहीं बनता था, बल्कि कहाँ बनता था? लोगों के घरों घरों में बनता था, हाथों से बनाया जाता था, ठीक है, बिना मशीन्स का हेल्प से। तो इसी फेज़ ऑफ Industrialisation को कई सारे हिस्टोरियंस क्या कहते हैं? प्रोटो Industrialisation कहते हैं। Very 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 important. Proto word का मतलब क्या होता है? इंडिकेटिंग द फर्स्ट और अर्ली फॉर्म ऑफ समथिंग। किसी भी चीज़ का शुरुआती स्टेज को प्रोटो कहा जाता है, यानी आप इसका मतलब प्री भी समझ सकते हैं, ठीक है, प्री Industrialisation. देखिए तो एग्जाम में अगर डेफिनेशन पूछते हैं प्री Industrialisation का, तो आपको सिर्फ इतना बात लिखना है कि Factories से आने से पहले भी, Factories के आने के आने के पहले भी इंग्लैंड और यूरोप में लार्ज स्केल इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन होता था इंटरनेशनल मार्केट के लिए, और ये इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन factory पे बेस्ड नहीं था। यहाँ पे चीज़ें बनाए जाते थे लेकिन लोगों के घरों में बनाया जाता था हाथों के हेल्प से, ठीक है। तो इसी फेज़ को क्या कहते हैं? इसी फेज़ को कहते हैं प्रोटो Industrialisation. समझे कि नहीं समझे यहाँ तक? चलिए अब ये देखते हैं कैसे होता था कैसे नहीं होता था, वो हम समझेंगे अब यहाँ पे। ये बात है किस समय का? तो ये बात है सेवनटीन्थ एंड एटीन सेंचुरी का। सेंचुरी का मतलब अभी आपको पता है पीरियड ऑफ हंड्रेड ईयर्स। अब ये सेवनटीन सेंचुरी क्या होता है, एटीन सेंचुरी क्या होता है, इसको समझ लेते हैं। अगर कहीं पे बोला जा रहा है सेवनटीन सेंचुरी तो इसका मतलब है सिक्सटीन हंड्रेड वन से लेके सेवनटीन हंड्रेड तक, ठीक है। इस टाइम पीरियड को क्या बोल देंगे? सेवनटीन सेंचुरी बोलेंगे, समझे कि नहीं? उसी तरीके से एटीन सेंचुरी किसको बोलेंगे बताइए? तो बिल्कुल सही कहा आपने, एटीन्थ यहाँ पे लिखा हुआ है तो लास्ट में एटीन हंड्रेड तो होगा ही, और इस शुरुआत कहाँ से हुआ होगा? तो सौ साल आप पूरा कर दीजिए, सत्रह सौ एक से लेकर अठारह सौ तक। इस पीरियड को क्या बोलेंगे? एटीन सेंचुरी। तो ये प्रोटो Industrialisation किस समय में हुआ था? तो सेवनटीन्थ और एटीन सेंचुरी में। टाइम पीरियड याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए इस समय में दो टाइप के लोग थे, एक यहाँ पे दो टाइप के लोगों का डिस्कशन किया हुआ है, एक है मर्चेंट और दूसरे हैं पीजेंट्स और आर्टिजन्स। मर्चेंट्स कहाँ पे है? टाउन्स में है। यूरोप के जो टाउन्स थे वहाँ पे मर्चेंट्स थे। मर्चेंट्स का मीनिंग होता है व्यापारी। व्यापारी मतलब जिनका काम होता है सामान को सिर्फ खरीद के दूसरी जगह पे बेचना, ठीक है। व्यापारी का काम सिर्फ इतना ही होता है। तो ये जो मर्चेंट थे टाउन्स के, ये कहाँ चले गए? Began moving to the country side. ये मर्चेंट्स कहाँ पे गए? कंट्री साइड यानी रूरल एरिया में गए, ठीक है। मर्चेंट्स कहाँ पे? टाउन्स में है, तो टाउन से ये गए रूरल एरिया में, और वहाँ पे जाके मनी सप्लाई किए किसको? पीजेंट्स और आर्टिजन्स को। अब इन दोनों वर्ड का मतलब क्या है? पहले के टाइम पे मतलब फार्मर्स नहीं बोलते थे हम लोग, पीजेंट्स बोलते थे। पीजेंट एक ऐसा इंसान हो गया जो एक स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड पे एक ऐसा इंसान जो एक स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड में कुछ ग्रो करता हो या फिर एनिमल्स को पालता हो, ठीक है, ऐसे इंसान को पीजेंट्स कहा जाता था पहले। अब ये लैंड हो सकता है इसी का हो सकता है, क्या तो ये उसको ओन करता हो या फिर रेंट पे लिया हो, ठीक है। तो ऐसे इंसान को पीजेंट बोलेंगे। और आर्टिजन्स का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कारीगर, जो अपने हाथों से कोई सामान बनाए, ठीक है, जैसे कि आ, कुछ भी हो गया, मटका हो गया, आ, कोई टूल्स हो गया, अपने हाथों का इस्तेमाल करके बनाए, उसको आर्टिजन्स कहते हैं, समझे। तो ये मर्चेंट्स जो है टाउन से कहाँ पे गए, कंट्री साइड में गए। ये सब किसका बात हो रहा है, यूरोप का बात हो रहा है, ठीक है। तो मर्चेंट्स टाउन से कहाँ पे गए, कंट्री साइड में गए। कंट्री साइड में कौन है, पीजेंट्स और आर्टिजन्स है। तो ये मर्चेंट्स इन पीजेंट्स और आर्टिजन्स को क्या किए, मनी सप्लाई किए, इनको आके पैसा दिए, ठीक है। और इनको परसुएड यानी मनाए कि ये क्या करे, प्रोड्यूस करे फॉर एन इंटरनेशनल मार्केट। मतलब ये मर्चेंट्स जाके इस पीजेंट्स और आर्टिजन्स को बोले कि हम आपको पैसा देते हैं, आप सामान प्रोड्यूस करना स्टार्ट कीजिए। इतना सामान प्रोड्यूस करने का मकसद क्या है, ताकि हम दूसरे दूसरे कंट्रीज़ के जो मार्केट है वहाँ पे अपने सामान को बेच पाएंगे, समझे कि नहीं। चलिए, मर्चेंट्स कहाँ पे है, टाउन्स में है। ये पीजेंट्स और आर्टिजन्स कहाँ पे है, कंट्री साइड में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब दो चीज़ों से जो गुड्स का डिमांड है वो बढ़ गया, ठीक है। पहला था एक्सपेंशन ऑफ वर्ल्ड ट्रेड और दूसरा था acquisition of colonies in different parts of the world. ये जो यूरोप जो कॉन्टिनेंट है, इसके जो अलग अलग कंट्रीज़ है, फ्रांस हो गया, इंग्लैंड हो गया, ठीक है, ये लोग क्या करते थे, अलग अलग देश को गुलाम बना रहे हैं, जिसमें से एक इंडिया भी था। तो उस गुलाम देशों को क्या कहा जाता है, colonies कहा जाता है, ठीक है। तो वर्ल्ड के अलग अलग पार्ट में colonies का नंबर बढ़ते जा रहा था, ये लोग ज़्यादा ज़्यादा कंट्री को गुलाम बनाए जा रहे थे। तो ये हो गया एक फैक्टर। और एक फैक्टर था एक्सपेंशन ऑफ वर्ल्ड ट्रेड, मतलब दो कंट्रीज़ के बीच में जो व्यापार था, ट्रेड था, वो बढ़ते जा रहा था, ज़्यादा गुड्स का एक्सचेंज हो रहा था, ठीक है। तो ये दो रीज़न का वजह से क्या हुआ, गुड्स का जो डिमांड है वो बढ़ने लगा, ठीक है। अब देखिए अब हुआ क्या, but merchants could not expand production within towns. ये जो मर्चेंट्स है टाउन्स में रहते थे, ठीक है, लेकिन ये मर्चेंट्स क्या नहीं कर पाए, ये टाउन्स में अपना प्रोडक्शन, गुड्स का प्रोडक्शन बढ़ा नहीं पाए। अब ऐसा क्यों, देखिए इसको समझते हैं। This was because here, here मतलब टाउन्स में अर्बन क्राफ्ट और एंड ट्रेड गिल्ड्स पाए जाते थे। गिल्ड का मतलब होता है ग्रुप, एसोसिएशन। अब ये क्या है डिटेल में समझते हैं। देखिए, वर पावरफुल, जो टाउन्स थे वहाँ पे urban craft and trade guild थे, ये काफ़ी पावरफुल थे। अब ये urban craft and trade guild क्या होता है वो समझिए। These were association of producer, ये एक ऐसे प्रोड्यूसर्स का ग्रुप था जो क्राफ्ट पर्सन को मतलब आर्टिसन को ट्रेन ट्रेन करते थे कि ऐसे ऐसे सामान बनाना है।
मेंटेन कंट्रोल ओवर प्रोडक्शन, कितना सामान बनाना है, कैसे बनाना है, वो उसको पूरा कंट्रोल करते थे ये प्रोड्यूसर्स का ग्रुप, ठीक है। फिर रेगुलेटेड कंपटीशन एंड प्राइसेस, ठीक है, मतलब कितना प्राइस पे बिकेगा, कोई बाहर का कोई मर्चेंट एंटर नहीं कर सकता है, ठीक है, इसमें, इस ट्रेड में। फिर restricted the entry of new people into the trade, ठीक है, तो मतलब ऐसे ग्रुप ऑफ, ऐसे एसोसिएशन ऑफ प्रोड्यूसर को क्या कहा जाता है, urban craft and trade guild कहा जाता है, समझे कि नहीं। मतलब सिंपल लैंग्वेज में अगर बोले तो ये urban craft and trade guild क्या है, ये एक ऐसे, एक, ये एक ऐसे एसोसिएशन है प्रोड्यूसर का जो क्राफ्ट पर्सन को ट्रेन करते थे, प्रोडक्शन के ऊपर कंट्रोल बनाए रखे हुए थे और रेगुलेट कर रहे थे किसी भी टाइप का कंपटीशन को, मतलब कोई भी नया इंसान को अंदर नहीं आने देते थे, कोई नया दुकानदार, मतलब कोई एक नया मर्चेंट यहाँ पे खड़ा नहीं हो सकता है, ठीक है, वो अपना सामान नहीं बेच सकता है, किसी भी नए लोगों को अंदर नहीं आने देते थे। मतलब ये लोग जो अब जो प्रोड्यूसर पहले से है वही लोग सामान प्रोड्यूस करते रहेंगे, ठीक है। तो जो नए मर्चेंट है टाउन्स के, वो उसीलिए यहाँ पे बोला गया कि merchants could not produce within towns, expand production within town, town के अंदर प्रोडक्शन नहीं बढ़ा पा रहे थे ये मर्चेंट, इसलिए ये मर्चेंट कहाँ गए, कंट्री साइड में गए, समझे कि नहीं, क्योंकि टाउन्स में क्या है, ये urban craft and trade guild है और ये लोग किसी भी नए पर्सन को ट्रेड में घुसने नहीं देते थे, ठीक है। चलिए, और इसके साथ साथ उस समय जो रूलर्स हुआ करते थे उन्होंने डिफरेंट गिल्ड्स को, डिफरेंट ग्रुप्स को, समझ रहे, उनको मोनोपोली दे दिया था right to produce and trade in specific product. मतलब एक मान लीजिए एक स्पेशल टाइप का प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट सिर्फ यही गिल्ड बनाएगा, यही ग्रुप ऑफ प्रोड्यूसर बनाएंगे, ठीक है, ऐसा कुछ राइट्स दे रखा था इन रूलर्स ने, इसलिए इसलिए भी ये जो मर्चेंट थे ये प्रोडक्शन को एक्सपेंड नहीं कर पा रहे थे टाउन्स के अंदर, ठीक है। It was therefore difficult for new merchants to set up business in towns. तो कोई एक नया मर्चेंट अगर सोचेगा कि टाउन्स में बिजनेस सेटअप कर ले तो उसके लिए काफ़ी मुश्किल था बिकॉज ऑफ ये गिल्ड। गिल्ड क्या होता है वो हमने समझा, ये क्या क्या करते थे वो हमने समझा, और साथ ही साथ जो रूलर्स है ये भी सिचुएशन को काफ़ी डिफिकल्ट बना दिए थे। इन्होंने मोनोपोली, मतलब एक ही प्रोड्यूसर जो है वो स्पेशल टाइप का प्रोडक्ट जो है वो प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, और कोई इंसान ये प्रोडक्ट को नहीं बना सकता है। तो ऐसा मोनोपोली राइट उन्होंने दे रखा था प्रोड्यूसर को, ठीक है, तो इसलिए कोई नया मर्चेंट यहाँ पे अपना बिजनेस सेटअप नहीं कर पा रहा था। इसीलिए ये जो merch they turn to the country side, they यानी ये जो मर्चेंट है कहाँ चले गए, कंट्री साइड की तरफ गए, ठीक है। चलिए, तो इसके ऊपर एक क्वेश्चन बन जाता है इस टॉपिक के ऊपर, आपसे पूछेंगे आ, कि why did merchants in Europe go to the countryside in the seventeen and eighteen century. ये जो मर्चेंट थे क्यों कंट्री साइड में गए सेवनटीन और एटीन सेंचुरी में, ये टाइम पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो वही रीज़न आपको देना पड़ेगा। पहला तो क्या हुआ, गुड्स का डिमांड बढ़ गया दो रीज़न से, एक तो एक्सपेंशन ऑफ वर्ल्ड ट्रेड, दूसरा एक्विजिशन ऑफ colonies, ठीक है। गुड्स का डिमांड बढ़ गया, ये पहला रीज़न हो गया। दूसरा रीज़न ये था कि टाउन्स में अर्बन क्राफ्ट और ट्रेड गिल्ड थे, जिनके कारण यहाँ पे प्रोडक्शन को एक्सपैंड कर पाना पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, ठीक है। और ये ट्रेड गिल्ड क्या है इसके ऊपर भी अलग से क्वेश्चन आ सकता है, तो इसका डेफिनेशन यहाँ से यहाँ तक तैयार रखेंगे, ठीक है। फिर तीसरा रीज़न हमने ये देखा कि जो रूलर्स थे उन्होंने मोनोपोली राइट दे रखा था स्पेसिफिक प्रोडक्ट के प्रोड्यूसर को, ठीक है, जिस वजह से जो नए मर्चेंट थे वो अपना बिजनेस टाउन्स में सेटअप नहीं कर पा रहे थे। तो ये तीन रीज़न से ये मर्चेंट जो है कहाँ गए, कंट्री साइड में गए हेल्प लेने के लिए। कंट्री साइड में कौन है, ये पीजेंट्स और आर्टिजन्स है, समझे कि नहीं। चलिए तो ये आप प्रिपेयर कीजिएगा। फिर आगे देखिए, आगे क्या लिखा हुआ है। अब आगे बात किया जा रहा है कंट्री साइड का, मतलब पीजेंट्स और आर्टिजन्स के बारे में पे बताया गया है। इन द कंट्री साइड ये जो पीजेंट्स और आर्टिजन्स थे ये काफ़ी पुअर थे, तो ये लोग मर्चेंट्स के लिए काम करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। ये एक ऐसा समय था जब ओपन फील्ड्स डिसअपियर हो रहे थे और जो कॉमन्स थे उनको इनक्लोज किया जा रहा था। कॉमन्स का मतलब एक ऐसा ओपन फील्ड, ठीक है, जिसको कोई भी यूज़ कर सकता है, वो किसी का नहीं है, मतलब उस पर कोई भी आके खेती कर ले, पशु चरा ले, ठीक है। तब तो उतना पॉपुलेशन नहीं था, लैंड काफ़ी ज़्यादा था, तो ऐसे खुले हुए मैदान को ओपन फील्ड और कॉमन्स कहते हैं, ठीक है। तो ये जो समय था सेवनटीन्थ और एटीन सेंचुरी, इस समय ऐसे खुले मैदान को क्या किया जा रहा था, घेरा किया जा रहा था, इंक्लोज किया जा रहा था, ठीक है। तो अब तक जो पीजेंट्स और आर्टिजन्स थे, ये पीजेंट्स इन ओपन लैंड और ओपन, अ, कॉमन्स को यूज़ कर रहे थे। तो जब इनको इंक्लोज करना स्टार्ट कर दिया गया तो इनके लिए मुश्किल हो गया, ठीक है। अब ये कहाँ पे खेती करे, कहाँ पे पशुपालन करे, देखिए। तो वो जो कॉटेजर्स थे, जो कुटिया में रहते थे, झोपड़ी में रहते थे, और जो पीजेंट्स थे जो काफ़ी पुअर थे, जो ये कॉमन लैंड्स पे पहले डिपेंड करते थे for their survival, gathering their firewood, berries, vegetables, hay and straw, had now to look for alternative sources of income. तो ये पुअर पीजेंट और कॉटेजर्स का ये कॉमन कॉमन्स का जैसे ही इंक्लोजर होने लगा तो इनके लिए काफ़ी मुश्किल पैदा हो गया। ये लोग ये सारा काम पहले इस कॉमन्स और ओपन फील्ड से कर लेते थे, लेकिन जब इनको इन, इस ओपन फील्ड और कॉमन्स को इंक्लोज किया जाने लगा तब इनके लिए काफ़ी मुश्किल हो गया। तो ये लोग क्या करने लगे, अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ इनकम ढूँढने लगे कि और कहाँ से कमाई आए जो इनका घर चले, ठीक है। कई सारे जो कॉटेजर्स और जो पीजेंट्स थे उनके पास काफ़ी छोटे प्लॉट ऑफ लैंड थे, which could not provide work for all members of the household. तो घर में जितने भी लोग थे उस छोटे ज़मीन पे कैसे काम करे, ठीक है, सारा लोग के लिए काम नहीं मिल पा रहा था, समझे। So when merchants came round, uh, came around and offered advances to produce goods for them, peasant households eagerly agreed. तो जब मर्चेंट आए और इन, uh, पीजेंट्स को एडवांस ऑफर किए, पैसा दिए और बोले कि आप मेरे लिए गुड्स बनाओ, तब ये पीजेंट्स जो थे वो काफ़ी इच्छा से एग्री कर गए, मतलब मर्चेंट्स के लिए प्रोड-, सामान प्रोड्यूस करने के लिए काफ़ी मतलब ईगरली एग्री कर गए, समझे कि नहीं, क्यों एग्री कर गए हम समझ ही रहे हैं इसका रीज़न। चलिए आगे देखते हैं। By working for the merchants they could remain in the countryside and continue to cultivate their small plot. Merchant के लिए काम करने से पीजेंट को दो फायदा मिला। नंबर वन, एक फ़ायदा तो ये हुआ कि वो अपने कंट्री साइड में मतलब रूरल एरिया में ही रह सकते हैं। ये बहुत बड़ा फैक्टर होता है, जब भी हम कोई जॉब करते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि हमारे घर के पास ही जॉब मिल जाए, ठीक है, क्योंकि घर में रह के जॉब करने का एक मज़ा ही अलग है।
तो यहाँ पे बोला गया कि उनको अब कंट्री साइड छोड़ के टाउन्स में नहीं जाना पड़ेगा जॉब का तलाश में, ठीक है, काम का तलाश में। तो मर्चेंट जब पैसा दे रहे हैं तो इनका रोजी रोटी जो है वो अपने घर में ही चल जा रहा है, मतलब कंट्री साइड में ही रह के वो काम करके घर का खर्चा चला रहे हैं, ठीक है। और दूसरा एडवांटेज ये हुआ पीजेंट को कि वो लोग कंटिन्यू कर पा रहे थे to cultivate their small plot, ठीक है, मतलब घर का खर्चा चल रहा था। तो income, income from proto industrial production supplemented their shrinking income from cultivation. तो ये जो पहले ये जो पीजेंट्स थे वो सिर्फ छोटे से ज़मीन पे कल्टीवेशन करके अपना घर चला रहे थे, अब उनका इनकम बढ़ गया। क्यों? क्योंकि ये जो प्रोटो इंडस्ट्रियल फेज था इसमें जो प्रोडक्शन हो रहा था इससे उनका इनकम सप्लीमेंट हो गया, इनकम बढ़ गया थोड़ा, ठीक है। It also allowed them a fuller use of their family labour resources. और घर में मान लीजिए चार पांच लोग हैं, बच्चा बीवी जो भी है, उनको भी मतलब जो फैमिली लेबर है उनको भी अच्छे से यूज़ करने का मौका मिल गया इन पीजेंट्स को, ठीक है। चलिए अब इसके ऊपर भी एक क्वेश्चन बन जाता है, आपसे एग्जाम में पूछेंगे कि why did the farmers या फिर peasants in the European countryside agree to work for the merchant in the seventeenth and eighteen century. ये पीजेंट क्यों एग्री कर गए मर्चेंट के लिए काम करने के लिए? तो यही सब पॉइंट आपको लिखना पड़ेगा कि ये ऐसा समय था जब ओपन फील्ड और कॉमन को इंक्लोज किया जा रहा था, ठीक है। तो ये कॉटेजर्स और poor peasants alternative source of income ढूंढने लगे। किसी, कई लोगों के पास काफ़ी छोटा ज़मीन था जिसमें जो घर के जितने भी मेंबर्स हैं उन सबको काम नहीं मिल पा रहा था, ठीक है। तो ये सब रीज़न से जो पीजेंट है वो काफ़ी ईगरली एग्री कर गए मर्चेंट्स का ऑफर को ऑफर को लेके, ठीक है। इससे फ़ायदा भी हुआ पीजेंट्स को, पीजेंट अपने घर में ही रह के काम कर पा रहे थे, उनको, उनको कहीं बाहर जाने का ज़रूरत नहीं पड़ रहा था। और साथ ही साथ जो, जो भी फैमिली लेबर रिसोर्सेज है उनको ये काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ कर पा रहे थे। तो ये सब पॉइंट्स देके आपको ये आंसर लिखना पड़ेगा, ठीक है। और एक बात आपको बता दें कि, कि इस चैप्टर से जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स है वो अगर आपको सब एक जगह पे चाहिए तो आपको मेरे वेबसाइट पर विजिट करना पड़ेगा W W W dot C B S E guidance web dot com. आप यहाँ पे जाएंगे, क्लास टेन वाले सेक्शन पे जाएंगे और सब्जेक्ट पे क्लिक करके चैप्टर के नेम पे क्लिक करके आप इसका क्वेश्चन आंसर एक जगह पे पा सकते हैं, ठीक है। अभी आप सिर्फ समझते चलिए और चैप्टर जब खत्म हो जाएगा तब आप उस क्वेश्चन आंसर को एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि एक काफ़ी क्लोज रिलेशनशिप डेवलप हो गया टाउन और कंट्री साइड में, ठीक है। टाउन्स में कौन है? मर्चेंट है। कंट्री साइड में कौन है? पीजेंट्स और आर्टिजन्स है। तो मर्चेंट जो थे वो टाउन्स में बेस्ड थे, लेकिन जो वर्क, जो मेन काम हो रहा था प्रोडक्शन का, वो कहाँ पे हो रहा था? कंट्री साइड में हो रहा था। काम कर कौन रहा था बताइए? तो बिल्कुल सही कहा, पीजेंट्स कर रहे थे वो काम, पीजेंट हाउस होल्ड, ठीक है। तो मान लीजिए कोई एक मर्चेंट है, कोई एक व्यापारी है, कपड़े का व्यापारी, मर्चेंट क्लोथियर, वो इंग्लैंड में है, ठीक है। तो वो कैसे काम करवाता था देखिए, वो वूल परचेस करता था सबसे पहले वूल स्टेपलर से। स्टेपलर कौन होता है? एक ऐसा इंसान होता है जो स्टेपल यानी सॉर्ट करता है wool according to its fibre.
मतलब धागे को हल्का हल्का जो रेशा है वो देखकर अलग अलग क्वालिटी के वूल को वो सेपरेट करता है। ऐसे इंसान को क्या बोलते हैं? स्टेपलर कहते हैं। तो ये मर्चेंट सबसे पहले वूल खरीदता था किससे? अच्छे क्वालिटी का वूल प्राइस के हिसाब से, ठीक है, वो खरीद लेता था वूल स्टेपलर से, ठीक है। फिर वो वूल ले जाके किसको देता था? जाके वो देता था स्पिनर्स को। स्पिनर क्या करते हैं, इसी वूल को स्पिन करके इस वूल को कन्वर्ट कर देते थे थ्रेड में, यानी जिसको यार्न बोलते हैं। ये वूल से अब उसने क्या बना दिया? थ्रेड बना दिया, है कि नहीं? तो स्पिनर का काम ख़त्म। अब उसको फिर अगले स्टेज में किसके पास ले, ले जाया जाता था? तो उसको वीवर के पास ले जाया जाता है। वीवर क्या करता है, इस थ्रेड को यूज़ करके एक कपड़ा बुन देता है। इस थ्रेड से क्या बन गया? कपड़ा, क्लोथ बन गया, ठीक है। ये बनाया कौन? वीवर, ठीक है। उसके बाद वीवर से वो आ, कपड़ा कहाँ जाएगा? अब फुलर के पास जाएगा। फुलर कौन होता है? फुलर एक ऐसा इंसान होता है जो गैदर्स क्लोथ बाय प्लीटिंग, वो कपड़े को एक जगह इकट्ठा करता है, ठीक है, उसको फुलर कहते हैं। फिर इकट्ठा करके उस कपड़े को कहाँ भेजा जाता है? To the dyers. Dyers क्या होता है? वो कपड़े को डाई कर देगा, अलग अलग कलर दे देगा, ठीक है। तो इस हिसाब से प्रोडक्शन होता था। और फाइनली फाइनली जो फिनिशिंग है वो लंदन में किया जाता था, ठीक है। तो London in fact came to be known as the finishing centre. तो लंदन को कहा जाता था उस समय का फिनिशिंग सेंटर है, ठीक है। तो इस तरीके से काम चलता था उस समय में। उस समय में मतलब proto industrial proto industrialisation phase में, ठीक है, सेवनटीन और एटीन सेंचुरी में। चलिए आगे देखते हैं और क्या लिखा हुआ है। तो ये जो प्रोटो इंडस्ट्रियल सिस्टम्स है उसको कौन कंट्रोल कर रहा था? मर्चेंट कंट्रोल कर रहे थे, ठीक है, सारा देख रेख यही कर रहे थे। और जो गुड्स है, जो सामान है, वो उसको बना कौन रहा था? तो वास्ट नंबर ऑफ प्रोड्यूसर्स थे, वो उस सामान को बना रहे थे, working within their family farms not in factory. और ये जो प्रोड्यूसर थे factory में काम नहीं करते थे, वो अपने घर में काम करते थे, समझ रहे हैं ना। इसी को तो प्रोटो इंडस्ट्रियल सिस्टम बोलते हैं। मतलब इस समय में factory नहीं आया हुआ था, लेकिन तभी भी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन होता था, ठीक है। वो प्रोडक्शन कहाँ होता था? घर में होता था, फैमिली लेबर का यूज़ करके, ठीक है। At each stage of production, 20 to 25 workers were employed by each merchant. This meant that each clothier was controlling hundreds of workers. हर एक स्टेज में, यहाँ जो हमने अलग अलग स्टेज देखा कि पहले वुल को परचेज करना स्टेपलर से, तो स्टेपलर हो गया, फिर स्पिनर हो गया, फिर वीवर हो गया, फुलर हो गया, डायर्स हो गया। तो हर एक स्टेज में लगभग 20 से 25 workers इन्वॉल्व थे। यहाँ पे 20 से 25 वर्कर काम कर रहे हैं, यहाँ से 20 से 25 वर्कर काम कर रहे हैं, फिर यहाँ पे भी 20 से 25 वर्कर काम कर रहे हैं। इस तरीके से प्रोडक्ट प्रोडक्शन होता था, ठीक है। और ये सबको एक मर्चेंट कंट्रोल करके रखा हुआ था, ठीक है। ऐसे करके बहुत सारे मर्चेंट भी थे वहाँ पे। तो this mean that each clothier, तो हर एक जो एक इसका मतलब है कि एक जो मर्चेंट था ना, एक अगर कपड़े का व्यापारी है तो वो लगभग 100 workers को कंट्रोल करके रखा हुआ था। स्टेपलर से रख के, स्टेपलर से लेके स्पिनर से लेके वीवर से लेके फुलर से लेके डायर तक, ठीक है। तो ये सब बात यहाँ पे बोला गया है, समझेगी नहीं? चलिए तो इसके ऊपर दो क्वेश्चन हम आपको बता दिए। एक क्वेश्चन ऐसा पूछा जाएगा आपसे पूरा टॉपिक के ऊपर, आपसे बोलेंगे कि व्हाट वाज प्रोटो Industrialisation, इसका डेफिनेशन पूछेंगे तो आप यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे सबसे पहले। फिर इसी क्वेश्चन में ऐड करेंगे कि explain the important features of proto Industrialisation, इसका कुछ फीचर्स बताइए। तो पहला फीचर आप इसको लिखेंगे समराइज करके, ठीक है, मर्चेंट के बारे में। दूसरा फीचर आप ये लिखेंगे पीजेंट्स के बारे में, और तीसरा फीचर आप ये लिख सकते हैं इसके बारे में, ठीक है, कि इस पूरे सिस्टम को मर्चेंट कंट्रोल करके रखा हुआ था और हर एक स्टेज में 20 से 25 वर्कर काम करते थे, मतलब एक मर्चेंट लगभग 100 वर्कर्स को कंट्रोल करके रखा हुआ था, ठीक है। इस तरीके से मतलब मार्क्स के ऊपर डिपेंड करेगा कि कितना पॉइंट लिखना है। चलिए इसका डिटेल आंसर आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, फिलहाल आप समझे इतना। चलिए चलिए अब स्टार्ट करते हैं अगला टॉपिक। अगला टॉपिक है the coming up of the factory. अभी तक हम देखें कि प्रोडक्शन जो है वो कहाँ पे हो रहा था, कंट्री साइड में हो रहा था, है कि नहीं। अब देखते हैं factory कैसे कैसे आया और कैसे कैसे सीन चेंज हुआ। लिखा है कि the earliest factories in England came up by the seventeen thirties. अब ये समझिए 1730 और यहाँ पे एस लिखा हुआ है, इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है 10 ईयर का पीरियड, मतलब जहाँ भी एस लगे तो उसका 10 ईयर का पीरियड है। यहाँ पे 30 में एस लगा है, मतलब ये हो गया 1730 से लेके 1739 तक, ठीक है, इसको बोला जाता है सेवनटीन थर्टीज़, समझे कि नहीं। उसी तरीके से अगर कोई आपसे बोले कि आप अभी ट्वेंटीज़ में है, मतलब आपका एज जो है वो अभी क्या है, ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी नाइन के बीच में है, समझे कि नहीं, ये होता है इसका मीनिंग। तो यहाँ पे लिखा है जो इंग्लैंड में जो सबसे पहले जो Factories आए वो क-, किस टाइम पे आए थे, सेवनटीन थर्टीज़ में आए थे। कौन सा सेंचुरी है बताइए ये, तो आप बोलेंगे ये एटीन्थ सेंचुरी का बात किया जा रहा है, है कि नहीं। चलिए, लेकिन फ-, पहले Factories तो इस टाइम पे आए, लेकिन जो, जो वो समय जब Factories का नंबर्स मल्टीप्लाई हुआ वो था लेट एटीन्थ सेंचुरी। एटीन्थ सेंचुरी का मतलब क्या है आप बताइए, तो आप बोलेंगे 1700 से लेके सत्रह सौ एक सौ एक से एक से लेके 1800 तक, ये होता है एटीन सेंचुरी। अब यहाँ पे लेट एटीन सेंचुरी बोला गया है, मतलब देखिए बीच, इन दोनों के बीच में क्या पड़ेगा, तो 1750 ये ईयर पड़ेगा, इसको बोलेंगे मिड एटीन सेंचुरी, समझे कि नहीं। इससे पहले वाले ईयर्स को जैसे कि सेवनटीन हंड्रेड, अ, वन से लेकर सेवनटीन हंड्रेड ट्वेंटी थर्टी तक, ये वाले पीरियड को क्या बोलेंगे, अर्ली एटीन सेंचुरी बोलेंगे। और उसी तरीके से लेट का भी आप मीनिंग निकाल लीजिए कि सेवनटीन हंड्रेड एटीज़ और सेवेंटीज़, ठीक है, नाइन्टीज़, ये वाला टाइम जो है इसको बोलेंगे लेट एटीन सेंचुरी, समझे कि नहीं समझे।
तो लेट एटीन सेंचुरी ऐसा समय था जब क्या हुआ, जो Factories का नंबर है वो मल्टीप्लाई होने लगा, बहुत तेज़ गति से Factories आने लगे, ठीक है। दो बात हमने ये दो लाइन में जाना। आगे देखिए तो किस टाइप के factory आ रहे थे, तो सबसे पहला factory कॉटन का factory आ रहा था, ठीक है। इस कॉटन का जो प्रोडक्शन है वो बूम मतलब बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया लेट नाइनटीन सेंचुरी में। लेट नाइनटीन सेंचुरी समझ रहे हैं किस टाइम को बोला गया होगा। सबसे पहले नाइनटीन सेंचुरी क्या हो गया, तो एटीन हंड्रेड वन से लेके आपका हो गया नाइनटीन हंड्रेड तक, इसको बोलते हैं नाइनटीन सेंचुरी। अब यहाँ पे लेट है यानी एटीन हंड्रेड एट्टी का अप्रॉक्स या फिर एटीन हंड्रेड सिक्सटी का अप्रॉक्स, सेवेंटी का अप्रॉक्स, ये वाला टाइम को बोला जा रहा है, ठीक है। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे, ठीक है, कि कॉटन का प्रोडक्शन कब ज़्यादा इंक्रीज हो गया, तो लेट नाइनटीन सेंचुरी में, ठीक है। फिर आगे लिखा है कि in 1760 Britain was importing 2.5 million pounds of raw cotton to feed its cotton industry. ये देखिए ये ब्रिटेन है, ब्रिटेन के अंदर बहुत सारे क्या है, कॉटन इंडस्ट्री है, ठीक है। तो यहाँ पे इनका ज़रूरत पूरा करने के लिए क्या चाहिए, रॉ कॉटन चाहिए। तो 1760 में ये कितना रॉ कॉटन इंपोर्ट करता था, 2.5 मिलियन पाउंड्स, ठीक है। इतना पाउंड मतलब ये वेट का मेज़र है, मास का मेज़र है, ठीक है। तो ये 2.5 मिलियन कॉटन मंगाता था बाहर से अपने कंट्री में, लेकिन वही 1787 होते होते तक ये अमाउंट बढ़ के कितना हो गया, 22 मिलियन पाउंड। लगभग 27 साल में ये 2.5 मिलियन पाउंड से बढ़ के 22 मिलियन पाउंड रॉ कॉटन अपने कंट्री में इंपोर्ट करने लगा, ठीक है। तो ये जो इतना इंक्रीज़ हो गया, ये इंक्रीज़ होने का रीज़न क्या था, तो this increase was because of the number of changes within the process of production. ये जो प्रोडक्शन का प्रोसेस था, ठीक है, कॉटन टेक्सटाइल जो प्रोड्यूस हो रहा था उसका प्रोसेस में बहुत ज़्यादा चेंजेस हुआ था। अब ये क्या-क्या चेंजेस था चलिए वो देखते हैं, ठीक है। देखिए लिखा है कि इन द एटीन सेंचुरी में अ सीरीज ऑफ इन्वेंशंस हुआ, बहुत ज़्यादा इन्वेंशंस हुआ, जिसके कारण इफिकेसी, इफिकेसी का मतलब efficiency of each step of the production process वो इंक्रीज हो गया। प्रोडक्शन प्रोसेस में बहुत सारे स्टेप होते हैं, जैसे कि सबसे पहले कार्डिंग होता है। कार्डिंग क्या होता है पहले इसको समझ लेते हैं, फिर वापस टेक्स्ट पे आएंगे। कार्डिंग का यहाँ पे डेफिनेशन लिखा हुआ है, the process in which fibres such as cotton और wool are prepared prior to spinning. Spinning क्या था अभी आपको बताया था, स्पिनिंग में जो वूल है या फिर कॉटन है उसको स्पिन करके क्या बनाया जाता है, थ्रेड, धागा बनाया जाता है, ठीक है। तो स्पिनिंग करने से पहले उस कॉटन या फिर वूल को प्रिपेयर किया जाता है, ठीक है। उस प्रिपेयर करने का प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कार्डिंग कहते हैं, समझे कि नहीं। तो देखिए, तो कार्डिंग हो गया, फिर ट्विस्टिंग हो गया, फिर स्पिनिंग हो गया, फिर रोलिंग हो गया, ये सब क्या है, प्रोडक्शन प्रोसेस है। तो इसी प्रोडक्शन प्रोसेस में कई सारे इन्वेंशंस हुए, कई कई सारे नए नए टाइप के मशीन्स आए, जिसके कारण ये जो प्रोडक्शन प्रोसेस का इफिशियंसी है वो काफ़ी बढ़ गया। मतलब अब ज़्यादा कम टाइम में और कम एनर्जी कंज्यूम करके काम हो रहा था, समझे कि नहीं समझे। चलिए, तो they enhance the output per worker, इसको समझिए।
ऐसा इन्वेंशन से क्या हो गया, एक वर्कर का आउटपुट बढ़ गया। मतलब पहले अगर एक वर्कर मान लीजिए एक रोल यार्न प्रोड्यूस करता था, अब वही एक वर्कर मान लीजिए दस रोल यार्न या फिर पाँच रोल यार्न प्रोड्यूस कर रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इन्वेंशन हुआ है, मशीन्स जो है वो काम को आसान कर दिए हैं, ठीक है। इससे क्या हो गया कि enabling each worker to produce more, अब हर एक वर्कर ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा था। And they made possible the production of stronger threads and yarn, और जो थ्रेड्स और यार्न बन रहे थे वो काफ़ी मजबूत भी थे, है कि नहीं। चलिए, तो ये हो गया पहला रीज़न जिसे हम समझ रहे हैं कि जो प्रोडक्शन है वो क्यों इतना बूम हो गया, समझे कि नहीं। चलिए फिर आगे देखिए। फिर उसके बाद एक इंसान थे जिनका नाम था रिचर्ड ऑकराइट, ठीक है। इन्होंने क्या किया, कॉटन मिल क्रिएट किया। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, इसको याद रखिएगा, एक मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है। इन्होंने कॉटन मिल क्रिएट किया। मिल यानी अभी तक क्या हो रहा था, जो क्लोथ का प्रोडक्शन जो है वो कहाँ हो रहा था, कंट्री साइड में हर जगह फैला हुआ था, है कि नहीं। घर लोग अपने घरों में ऐसे प्रोडक्शन करते थे। लेकिन रिचर्ड ऑकराइट ने क्या किया, एक कॉटन मिल सेटअप किया। मतलब अब क्या हो रहा था कि जो नए नए मशीन्स है जो काफ़ी महंगे थे उसको ये लोग खरीद के सेटअप किए और मेंटेन किए मिल के अंदर ही। एक बिल्डिंग बना दिए, उसी मिल के बिल्डिंग के अंदर जो मशीन है वो सेटअप कर दिए, ठीक है। अब प्रोडक्शन जो है इसके अंदर होगा, इसी को मिल बोला जा रहा है। तो ये किसने सेटअप किया था, रिचर्ड ऑकराइट ने, ठीक है। देखिए आप यहाँ पे पिक्चर भी देख सकते हैं, एक यहाँ पे कॉटन मिल का पिक्चर दिया हुआ है, ठीक है। आगे देखिए, within the mill all the processes were brought together under one roof and management. Mill बनने से सुविधा क्या होगा कि जितना भी प्रोसेस है, कौन सा कौन सा प्रोसेस, यही सब process, carding, twisting, spinning, rolling, ये सारा प्रोसेस अब एक ही छत के अंदर होगा, जिससे कि इसको मैनेज करना काफ़ी ईजी हो गया, ठीक है। इससे और भी अच्छे से आप अब, अब जो मर्चेंट है वो सुपरवाइज कर पा रहे थे प्रोडक्शन प्रोसेस को, ठीक है। एक वॉच मेंटेन कर पा रहे थे क्वालिटी के ऊपर कि सही से सामान बन रहा है कि नहीं। रेगुलेशन ऑफ लेबर, ठीक है, लेबर को रेगुलेट करना ये काम, और ऑल ऑफ विच, और ऐसा बहुत सारा काम जो अभी तक मुश्किल था, क्योंकि अभी तक प्रोडक्शन कंट्री साइड में हो रहा था, एक मर्चेंट के लिए पॉसिबल नहीं था कि हर पल वो देखता रहे कि कौन कैसे काम कर रहा है, क्या क्वालिटी का काम हो रहा है, ठीक है। लेकिन अब ये चीज़ पॉसिबल था, ठीक है, क्योंकि अब जो है प्रोडक्शन कहाँ पे हो रहा है, मिल में हो रहा है। तो ये सभी काम मुश्किल था जब प्रोडक्शन कंट्री साइड में हो रहा था तब, लेकिन अब मिल का बनने के बाद ये सारा काम ईजी हो गया, समझे कि नहीं। तो ये भी एक रीज़न है जिससे कि क्या हुआ, कॉटन का प्रोडक्शन काफ़ी बूम हो गया in the late nineteen century में, समझे कि नहीं समझे। चलिए इसके ऊपर एक क्वेश्चन बन जाता है बहुत अच्छा, आपसे पूछेंगे, ये जो हम येलो से हाईलाइट किए हैं इसके ऊपर क्वेश्चन बनेगा। आपसे पूछेंगे कि how did the inventions in the eighteenth century increase the efficiency of each step of the production process in cotton textile industry, explain. वो मतलब ये जो एटीन सेंचुरी में जो इन्वेंशंस हुआ इससे कैसे इफिशियंसी बढ़ गया, ठीक है, वो आपको एक्सप्लेन करना है। तो आप ये पॉइंट लिखेंगे, आउटपुट पर वर्कर बढ़ गया और भी ये सब बात, फिर ये मिल वाला बात लिखेंगे कि मिल का बनने से क्या क्या सुविधा हो गया, ठीक है। चलिए तो एक बार कंक्लूजन पढ़ लेते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। तो in the early nineteen century, समझ रहे हैं early nineteen century time period आप गेस गेस कर पा रहे होंगे। Factories increase increasingly became an intimate part of the English landscape. तो नाइनटीन सेंचुरी आते तक हर जगह आपको इंग्लैंड में Factories देखने को मिल पा रहा था, ठीक है। और इसका इसका जो इम्पैक्ट है इतना विजिबल था हर जगह, मतलब लोगों के मन में ऐसा चल रहा था उस टाइम फीलिंग कि हर जगह सबको Factories ही Factories दिख रहा था, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है कि so magical seem to be the power of the new technology that contemporaries were dazzled. जो उस समय के लोग थे उस समय पूरा चौंक गए थे कि ये क्या नया चीज़ आ गया, ठीक है। They concentrated their attention on the mills. सभी लोगों का ध्यान किस पे था, मिल्स पे था। लोग लगभग भूल गए बाइलेंस और वर्कशॉप को जहाँ तक अभी तक प्रोडक्शन हो रहा था, ठीक है। लोग इन पे ध्यान देना बंद कर दिए थे, ऐसा कुछ इम्पैक्ट क्रिएट हुआ था उस समय, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक है the pace of industrial change. ये सब जो चेंज हो रहा था industrial change, उसका स्पीड क्या था, क्या हर जगह सेम स्पीड से चेंज हो रहा था, वो समझते हैं। देखिए इसको कुछ पॉइंट्स में यहाँ पे समझाया गया है। सबसे पहला पॉइंट ये है कि ब्रिटेन में जो मोस्ट डायनामिक इंडस्ट्रीज़ है, जहाँ जहाँ पे बहुत ज़्यादा चेंज हुआ, वो दो ही है, एक है कॉटन इंडस्ट्री और एक है मेटल्स यानी आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री, ठीक है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री और आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री, ठीक है। देखिए Growing at a rapid pace, cotton was the leading sector in the first phase of industrialization up to 1840s. ये जो नाइनटीन सेंचुरी है उसका अर्ली नाइनटीन सेंचुरी, ठीक है, 1840s तक पहला फेज ऑफ Industrialisation बोला गया है, ठीक है। तो पहले फेज में जो कॉटन था, कॉटन इंडस्ट्री, ये लीडिंग सेक्टर था, ठीक है। और इस टाइम के बाद जो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है वो मतलब सीन में आ गया मेन, ठीक है, मेन फोकस इस पे आ गया, समझे कि नहीं। अभी तक हमने एक ही बात जाना कि जो फर्स्ट फेज ऑफ Industrialisation था उसमें सबसे पहले सबसे ज़्यादा कौन ग्रो किया, तो कॉटन इंडस्ट्री ग्रो किया। उसके बाद 1840s के बाद कौन इंडस्ट्री आ गया सीन में, मेटल इंडस्ट्री। मेटल मतलब आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री, ठीक है। अब ये कैसे आ गया, इसका इतना इंपॉर्टेंस क्यों हो गया आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री का, तो उसका रीज़न यहाँ पे समझिए। उस समय क्या हुआ कि रेलवे का एक्सपेंशन हो रहा था, ठीक है। इंग्लैंड में 1840 से रेलवे का एक्सपेंशन हुआ और जो colonies है, जो गुलाम कंट्रीज़ है, वहाँ पे 1860s से, ठीक है। इंडिया में जैसे, इंडिया में कब आया था रेलवे, तो 1854 में आया था, ठीक है, 53 में। तो इस वजह से रेलवे का डिमांड, मतलब आयरन एंड स्टील का डिमांड काफ़ी बढ़ गया, ठीक है। आप इसको इस डेटा से भी समझ सकते हैं कि 1873 तक ब्रिटेन जो था वो आयरन एंड स्टील कितना एक्सपोर्ट कर रहा था, 77 मिलियन पाउंड इतना एक्सपोर्ट कर रहा था, ठीक है, double the value of its cotton export. इस समय में मतलब जो आयरन एंड स्टील का एक्सपोर्ट था, मतलब दूसरे कंट्री में जो बेचता था ब्रिटेन, वो इतना पाउंड था, 77 मिलियन पाउंड, जो कि डबल था कॉटन एक्सपोर्ट का, ठीक है। तो यहाँ से समझ में आ रहा है कि 1840s के बाद जो कॉटन का जो रुतबा था, मतलब इतना मेन सीन में नहीं रहा कॉटन इंडस्ट्री उस समय में। इस पीरियड के बाद उस समय में मेन सीन में कौन था, तो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री था, समझे।
तो चलिए, जो जो हम अंडरलाइन किए हैं उतना ही बात आप प्रिपेयर करेंगे कि आपसे एग्जाम में पेस के बारे में पूछेंगे, ठीक है। बताएंगे अभी क्वेश्चन कैसा आएगा। तो आपको पहले पॉइंट में यही लिखना है कि फर्स्ट फेज ऑफ, मतलब जो मेन जो मोस्ट डायनेमिक इंडस्ट्री थे ब्रिटेन में वो दो ही थे, कॉटन और metal. First phase of industrialisation में जो कि अप टू एटीन फोर्टीज़ तक था, उसमें cotton industry main role play किया और उसके बाद जो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है वो पाथ को लीड किया। क्यों कॉटन, क्यों आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री इतना इंपॉर्टेंट बन गया? Because of expansion of railway, ठीक है। तो with the expansion of railway demand for iron and steel industry, iron and steel increase rapidly. समझे कि नहीं? जितना हम अंडरलाइन किया उतना प्रिपेयर कर लीजिए, काफ़ी होगा। आगे मूव कर जाइए दूसरे पॉइंट पे। दूसरा पॉइंट ये है कि the new industries could not easily displace traditional industry. ऐसा नहीं है कि जो नए इंडस्ट्रीज जो बन रहे थे अभी वो एकदम ही आके पुराने इंडस्ट्रीज़ को ख़त्म कर दिए। पुराने इंडस्ट्री बोलने का मतलब है जो घर में लोग प्रोडक्शन करते थे उसको एकदम ही से ख़त्म नहीं कर दिए। Even at the end of the nineteen century, समझ रहे हैं, end of nineteen century, less than twenty percent of the total workforce was employed in technologically advance industrial sector. जो टेक्नोलॉजिकली एडवांस इंडस्ट्रियल सेक्टर है वहाँ पे जो वर्कफोर्स है, कितने लोग वहाँ पे काम करते हैं, तो उसका नंबर काफ़ी कम था, लेस देन ट्वेंटी परसेंट, मतलब हर सौ में से लगभग बीस से भी कम लोग ऐसे थे जो इंडस्ट्रीज, टेक्नोलॉजिकल वाला इंडस्ट्री में काम कर रहे थे। अभी भी अस्सी लोग ऐसे थे जो कहाँ पे काम कर रहे थे, ट्रेडिशनल इंडस्ट्री मतलब घरों में काम कर रहे थे। समझे कि नहीं समझे? चलिए, ये हुआ दूसरा point. Textiles was the dynamic sector but a large portion of the output was produced not within factories but within domestic unit. हमें पता है कॉटन जो इंडस्ट्री है, जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, वो डायनेमिक सेक्टर है, ठीक है। इसमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिला। तो इसका जो प्रोडक्शन हो रहा था, ज़्यादातर प्रोडक्शन कहाँ से आ रहा था? फैक्ट्री से नहीं आ रहा था, बल्कि अभी भी घरों से बन के आ रहा था, कंट्री साइड से आ रहा था ज़्यादातर कपड़ा बन के, ठीक है। इस समय में कब? एंड ऑफ द नाइनटीन सेंचुरी तक, ठीक है। तो दूसरे पॉइंट से हमें यह समझ में आया कि ये पेस बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं था, नए इंडस्ट्रीज़ कंप्लीटली अभी भी डिस्प्लेस नहीं किए थे ट्रेडिशनल इंडस्ट्री को, ठीक है। अभी भी इनका ही दबदबा था। बात करें वर्कर के मामले में भी और आउटपुट के मामले में भी, दोनों ही तरीके से ट्रेडिशनल इंडस्ट्री ज़्यादा प्रोमिनेंट रोल प्ले कर रहे थे। ज़्यादा वर्कर भी अभी इसी में काम कर रहे थे, लगभग एट्टी परसेंट वर्कर, और ज़्यादा आउटपुट भी इसी सेक्टर का आ रहा था, ज़्यादा सामान भी इसी सेक्टर में बन से बन के आ रहा था, ठीक है। चलिए आज ये तीसरे पॉइंट पे। तीसरा पॉइंट है the pace of change in the traditional industry was not same, was not set by steam powered cotton और metal industry, but they did not remain entirely stagnant इधर। बोला गया जो तो ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज़ है ना, जो घर में लोग जो लोग सामान बनाते थे, वो ट्रेडिशनल इंडस्ट्री में जो चेंजेस आया वो चेंज इसलिए नहीं आया क्योंकि कॉटन और मेटल इंडस्ट्री में चेंज हो रहा था, ठीक है।
ठीक है, मतलब ये उतना चेंज नहीं हुआ, बोलने का मतलब है ये ट्रेडिशनल इंडस्ट्री, लेकिन कुछ चेंज इसमें भी आया। जो छोटे-छोटे, अ, इनोवेशंस हो रहे थे, ऑर्डिनरी और स्मॉल इनोवेशन हो रहे थे, वो इस इनके ग्रोथ का बेसिस था। मतलब कुछ चेंजेस तो ये ट्रेडिशनल इंडस्ट्री भी अपनाए, मतलब ये जो डोम-, घरों, घरों में जो लोग सामान बनाते थे, अब पूरा पूरी हाथ पे डिपेंडेंट नहीं थे, वो लोग भी कुछ मशीन्स किन के ला रहे थे और घर में यूज़ करके बना रहे थे, है कि नहीं। वही बात यहाँ पे लिखा है कि ordinary and small innovations were the basis of growth in many non-mechanized sectors such as food processing, building, pottery, glasswork, tanning, furniture making and production of implements. ये सब ऐसे सेक्टर है जहाँ पे पहले मशीन्स का यूज़ नहीं होता था, ठीक है, लेकिन इन सब सेक्टर में भी छोटे-छोटे इनोवेशंस हुए, लोग कहीं-कहीं पे छोटे-मोटे मशीन्स यूज़ कर लेते थे जिससे कि प्रोडक्शन प्रोसेस फास्ट होता था, ठीक है। चलिए, ये तीसरा पॉइंट इसके बारे में लिखा हुआ है। चौथा पॉइंट पे आ जाइए। चौथा पॉइंट में लिखा है कि technological changes occurred slowly, they did not spread dramatically across the industrial landscape. कोई भी टेक्नोलॉजिकल चेंज हो रहा था, नया टे-, टेक्नोलॉजी अगर डेवलप हो रहा था, तो ऐसा नहीं कि डेवलप होते ही पूरा तेज़ी से हर जगह फैल जाए, सब लोग उस टेक्नोलॉजी को अपना ले और यूज़ करना स्टार्ट कर दे, ऐसा नहीं हो रहा था, ठीक है। इसका रीज़न क्या है? सबसे पहला तो जो नया टेक्नोलॉजी आ रहा है वो काफ़ी एक्सपेंसिव होता था और जो मर्चेंट और इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो इसको यूज़ करने से कतराते थे, ठीक है। कभी-कभी मशीन्स लगातार ख़राब हो जाते थे और उसको रिपेयर कराना एक काफ़ी कॉस्टली अफेयर होता था। तो they were not as effective as their inventors and manufacturers claim. तो उतने भी इफेक्टिव नहीं थे नए मशीन्स जितना कि उनके बनाने वाले क्लेम करते थे। तो ये हो गया चौथा फैक्टर, समझे। तो इसके ऊपर एक क्वेश्चन बनता है, देखिए क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछेंगे कि describe the pace of spread of the industrial revolution in England. England में मतलब ये पेस वर्ड से आप पहचाने कि ये क्वेश्चन इस टॉपिक से है, ठीक है। तो उस पेस को आप डिस्क्राइब कीजिए कि कैसे कैसे स्प्रेड हुआ। तो पहला पॉइंट आप ये लिखेंगे कि दो ही industry main prominent role play किए थे। फर्स्ट फेज में कॉटन इंडस्ट्री और रेलवे का एक्सपेंशन के बाद iron and steel industry dominant role play किए, ठीक है। इतना ये सब डेटा नहीं याद करना है आपको, इसको आप स्किप कर सकते हैं। फिर दूसरा पॉइंट में आप लिखेंगे कि जो ट्रेडिशनल इंडस्ट्री थे वो एकदम ही डिस्प्लेस नहीं हो, नहीं हो गए थे। Even end of the nineteen century तक ये ट्रेडिशनल इंडस्ट्री में ज़्यादातर workers एम्प्लॉयड थे और ज़्यादातर आउटपुट, ज़्यादातर प्रोडक्ट भी बना के यही इंडस्ट्री दे रहे थे, है कि नहीं। मतलब इनका रोल अभी भी पूरा पूरी ख़त्म नहीं हुआ था, काफ़ी मेन रोल प्ले कर रहे थे। फिर तीसरा पॉइंट आप लिखेंगे इसके बारे में कि ये सब जो नॉन मैकेनाइज्ड सेक्टर्स थे जहाँ पे पहले मशीन्स का यूज़ नहीं होता था, अब यहाँ पे भी छोटे-छोटे इनोवेशन के कारण मशीन्स का यूज़ होने लगा और एक स्लो चेंज देखने को मिला, ठीक है। पूरा पूरी इंटायरली स्टैगनेंट नहीं थे ये लोग, ठीक है। स्टैगनेंट मतलब ठहरा हुआ, एकदम ठहरे हुए नहीं थे, इनमें भी कुछ कुछ चेंजेस आ रहा था। फिर और चौथा पॉइंट में लिखा हुआ है कि कोई भी नया टेक्नोलॉजी आने से लोग उसको जल्दी एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे क्योंकि ये सब ये सब रीजन्स है, ठीक है। तो ये चार पॉइंट देके आपको इसका आंसर लिख देना है, समझे। चलिए अब आगे यहाँ पे इसी पॉइंट को समझाया हुआ है कि कैसे नए टेक्नोलॉजी को लोग एक्सेप्ट नहीं करते थे। इसको समझाया गया है स्टीम इंजन का एग्जाम्पल से। देखिए, इस स्टीम इंजन को प्रोड्यूस किसने किया था? तो न्यूकॉमन ने प्रोड्यूस किया था, ठीक है। फिर इसको जेम्स वाट ने इस पर काफ़ी सारा इंप्रूवमेंट किया और इसको पेटेंटेड करवा लिया न्यू इंजन को 1781 में, मतलब अब ये इंजन जो है इनके नाम से चलेगा, ठीक है। फिर जेम्स वाट के ही एक इंडस्ट्रियलिस्ट फ्रेंड थे जिनका नाम था मैथ्यू बुल्टन, इन्होंने इस स्टीम इंजन का एक नया मॉडल मैन्युफैक्चर किया, ठीक है। तो इतना सारा इनोवेशंस हो रहा था, लेकिन कई सालों तक ही could find no buyers, कोई खरीदने वाला नहीं था इस स्टीम इंजन को, ठीक है। शुरुआत में तो पूरे इंग्लैंड में अगर बात करें तो 321 स्टीम इंजन ही थे, इससे ज़्यादा नहीं थे, ठीक है। और ये सब इंजन, स्टीम इंजन कहाँ पे यूज़ होते थे? तो कॉटन इंडस्ट्री हो गया, कॉटन इंडस्ट्री में 80 यूज़ होते थे, फिर वूल इंडस्ट्री में 9 यूज़ होते थे, और जो बचे हुए जो इंजन है वो माइनिंग, कैनल वर्क्स और आयरन वर्क्स में यूज़ होते थे, ठीक है। फिर आगे देखिए, आगे लिखा है कि steam engines were not used in any of the other industries till much later in the century. जो बाकी इंडस्ट्रीज थे उन्होंने स्टीम इंजन को काफ़ी लेट अपनाया, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस एग्जांपल से समझ पा रहे हैं कि इतना पावरफुल नया टेक्नोलॉजी आने के बावजूद भी जो कि प्रोडक्शन को काफ़ी इंक्रीज़ कर पाता था, लेबर का जो प्रोडक्टिविटी है वो काफ़ी इन्हांस कर पाता था, लोग ऐसे टेक्नोलॉजी को भी अपनाने में कतराते थे। इंडस्ट्रियलिस्ट लोग इसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे जल्दी से, ठीक है। तो ये हमने बस एग्जाम्पल से समझा, यहाँ पे जो हम अंडरलाइन किए हैं उतना ही आप बात आप प्रिपेयर कीजिए, ठीक है। आगे मूव करते हैं। तो आगे बात हमें यहाँ पे ये चीज़ समझ में आ रहा है कि historians now have come to increasingly recognise that the typical worker in the mid nineteen century was not a machine operator but the traditional craft person and labourer. अगर इस समय का बात किया जाए मिड नाइनटीन सेंचुरी मतलब अप्रॉक्स नाइनटीन सॉरी एटीन फिफ्टीज़ का जो समय है, इस टाइम का अगर बात किया जाए, क्योंकि मिड बोला गया है, ठीक है, इस समय में अगर आप किसी वर्कर को देखें तो अब ज़्यादा चांस है कि ये वर्कर जो आपने देखा है ये वर्कर कोई मशीन ऑपरेटर नहीं है, बल्कि ये क्या है, ये वर्कर एक क्राफ्ट पर्सन है, ट्रेडिशनल क्राफ्ट पर्सन और एक ट्रेडिशनल लेबर है, समझे कि नहीं। ये वर्कर जो है वो मिल या फिर फैक्ट्री में काम नहीं करता है, बल्कि डोमेस्टिक यूनिट में काम करता है, क्योंकि उस समय मतलब इस लाइन के जरिए यही बोला जा रहा है कि हिस्टोरियंस इस, इस कंक्लूजन में पहुँचे हैं कि ये ऐसा समय था जब इंडस्ट्रीज़ उतना नहीं आए हुए थे। अभी भी ज़्यादातर वर्कर्स और ज़्यादातर आउटपुट कहाँ से आ रहा था, ट्रेडिशनल यूनिट से ही आ रहा था। समझे कि नहीं समझे ये पूरा टॉपिक? तो चलिए बस इतना ही प्रिपेयर करना था हमें इस टॉपिक से। जो जो हम अंडरलाइन किए हैं वैसे आप भी अंडरलाइन कर लीजिए, यही आपका नोट्स होगा, अलग से कुछ लिखने का कॉपी में ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जैसे हम अंडरलाइन किए हैं वैसे अंडरलाइन कीजिए, ये पूरा बुक ही आपका नोट्स होगा, ठीक है। चलिए तो ये टॉपिक एंड हुआ, अब स्टार्ट करते हैं दूसरे टॉपिक, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
क्योंकि आप भी थक गए होंगे। ब्रेक लेने के बाद इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं।
चलिए अब आते हैं दूसरे टॉपिक पे। दूसरा टॉपिक है hand labour and steam power. ये दोनों चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे और ये दोनों ही चीज़ पढ़ेंगे with reference to Britain. Britain का रेफरेंस से पढ़ेंगे, ठीक है। इसके, इस कंट्री में इस सब चीज़ों का क्या हाल था वो देखेंगे, ठीक है। देखिए लिखा है कि in Victorian Britain, Victorian Britain मतलब वो समय ब्रिटेन का जब क्वीन विक्टोरिया इस पर राज की थी, वो समय था 1837 से लेकर 1901 तक, ठीक है, नाइनटीन सेंचुरी। तो इस समय में there was no shortage of human labour. ये बात आप याद रखेंगे कि विक्टोरियन ब्रिटेन इस टाइम पीरियड में ह्यूमन लेबर का कमी नहीं था, ठीक है। कई सारे ऐसे पीजेंट्स थे जो काफ़ी पुअर थे और कई सारे ऐसे वैगरेंट्स थे। वैगरेंट मतलब ऐसे इंसान, ऐसा इंसान जिसको ना कोई घर हो रहने को और ना कोई उसके पास जॉब हो, आवारा जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो पुअर पीजेंट्स और वैगरेंट जो थे ये सिटीज़ में आते थे काफ़ी बड़े तादाद में जॉब के सर्च में, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे इसको प्रूफ किया गया है कि यहाँ पे बोला गया है कि विक्टोरियन ब्रिटेन में कोई भी ह्यूमन लेबर का शॉर्टेज नहीं था। कैसे शॉर्टेज नहीं था कि क्योंकि पुअर पीजेंट्स और वैगरेंट्स ये सब सिटीज़ में आते थे काफ़ी लार्ज नंबर में जॉब्स के लिए, ठीक है। तो लेबर काफ़ी इजीली अवेलेबल था इस समय में इंडस्ट्रियलिस्ट लोग, लोगों के लिए। तो जब, और ये चीज़ हमें पता है कि जब भी लेबर बहुत ज़्यादा हो जाता है तो वेजेस अपने आप कम हो जाता है। मान लीजिए कोई यहाँ पे एक इंडस्ट्रियलिस्ट है, उसको कोई एक काम करवाना है, तो इस काम को करने के लिए बहुत सारे लोग अवेलेबल हैं, तो ये बोलेगा जो सबसे कम में करेगा हम उसी को काम देंगे। तो ये कोई पर्सन रेडी हो गया, ये कम दाम में कर देगा। मतलब जब भी प्लेंटी ऑफ लेबर होता है तो वहाँ पे वेजेस क्या हो जाता है, अपने आप कम हो जाता है, ठीक है। तो इसीलिए industrialist had no problem of labour shortage और हाई वेज कॉस्ट। इंडस्ट्रियलिस्ट को यहाँ पे दो चीज़ों का सुविधा था। नंबर वन, एक तो यहाँ पे लेबर का शॉर्टेज नहीं है, ठीक है, और नंबर टू, ना ही high wage cost, wage cost भी काफ़ी लो है, ठीक है। इस वजह से ये लोग फ़ायदे में थे। They did not want to introduce machines that got rid of human labour and required large capital investment. इसीलिए ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे ये मशीन्स को नहीं लाते थे अपने कामों में, ठीक है। क्यों? क्योंकि इनके पास काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में ह्यूमन लेबर अवेलेबल था और मशीन्स को लाने के लिए काफ़ी लार्ज कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इंडस्ट्रियलिस्ट ये खर्चा करना नहीं चाह रहे थे क्योंकि इनको लेबर भी अच्छा खासा मिल रहा है और कम खर्चे में हो रहा है उनका काम, तो ये लोग क्यों मशीन्स लेके आए, समझे कि नहीं। चलिए ये हो गया पहला पैराग्राफ। दूसरे में आते हैं, कई सारे ऐसे इंडस्ट्रीज थे उस समय में ब्रिटेन में जहाँ पे लेबर डिमांड जो था वो सीजनल था, मतलब कुछ ही सीज़न में लेबर्स का डिमांड बढ़ता था, मतलब कुछ ही सीज़न में लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलता था। फॉर एग्जांपल यहाँ पे तीन एग्जांपल से समझाया गया है, गैस वर्क्स और breweries, books binders and printer और वाटर फ्रंट। ये तीन एग्जांपल से हम समझेंगे कि कैसे जो लेबर का डिमांड था वो सीजनल था, मतलब सालों भर किसी को रोज़गार नहीं मिलेगा, साल का किसी किसी समय जब काम ज़्यादा रहेगा तभी लोगों को रोज़गार मिलेगा, ठीक है।
तो इसको हम तीन एग्जाम्पल से समझते हैं। सबसे पहला है gas works and breweries. Breweries मतलब ऐसा जगह जहाँ पे बियर बनाया जाता है, ठीक है। तो ये ऐसे इंडस्ट्रीज़ थे जहाँ पे ठंडे के टाइम में, कोल्ड मंथ में ही ये काफ़ी बिजी होता था, इसीलिए इनको इस टाइम में ज़्यादा वर्कर का ज़रूरत पड़ता था जब इनका डिमांड पीक हो ब्रीवरीज का, ठीक है। फिर दूसरा एग्जाम्पल है बुक बाइंडर्स और प्रिंटर्स। इनका काम ज़्यादा चलता था क्रिसमस के टाइम पे, ठीक है, दिसंबर के पहले, इसलिए ये लोग ज़्यादा लोगों को रोज़गार कब देते थे, कब देते थे तो दिसंबर के टाइम में, ठीक है। अगर पानी का बात करें तो पानी में भी विंटर एक ऐसा समय होता था जब शिप्स को रिपेयर किया जाना है और उसको मरम्मत करना होता था, ठीक है। तो ये शिप को रिपेयर करने के लिए भी वर्कर्स चाहिए, मतलब यहाँ पे भी वर्कर का डिमांड कब आता है, विंटर्स में ही आता है, समझे कि नहीं। तो इससे हम समझ रहे हैं तीन एग्जाम्पल से कि डिमांड फॉर लेबर क्या है, सीजनल है कई सारे इंडस्ट्रीज़ में। हमने यहाँ पे तीन इंडस्ट्री का एग्जाम्पल से समझा, ठीक है। तो in all such industries where production fluctuated with the season, industrialist usually preferred hand labour employing workers for the season. तो ऐसे इंडस्ट्रीज़ जहाँ पे लेबर का डिमांड सीजनल होता है, ठीक है, सालों भर यहाँ पे लेबर का ज़रूरत नहीं पड़ता है, तो ऐसे इंडस्ट्रीज चाहेंगे कि ये क्या करे, जब काम ज़्यादा हो तब लेबर को हायर करो और काम करो, काम ख़त्म। क्या ज़रूरी है मशीन लाने का, क्योंकि मशीन लाएंगे तो उसको लाने में बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा होगा। पैसा खर्चे को हम लोग क्या बोलते हैं, बहुत ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, ये टर्म आप याद कर लीजिए। बहुत ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, प्लस उसको रिपेयर और मेंटेन कराने का खर्चा भी बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है। तो इन सबसे बचने के लिए ये जो इंडस्ट्रीज़ थे वो लोग हैंड लेबर को ही प्रीफर, मतलब हैंड लेबर को ही प्रीफर करते थे, ठीक है। चलिए, तो अभी तक हमने दो चीज़ समझा कि इस विक्टोरियन ब्रिटेन इस टाइम पीरियड में सबसे पहला तो ह्यूमन लेबर का शॉर्टेज नहीं था। ह्यूमन लेबर का शॉर्टेज नहीं होने से नंबर दूसरा बात क्या साबित हो गया कि वेजेस काफ़ी कम था, इसीलिए ये इंडस्ट्रियलिस्ट काफ़ी प्रॉफिट में जा रहे थे। ये भी काफ़ी अच्छे अवेलेबल है, तनख्वाह भी कम देना पड़ रहा है, तो इनका कम खर्चा में प्रोडक्शन हो रहा है। क्या ज़रूरी है बड़े बड़े मशीन्स ला के ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट करने का, समझे। फिर तीसरा पॉइंट हमने देखा कि कई सारे ऐसे इंडस्ट्रीज़ हैं जहाँ पे लेबर का डिमांड क्या होता है, सीजनल होता है। ऐसे तीन इंडस्ट्रीज़ का हमने यहाँ पे एग्जाम्पल देखा, ठीक है। इसीलिए ये इंडस्ट्रीज़ चाहती है कि ये लोग क्या करें, ह्यूमन लेबर से ही काम करा ले। क्या ज़रूरी है मशीन में लार्ज कैपिटल इन्वेस्टमेंट करने का और उसको रिपेयर और मेंटेन करने का खर्च भी इनको बियर नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इतना सारा पॉइंट हमने जाना यहाँ पे। चलिए आगे देखते हैं। अगला पैराग्राफ में अगला पॉइंट लिखा हुआ है, इसमें बोला गया कि कई सारे ऐसे प्रोडक्ट भी होते हैं ना जो सिर्फ हैंड लेबर से ही बनाए जा सकते हैं, ठीक है। मशीन्स जो है, मान लीजिए ये कोई मशीन है, ये कोई प्रोडक्ट बनाता है, तो मशीन कैसा प्रोडक्ट बनाता है, यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म का मतलब होता है एक जैसा, Standardised goods for a mass market. Machines का काम होता है कि वो उसको आप सिस्टम में डाल दीजिए कि वो इस साइज़ का या फिर इस डायमेंशन का कोई एक प्रोडक्ट बनाएगा, तो ये मशीन्स वैसा प्रोडक्ट कितना भी आप सौ, दो सौ, हज़ार जितना भी हो बना देगा। मतलब मशीन्स जो है वो काफ़ी एक यूनिफॉर्म और स्टैंडर्डाइज्ड गुड बनाता है मास मार्केट के लिए, बहुत सारा प्रोडक्ट बना देगा और सब उसको कंज्यूम करेंगे। मशीन्स ऐसे काम करता है, है कि नहीं। अब आप मशीन को बोलेंगे कि इस डिज़ाइन का आपको एक खास डिज़ाइन का खास साइज़ का एक मटेरियल चाहिए, तो वो तो मशीन नहीं बना पाएगा। उसके लिए क्या प्रेफर करना पड़ेगा आपको, हैंड लेबर प्रेफर करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि machines were oriented to producing uniform standardised good, ठीक है। ऐसे गुड्स बनाने को मशीन बनाया जाता है, मतलब जो स्टैंडर्डाइज्ड हो, जिसका साइज फिक्स हो, ठीक है। But the demand in the market was often goods, often for goods with intricate design and specific shape. लेकिन उस समय, उस समय मतलब विक्टो-, विक्टोरियन ब्रिटेन का समय में, ठीक है, जो मार्केट में डिमांड था वो ऐसे सामान के लिए था जिसका डिज़ाइन काफ़ी इंट्रिकेट हो, मतलब अलग टाइप का डिज़ाइन हो और स्पेसिफिक शेप, एक खास शेप का प्रोडक्ट चाहिए होता है। हर इंसान का अलग अलग प्रेफरेंस है, तो उस प्रेफरेंस को मशीन पूरा नहीं कर पा रहा था, हैंड लेबर ही प्रीफर करना पड़ेगा, ठीक है। तो in the mid nineteen century Britain, ये बताइए किस समय का बात किया जा रहा है। सबसे पहले नाइनटीन सेंचुरी है, इसका मतलब हम समझ गए 1801 से लेकर 1900 तक का है, ठीक है। और यहाँ पे मिड लिखा हुआ है, मतलब बीच का समय कब होगा, लगभग 1850 के आसपास का समय, ठीक है। तो इस समय के ब्रिटेन में क्या होता था, लगभग 500 variety of hammers were produced and 45 kinds of axes. अब सोचिए, हैमर ही 500 वैरायटी के उस समय में बनाए जाते थे। अब ये 500 वैरायटी के लिए 500 टाइप का मशीन आप ला-, लाएंगे क्या? ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इसलिए वहाँ पे हैंड लेबर प्रीफर किया जाता था। तो इतना वैरायटी आपको पाने के लिए क्या करना पड़ेगा, ह्यूमन स्किल को एम्प्लॉय करना पड़ेगा, ना कि मैकेनिकल टेक्नोलॉजी, समझे। चलिए, क्योंकि एक ह्यूमन जो है वो अलग-अलग टाइप का हैमर बना सकता है, लेकिन एक मशीन अलग-अलग टाइप का हैमर नहीं बना पाएगा। वही बात यहाँ पे लिखा है। फिर अगले पैराग्राफ में लिखा हुआ है कि इन विक्टोरियन ब्रिटेन, वही समय कब का बताइए, 1837 से लेकर 1901 तक का समय में, ठीक है। तो इस समय में जो वहाँ के जो अपर क्लास थे, अपर क्लासेस में कौन आते हैं, एरिस्टोक्रेट हो गए और जो बुर्जुआजी, ठीक है। बुर्जुआजी का मतलब होता है मिडिल क्लास, ऐसे मिडिल क्लास जो मतलब थोड़ा अपर मिडिल क्लास, जिनके पास पैसा हो, ठीक है, और जो, जो, दो ज़्यादा मटेरियलिस्टिक चीज़ पे मतलब प्रीफर करते हो, ठीक है। तो जो अपर क्लास थे ब्रिटेन के, वो लोग क्या करते थे, हैंडमेड थिंग्स को ज़्यादा प्रीफर करते थे, क्योंकि हैंडमेड प्रोडक्ट जो होते थे वो क्या सिंबलाइज करता है, एक रिफाइनमेंट और एक क्लास सिंबलाइज करता है, ठीक है। कोई एक, कोई एक परिवार है मान लीजिए, उसको एक स्पेशल टाइप का प्रोडक्ट चाहिए, तो वो स्पेशल टाइप का प्रोडक्ट मशीन नहीं बना सकता है, इंसान ही बना सकता है, ठीक है। तो इस समय में मतलब विक्टोरियन ब्रिटेन में जो अपर क्लास थे, यानी बोल सकते हैं जो एलिट क्लास थे, जो पैसे वाले लोग थे, वो लोग क्या प्रीफर करते थे, हैंडमेड गुड्स प्रीफर करते थे। क्यों? क्योंकि ये हैंडमेड गुड्स या फिर प्रोडक्ट जो है वो क्या सिंबलाइज करते हैं, रिफाइनमेंट और क्लास सिंबलाइज करते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, ये तो हम याद रखिएगा, ठीक है। अभी बताएंगे इसके ऊपर क्वेश्चन कैसा आएगा।
ये जो हैंडमेड प्रोडक्ट होते हैं ये लोग क्या होते हैं, दे वर बेटर फिनिश्ड, काफ़ी अच्छा फिनिशिंग होता है इसमें। इंडिविजुअली प्रोड्यूस्ड, ऐसा नहीं है कि ये प्रोडक्ट सबके घर में है, काफ़ी कॉमन नहीं रहेगा, ठीक है। फिर केयरफुली डिज़ाइन होते हैं, जबकि मशीन मेड गुड्स जो होते हैं वो बनाए जाते थे for export to the colonies, जो गुलाम देश है उनको बेचे जाते थे मशीन मेड गुड्स। समझ रहे कैसा इमेज था उस समय में? मतलब इस समय में विक्टोरियन ब्रिटेन के टाइम पे अगर कोई हैंडमेड गुड्स है तो इसको काफ़ी अच्छा माना जाता था, ये अमीर लोग इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। और जो मशीन मेड गुड्स है वो उसको काफ़ी चीप और ऑर्डिनरी माना जाता था और इसको एक्सपोर्ट किया जाता था, मतलब दूसरे कंट्रीज़ में बेचा जाता था जो कंट्रीज़ इनके गुलाम थे कॉलोनीज़ में, ठीक है। चलिए फिर आगे देखिए, लास्ट पैराग्राफ में लिखा हुआ है कि in countries with labour shortage industrialist were keen on using mechanical power so that the need for human labour can be minimised. फिर ऐसा भी सीन था कि कई सारे ऐसे कंट्रीज़ भी थे उस समय में ब्रिटेन को छोड़ के जहाँ पे लेबर शॉर्टेज था, तो वहाँ पे इंडस्ट्रियलिस्ट लोग रेडी कर गए कि मशीन को यूज़ किया जाए, ठीक है, क्योंकि ह्यूमन लेबर है ही नहीं तो मशीन को यूज़ करेंगे तो प्रॉफिट होगा इनको, ठीक है। तो ऐसा कुछ केस देखने को मिल रहा था नाइनटीन सेंचुरी अमेरिका में। मतलब अमेरिका में लेबर का शॉर्टेज था, इसलिए अमेरिका के जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे ये लोग क्या यूज़ किए, मशीन्स यूज़ करना स्टार्ट कर दिए। लेकिन ब्रिटेन का अगर बात करें तो ब्रिटेन में अभी भी ह्यूमन हैंड्स को यूज़ करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा था, क्योंकि ह्यूमन हैंड को यूज़ करने से बहुत सारा फ़ायदा हो रहा था ब्रिटेन को। सबसे पहला कि ये काफ़ी ईजिली अवेलेबल थे, इनका वेज रेट काफ़ी कम था, मशीन को ख़रीदने में लार्ज इन्वेस्टमेंट नहीं करना पड़ रहा था, ठीक है, इनको रिपेयर और मेंटेन करने का कॉस्ट बियर नहीं करना पड़ रहा था। साथ ही साथ जो ब्रिटेन के जो एलीट क्लास है, अपर क्लास जो है, वो लोग प्रीफर करते थे हैंडमेड प्रोडक्ट्स। क्यों? क्योंकि ये रिफाइनमेंट और क्लास सिम्बलाइज करता है। साथ ही साथ हैंडमेड गुड्स अच्छा फिनिशिंग होता है उसका, इंडिविजुअली प्रोड्यूस होता है और केयरफुली डिज़ाइन होता है। तो इन सब रीज़न से ब्रिटेन में हैंड ह्यूमन हैंड्स को ज़्यादा प्रीफर किया जाता था। और जबकि अमेरिका एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे लेबर का ही शॉर्टेज है, तो यहाँ पे इंडस्ट्रियलिस्ट लोग मशीन यूज़ कर रहे थे। समझे कि नहीं ये पूरा टॉपिक? एक बार अगर रिकैप करें जल्दी से, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। देखिए हेडिंग क्या था, hand labour and steam power, मतलब ह्यूमन लेबर और मशीन्स का यहाँ पे कंपैरिजन किया गया है, ठीक है। तो बात करते हैं ब्रिटेन से, वो भी किस समय का बात किया जा रहा है, विक्टोरियन ब्रिटेन का समय का बात किया जा रहा है। ये सब पॉइंट हमने समझा, काफ़ी ज़्यादा लेबर था, वेजेस कम था, इंडस्ट्रियलिस्ट को लार्ज कैपिटल इन्वेस्टमेंट नहीं करना पड़ रहा था, ठीक है। फिर दूसरा पॉइंट में हमने देखा कि कई सारे ऐसे इंडस्ट्रीज है जहाँ पे लेबर का डिमांड सीजनल होता है, तीन एग्जाम्पल हमने देखा। तो ऐसे केस में भी इंडस्ट्रियलिस्ट मशीन्स पे खर्चा करना नहीं प्रीफर कर रहे थे, ठीक है। फिर तीसरा पॉइंट हमने देखा कि कई सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जहाँ पे जो हैंड लेबर से ही बनाना पॉसिबल हो पाएगा। For example mid nineteen century Britain में लगभग 500 वैरायटी के हैमर्स और 45 काइंड्स ऑफ एक्सेस बनाए जाते थे। तो इतना तो मशीन नहीं बना पाएगा इतना वैरायटी। मशीन्स कैसा सामान बनाता है, यूनिफॉर्म स्टैंडर्डाइज गुड बनाता है, इतना वैरायटी मशीन नहीं बना पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमने देखा हैंड लेबर को ज़्यादा प्रीफर किया गया।
फिर, अ, विक्टोरियन ब्रिटेन में जो एलिट क्लास है, अपर जो पैसे वाले लोग हैं, वो लोग हैंडमेड गुड्स को ही प्रीफर करते थे। उन, उस समय में मशीन मेड गुड्स को सिर्फ colonies को एक्सपोर्ट किया जाता था, ठीक है। और फिर लास्ट पॉइंट में हमने देखा कि कुछ ऐसे भी कंट्रीज है जहाँ पे लेबर का शॉर्टेज है, जैसे कि अमेरिका, तो यहाँ पे, अ, मैकेनिकल पावर यूज़ होता था, ठीक है। ब्रिटेन में अभी भी हैंड, ह्यूमन हैंड्स को ही प्रीफर करते थे। बस इतना चीज़ हमने जाना। अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन बन जाएगा। देखिए आपसे क्वेश्चन पूछेंगे इस टाइप से कि why did the elite of Britain prefer handmade goods in the mid nineteen century, explain. तो जो ब्रिटेन के जो एलिट लोग हैं वो लोग हैंडमेड गुड्स को क्यों प्रीफर करते थे, तो ये डिपेंड करेगा कितना मार्क्स का क्वेश्चन है। शॉर्ट है तो आपको पूरा ये पैराग्राफ लिख देना है, ठीक है। और अगर ये क्वेश्चन लॉन्ग में आ जाता है तो आपको ये सब पॉइंट में भी लिखना पड़ेगा कि क्या-क्या मशीन का डिसएडवांटेज है, वो क्या-क्या उसका लिमिटेशन है, वो सब लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये सब, ये पैराग्राफ भी लिखना पड़ेगा आपको आंसर में। चलिए, तो ये टॉपिक हुआ। आ जाते हैं इसका एक सब टॉपिक पे, life of the workers. Worker का लाइफ कैसा था उस समय में वो देखिए। देखिए, the abundance of labour in the market affected the life of the worker. Labour काफ़ी ज़्यादा है और जान आप ये चीज़ कॉमन सेंस अप्लाई करेंगे तो समझ पाएंगे कि, कि कोई भी चीज़ जो ज़्यादा अमाउंट में अवेलेबल होता है उसका हम लोग उतना रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो लेबर काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल है तो इसको कम तनख्वाह मिलता था, लो वेजेस, ठीक है। और लो वेजेस मिलेगा तो इनका लाइफ जो है वो उतना अच्छा नहीं होगा कंडीशन, ठीक है। देखिए होता क्या था उस समय में, as news of possible jobs travel to the countryside, जैसे ही कंट्री साइड यानी जो कंट्री का रूरल एरिया है, ठीक है, अर्बन एरिया को छोड़ के, टाउन्स को छोड़ के जो बाकी एरिया है उसको कंट्री साइड बोलते हैं। तो जैसे ही कोई, अ, न्यूज़ फैलता था कि टाउन में कोई एक नया वैकेंसी आया है, नया जॉब आया है, तो वैसे ही उस कंट्री साइड के जितने भी workers हैं, hundreds trample to the cities, वो सारा दौड़ के जाते थे सिटीज़ में काम को पाने के लिए, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि जितने भी लोग गए सबको काम मिल गया, वो काम मिलने का पॉसिबिलिटी डिपेंड करता था कि आपका कितना फ्रेंडशिप है, कितना किसी से जान पहचान है। जितना आपका जान पहचान रहेगा उतना जल्दी आपको काम मिलेगा, और जान पहचान नहीं है तो काम नहीं मिलेगा, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है कि if you had a relative या फिर फ्रेंड है कोई factory में, तो आपको चांसेस है कि जॉब क्विकली मिल जाएगा। लेकिन सबका तो सोशल कनेक्शंस इतना नहीं होता है, तो कई सारे को हफ्तों तक वेट करना पड़ता था। ब्रिज के अंदर लोग सोते थे, इन नाइट शेल्टर में सोते थे, ठीक है, जब तक उनको जॉब ना मिल जाए। कुछ लोग तो नाइट रिफ्यूजीज में रहते थे, और others went to casual wards maintain by poor law authorities. लोग यहाँ पे रह रह के समय काटते थे, ठीक है, जब तक उनको जॉब नहीं मिल जाए। फिर आगे देखिए, Seasonality of work in many industries meant prolonged periods without work. हमने अगले टॉपिक, इससे पहले वाले टॉपिक में ही देखा था कि कई सारे ऐसे इंडस्ट्रीज होते हैं जहाँ पे वर्क सीजनल होता है, सारा सीजन में काम नहीं होता है, ठीक है। तो लेबर का डिमांड भी सीजनल होगा, सारा समय में लेबर का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो वर्क सीजनल है, इसका मतलब कई सारे ऐसे समय आपको झेलना पड़ेगा जब कोई काम नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। After the busy season was over the poor were on the streets again. जैसे ही सीजन खत्म हो गया, जो गरीब workers थे वो वापस रास्ते पे आ जाते हैं, ठीक है। कुछ workers तो अपने घर चले जाते हैं वापस कंट्री साइड में विंटर ख़त्म होते ही, ठीक है। जब उनको पता चलता था कि रूरल एरिया में भी, मतलब कंट्री साइड में भी कुछ लेबर का डिमांड है, तो वो वापस कंट्री साइड चले जाते थे। लेकिन कुछ वर्कर ऐसे थे जो छोटे मोटे काम करके वहीं पे अपना गुजारा कर लेते थे, ठीक है। चलिए, ये हो गया दूसरा पैराग्राफ। आ जाते हैं तीसरे पैराग्राफ में। इसमें बोला गया है कि wages increased somewhat in the early nineteen century. समझ रहे हैं, नाइनटीन सेंचुरी यानी 1801 से लेके 1900। अर्ली यहाँ पे बोला गया है तो इसका शुरुआत का पीरियड लगभग 1810-20 का टाइम का, ठीक है। तो इस टाइम में क्या हुआ था कि वेजेस इंक्रीज हुआ था। अब आप खुश होंगे, खुश हो गए होंगे ये बात सुन के कि तनख्वाह बढ़ गया मतलब workers का लाइफ भी अच्छा हो गया, लेकिन ऐसा नहीं था, ठीक है। But they tell us little about the welfare of the workers. सिर्फ वेजेस बढ़ जाने से आप ये कंक्लूड नहीं कर सकते हैं कि workers का भलाई हो गया, ठीक है, क्योंकि आप वेजेस को देख के कई सारा वेरिएशंस जो है, फ्लक्चुएशंस जो है वो आप पता नहीं लगा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये ऐसा समय था अर्ली नाइनटीन सेंचुरी जब नेपोलियनिक वॉर हुआ था, ठीक है। इस, इस वॉर के कारण प्राइसेस उस समय बढ़ गए थे, ठीक है। तो वेजेस बढ़ने से भी क्या फ़ायदा, क्योंकि रियल वैल्यू जो है वो मतलब उस तनख्वाह का उतना ही रहा। मान लीजिए पहले आपका, अ, सैलरी था सौ रुपया, ठीक है। इस सौ रुपये में मान लीजिए आप, अ, दस के जी चावल और दस के जी आटा भी खरीद ले रहे हैं, ठीक है। अब आपका, अब महंगाई भी बढ़ गया मान लीजिए, ठीक है। महंगाई बढ़ने के बाद इसका सबका दाम बढ़ गया है। अब आपका सैलरी अब मान लीजिए हज़ार रुपया भी अगर हो जाता है, ठीक है। अब मान लीजिए आप सिर्फ पाँच ही के जी चावल खरीद पा रहे हैं और पाँच ही के जी आटा खरीद पा रहे हैं, तो इसको बोलते हैं कि रियल वैल्यू, उस सैलरी का रियल वैल्यू कम गया, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है कि real value of what the workers earned fell significantly since the same wages could not buy, uh, could not buy fewer things. अब सैलरी ज़्यादा होते हुए भी आप बहुत कम सामान खरीद पा रहे हैं क्योंकि सैलरी का रियल वैल्यू कम गया। रियल वैल्यू कब कमता है? जब महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस समय में महंगाई बढ़ा था because of Napoleonic war, ठीक है। इसीलिए वेजेस भी बढ़ा दिया गया था, लेकिन वेजेस बढ़ने का उतना इम्पैक्ट नहीं पड़ा workers के लाइफ पे। बात है समझ रही कि नहीं? चलिए, Moreover, the income of workers depended not on the wage rate alone. Uh, what was also critical was the period of employment. The number of days of work determined the average daily income of the worker. आप सिर्फ वेजेस या फिर इनकम देख के, uh, इसमें बोला गया है कि आप सिर्फ वेज रेट को देख के workers का इनकम का पता नहीं लगा सकते, ठीक है। Workers का इनकम और भी चीज़ पे डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल वो डिपेंड करता है कि पीरियड ऑफ एम्प्लॉयमेंट, आप कितने टाइम के लिए रोज़गार दे रहे हैं। अब कोई मान लीजिए एक इंसान है जो दस रुपये का सैलरी में साल भर खट रहा है, तो साल भर में वो एक सौ बीस रुपया कमाएगा। और कोई एक इंसान है मान लीजिए वो पचास रुपये का सैलरी पे सिर्फ एक ही महीना खटा, ठीक है, तो वो पचास रुपये ही कमा रहा है टोटल। देख रहे हैं, तो यहाँ पे वेज रेट यहाँ पे ज़्यादा है लेकिन इसका इनकम देखे तो वो कम है। यहाँ पे वेज रेट कम है फिर भी इनकम ज़्यादा था। वो यहाँ पे बोला गया है कि आप सिर्फ वेज रेट को देख के इनकम का पता नहीं लगा सकते। इनकम का देखने के लिए आपको ये टाइम भी देखना पड़ेगा कि कितना टाइम के लिए उसको काम मिला था, ठीक है। जितना टाइम के लिए काम मिलेगा उतना उसका इनकम ज़्यादा होगा, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे ये सब लिखा है। फिर यहाँ पे कुछ डेटा दिया हुआ है, पढ़ लेते हैं एक बार। लिखा है कि at the best of times till the mid nineteen century about ten percent of urban population were extremely poor. In periods of economic slump like the eighteen thirties the proportion of unemployed went up to anything between इतना परसेंट इन डिफरेंट रीजन्स। तो बोला जा रहा है जब समय अच्छा था, खासकर से मिड नाइनटीन सेंचुरी तक, तब दस परसेंट लोग काफ़ी गरीब थे, ठीक है। लेकिन जब इकोनॉमिक स्लम्प आया, जब अर्थव्यवस्था ठप पड़ गया, ठीक है, तब क्या हुआ था कि अनएम्प्लॉयड जो परसेंटेज है वो थर्टी फाइव से सेवेंटी फाइव परसेंट तक पहुंच गया। मतलब हर सौ में से पैंतीस से लेकर पचहत्तर लोग ऐसे थे जो बेरोज़गार थे, ठीक है। चलिए, तो ऐसा सीन था उस समय में। The fear of unemployment made workers hostile to the introduction of new technology. अब कंट्री में पहले से ही ऐसा हालत है कि लोगों को काम नहीं मिल रहा है और ऊपर से ये नया टेक्नोलॉजी आके मशीन्स ला रहा है और मशीन्स लाने से वो मशीन दस लोगों का काम अकेले कर दे रहा है, ठीक है। तो लोग क्या हो गए, काफ़ी नाराज़ हो गए इस नए टेक्नोलॉजी से। लोग इस नए टेक्नोलॉजी को दुश्मन मानने लग गए, समझे, क्योंकि ये रोज़गार छीन रहा था उनसे। जब स्पिनिंग जेनी को इंट्रोड्यूस किया गया in in the woollen industry, women who survived on hand spinning began attacking the new machines. देखिए क्या बोला गया यहाँ पे। सबसे पहले ये स्पिनिंग जेनी का आप पिक्चर देख लीजिए यहाँ पे। ये देखिए, ये है स्पिनिंग जेनी। यहाँ पे ऐसे करके धागा को लपेटा जाता है ये बंडल में, तो बहुत सारा स्पिंडल्स यहाँ पे बनाया जा रहा है, देख रहे हैं। तो एक मशीन से कितना सारा स्पिंडल्स एक साथ तैयार हो रहा है, देख पा रहे हैं आप, बहुत सारा यहाँ पे स्पिंडल तैयार हो रहा है। तो मशीन आने का यही फ़ायदा होता है कि वो दस आदमी का काम अकेले, दस क्या सौ आदमी का काम अकेले कर देगा। तो जब स्पिनिंग जेनी आया वुलन इंडस्ट्री में, तो वुमेन जो पहले हैंड स्पिनिंग करते थे, हाथ से धागे को लपेटते थे, ये वुमेन क्या करना स्टार्ट कर दिए, न्यू मशीन्स को अटैक करना स्टार्ट कर दिए, ठीक है।
तो this conflict over the introduction of jenny continued for a long time, और ये कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी लंबे समय तक चला क्योंकि ये स्पिनिंग जेनी लोगों का रोज़गार छीन रहा था, ठीक है, क्योंकि ये मशीन आ गया, ये मशीन पूरा काम कर देगा तो ये वुमेन को अब काम नहीं मिलेगा, ये लोग भूखे मर जाएंगे, ठीक है। चलिए फिर लास्ट पैराग्राफ इस टॉपिक का लिखा हुआ है कि after the eighteen forties building activity intensified in the cities opening up great opportunities of employment. अब देखिए ये समय काफ़ी खास है, लगभग मिड नाइनटीन सेंचुरी, ठीक है। इस समय में क्या हुआ, बिल्डिंग एक्टिविटी थोड़ा तेज़ी से बढ़ने लगा। क्या क्या चीज़ बढ़ने लगा उस समय देखिए, रोड्स को चौड़ा किया जा रहा था, रेलवे स्टेशंस बनाया जा रहा था नया नया, रेलवे लाइंस को बिछाया जा रहा था, टनल्स खोदा जा रहा, खोदा जा रहा था, फिर ड्रेनेज बनाया जा रहा था, सीवर्स लगाया जा रहा था, ठीक है। रिवर्स का जो बैंक है उसको मतलब सीमेंट, सीमेंटिंग किया जा रहा था उसका, ठीक है, रिवर्स इम्बैंकमेंट किया जा रहा था। तो इस समय में number of workers transport industry में लगभग डबल हो गया था और अगले और तीस सालों में और डबल हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लास्ट पैराग्राफ में कुछ खुशखबरी सुन रहे हैं कि आफ्टर एटीन फोर्टीज़ बिल्डिंग एक्टिविटी का बढ़ने से और ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री का बढ़ने से रोज़गार आया, ये सब, ये सब कामों में लोगों को काम मिला, ठीक है। चलिए तो बस इतना ही चीज़ था इस टॉपिक में, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। देखिए अब देख लेते हैं यहाँ से क्वेश्चंस कैसा पूछा जाएगा ताकि आप अच्छे से रिलेट कर पाए। डायरेक्ट क्वेश्चन इस पर तो एक ऐसा पूछा जाएगा कि, uh, describe the condition of workers. आप यह बात याद रखिएगा, लाइफ ऑफ द वर्कर, आगे भी हम वर्कर के बारे में पढ़ेंगे लेकिन वो हम पढ़ रहे होंगे इंडिया के रेफरेंस में। ये जो यहाँ पे बताया गया है वो इंडिया का नहीं है, ब्रिटेन का रेफरेंस में बताया गया है, ये बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछेंगे कि describe the condition of workers in England, Britain यानी इंग्लैंड, ठीक है, during the early years of the industrial revolution. Industrial revolution के पहले टाइम में इंग्लैंड में वर्कर का कंडीशन क्या था वो बताइए। तो आपको जो भी हम अंडरलाइन किए हैं ये सब पॉइंट लिखना पड़ेगा। सबसे पहला पॉइंट ये है कि जैसे ही कोई नया जॉब का खबर आता है, हज़ारों सौ के तादाद में लोग आ जाते हैं सिटीज़ में। सबको जॉब नहीं मिलता है, जिसका कनेक्शन अच्छा हो उसको जॉब मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट हमने देखा कि, अ, सीजन वर्क जो है वो सीजनल है, तो लोगों को जब बिजी सीजन ख़त्म हो जाता था तब लोगों को वापस घर लौटना पड़ता था, नहीं तो कुछ और जॉब्स करना पड़ता था, ठीक है। इसके बाद हमने तीसरा पॉइंट देखा कि, अ, अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में वेजेस तो बढ़ा लेकिन उसका इम्पैक्ट वर्कर के लाइफ में उतना ज़्यादा नहीं पड़ा, क्योंकि उस समय रियल वैल्यू जो था उस इनका वेज रेट का वो काफ़ी कम हो गया था, ठीक है। वेजेस क्यों बढ़ा था? बिकॉज ऑफ नेपोलियनिक वॉर, ठीक है। चलिए इसके बाद हमने अगला पॉइंट यहाँ पे देखा कि इनकम सिर्फ वेज रेट पे डिपेंड नहीं करता है बल्कि पीरियड ऑफ एम्प्लॉयमेंट पे भी डिपेंड करता है। फिर हमने एक एग्जांपल देखा स्पिनिंग जेनी का। जब स्पिनिंग जेनी आया तो वुमेन्स इसको अटैक करना स्टार्ट कर दी क्योंकि ये उनसे उनका एम्प्लॉयमेंट छीन रहा था। और लास्ट पॉइंट में हमने देखा कि एटीन फोर्टीज़ के बाद बिल्डिंग एक्टिविटी का बढ़ने से और ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री का बढ़ने से लोगों को कुछ रोज़गार मिला, ठीक है। चलिए इतना चीज़ हमने जाना यहाँ पे, तो इसको आप प्रिपेयर कर लेंगे। ये टॉपिक एंड हुआ। आ जाते हैं तीसरे टॉपिक पे अब।
तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं तीसरा topic, industrialisation in the colonies. Colonies में कैसे Industrialisation हुआ वो स्टडी करेंगे, ठीक है। colonies में भी हम इंडिया को, इंडिया को स्टडी करेंगे, ठीक है। हमसे समझेंगे कि इंडिया कैसे इंडस्ट्रियलाइज हुआ। और यहाँ पे भी इस इंडिया को स्टडी करते वक्त हम सिर्फ factory इंडस्ट्रीज़ को नहीं देखेंगे, बल्कि जो नॉन मैकेनाइज सेक्टर था, जहाँ ऐसा सेक्टर जहाँ पे अभी भी मशीन आया नहीं हुआ था, उसको भी स्टडी करेंगे, ठीक है। We will limit our discussion primarily to textile industries. और हम सारा इंडस्ट्रीज़ के बारे में नहीं पढ़ रहे होंगे, सिर्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ पे फोकस करके समझेंगे कि इंडिया जैसे colonies में कैसे Industrialisation हुआ, ठीक है। चलिए, तो पहला यहाँ पे सब टॉपिक स्टार्ट होता है the age of Indian textiles. लिखा है कि before the age of machine industries, machine industries आने से पहले silk and cotton goods from India dominated the international market in textiles. Machine industries आने के पहले क्या सीन था, उस समय में इंडिया से बना हुआ जो सिल्क और कॉटन के गुड्स होते थे, ये गुड्स इंटरनेशनल मार्केट में डोमिनेट करते थे कपड़ों के मामले में, ठीक है। इंडिया जैसा अच्छा सामान और कोई कंट्री नहीं बना पाता था उस समय में, ठीक है। कब? जब मशीन इंडस्ट्रीज नहीं आया हुआ था तब से पहले, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट है कि coarser cottons were produced in many countries but the finer varieties often came from India. बाकी जो कंट्रीज़ थे वहाँ पे जो कॉटन्स प्रोड्यूस होते थे वो काफ़ी कोर्सर थे, खुरदुरे थे, ठीक है। लेकिन इंडिया में जो कॉटन प्रोड्यूस होते थे वो काफ़ी अच्छे वैरायटी के होते थे, ठीक है। इसलिए इंडिया का जो कॉटन गुड्स था वो काफ़ी डोमिनेट कर रहा था, मतलब इस इंडिया का कॉटन गुड्स के सामने और किसी कंट्री का कॉटन गुड्स टिकता नहीं था, लोग हमेशा इसको प्रीफर करते थे, ठीक है, ये ज़्यादा बिकता था। फिर आगे यहाँ पे कुछ फैक्ट्स बताया गया है, जल्दी से पढ़ लेते हैं। लिखा है कि आर्मेनियन एंड पर्शियन जो मर्चेंट थे वो पंजाब से ये सिल्क और कॉटन गुड्स ले जाते थे, कहाँ पे? अफगानिस्तान, फिर ईस्टर्न पर्शिया, सेंट्रल एशिया, इन सब जगहों में ले जाते थे, ठीक है। फिर बेल्स ऑफ फाइन टेक्सटाइल, मतलब जो कपड़े हैं उसके बड़े-बड़े गट्ठर, ठीक है, उनको ऊँट के ऊपर, कैमल के ऊपर लाद के इन सब रास्तों के जरिए ले जा, ले जाया जाता था और ट्रेड होता था, ठीक है। A vibrant sea trade operated through the main pre-colonial ports. अब इंपॉर्टेंट बात यहाँ से स्टार्ट होता है, देखिए प्री कॉलोनियल का मतलब जब ब्रिटिशर्स के आने के पहले का जो समय था उस समय में कुछ पोर्ट थे। पोर्ट समझते हैं ऐसा जगह जहाँ पे मतलब, आ, बोट से और शिप से सामान लोडिंग अनलोडिंग होता है, पैसेंजर का भी लोडिंग अनलोडिंग होता है, उसको पोर्ट बोलते हैं, समझे कि नहीं, जहाँ पे नाव ठहरेगा, ठीक है।
तो प्री कॉलोनियल टाइम के, प्री कॉलोनियल टाइम पे तीन पोर्ट्स थे मेन, जहाँ से वाइब्रेंट सी ट्रेड ऑपरेट होता था, बहुत ज़्यादा ट्रेड व्यापार होता था। वो तीन पोर्ट का नाम क्या है? एक है सूरत गुजरात में, ठीक है, दूसरा है मसू-, अ, मस-, Masulipatnam on the Coromandel coast, और तीसरा है हुगली इन बंगाल। ये तीन प्री कॉलोनियल मेन पोर्ट्स थे जहाँ से काफ़ी ज़्यादा सी ट्रेड होता था। समझे कि नहीं? इन तीनों का नाम आप अच्छे से याद रखेंगे। तो जो सूरत पोर्ट जो था गुजरात कोस्ट में, वो इंडिया को कनेक्ट कर रहा था गल्फ और रेड सी पोर्ट के साथ, ठीक है। फिर जो कोरोमंडल कोस्ट था मसूलीपट्टनम में और जो, अ, हुगली जो पोर्ट था, अ, बंगाल में, उसका ट्रेड लिंक था साउथ ईस्ट एशियन पोर्ट्स के साथ, ठीक है। ये साउथ ईस्ट एशियन पोर्ट्स को ये दो पोर्ट जोड़ते थे, समझे कि नहीं? तो फिलहाल आप ये तीन नाम याद रखेंगे। ये तीन क्या है, मेन पोर्ट थे प्री कॉलोनियल टाइम के, जब ब्रिटिशर्स नहीं आए थे इंडिया में तब के, ठीक है। आगे देखिए, A variety of Indian merchants and bankers were involved in this network of export trade, financing production, carrying goods and, uh, supplying exporters. तो ये जो नेटवर्क था एक्सपोर्ट ट्रेड का, जो अपने कंट्री से बाहर सामान भेजना होता था, तो ये जो व्यापार है, इस व्यापार में कई टाइप के मर्चेंट्स और बैंकर्स इन्वॉल्व थे। ये मर्चेंट्स और बैंकर्स अलग-अलग टाइप के काम करते थे। क्या-क्या काम था इनका देखिए। नंबर वन, प्रोडक्शन को फाइनेंस करते थे। किसी को पैसा का कमी है तो उसको पैसा प्रोवाइड करते थे कि लो तुम इस पैसे से प्रोडक्शन करो और जब सामान बिक जाएगा तो पैसा चुका देना, ठीक है, ये काम था। फिर कैरिंग गुड्स, गुड्स को कैरी करना अंदर से पोर्ट की तरफ, फिर पोर्ट से अंदर की तरफ, ठीक है, ये काम भी था इन लोगों का। सप्लाइंग एक्सपोर्टर्स, फिर अंदर कंट्री के अंदर पार्ट से, जिसको इनलैंड बोलते हैं, ठीक है, तो कंट्री के अंदर वाला जो पार्ट है वहाँ से सामान को कैरी करके लाना पोर्ट तक, ठीक है, और पोर्ट पे कौन बैठा हुआ है, एक्सपोर्टर बैठे हुए हैं, एक्सपोर्टर को वो माल सप्लाई करना, तो वो यहाँ पे लिखा है सप्लाइंग एक्सपोर्टर, ये सब चीज़ों में ये लोग इन्वॉल्व थे, समझे कि नहीं। तो दो टाइप के यहाँ पे मर्चेंट अब डिस्कस किया हुआ है। मर्चेंट दो टाइप के, एक है सप्लाई मर्चेंट और एक है एक्सपोर्ट मर्चेंट। चलिए इसको पढ़ते हैं। सप्लाई मर्चेंट जो थे ये लोग लिंक कर रहे थे पोर्ट टाउन को to the inland region. Port town अभी हमने तीन पढ़ा ऊपर में, कौन सा कौन सा, सूरत, मसूलीपट्टनम और हुगली, याद है? ये जो तीनों मेन है पोर्ट टाउन, और भी बहुत सारे थे, ये तीनों क्या है, मेन है, ठीक है। तो ये जो सप्लाई मर्चेंट थे ना, ये पोर्ट टाउन को कनेक्ट या फिर लिंक कर रहे थे इनलैंड रीजन से। मतलब ये मान लीजिए कंट्री है और तो ये अंदर का जो एरिया है जो सी से इधर आसपास मान लीजिए ये सब सी है, ठीक है, तो अंदर का जो रीजन है इसको इनलैंड रीजन बोलते हैं, समझे कि नहीं समझे, जो सी से दूर है। तो, अ, पोर्ट टाउन तो एकदम यहाँ पे होगा, ठीक है, बाउंड्री पे। तो ये पोर्ट टाउन को इनलैंड रीजन से लिंक करने का काम किसका था, सप्लाई मर्चेंट का था। ये सप्लाई मर्चेंट क्या करते थे, अ, they gave advances to weavers procured, मतलब बाई, प्रोक्योर्ड का मतलब होता है बाई करना, ठीक है।
The woven cloth from weaving villages and carried the supply to the ports. देखिए ये सप्लाई मर्चेंट का यहाँ पे तीन काम बताया गया है। नंबर वन, ये तो पहले weavers को जो कपड़े बुनते हैं उनको एडवांस देते थे कि ये लो पैसा काम करने के लिए, ठीक है। फिर ये weavers वीव करके क्या बना दिए, फैब्रिक बना दिए, क्लोथ बना दिए, ठीक है। ये फैब्रिक को खरीदने का काम भी इन्हीं का था, ठीक है, सप्लाई मर्चेंट्स का। तो procure the woven cloth from weaving villages, ठीक है। और ख़रीदने का बाद ये सब माल को ये कहाँ लाते थे, carried the supply to the ports, ports की तरफ लाते थे, समझे कि नहीं। वो यहाँ पे लिखा था पहले लाइन में कि ये सप्लाई मर्चेंट जो थे वो पोर्ट टाउन्स को लिंक कर रहे थे किससे, इनलैंड रीजन से। इनलैंड रीजन में जो कपड़ा बना, इस कपड़े को यहाँ से लेकर पोर्ट टाउन तक कैरी कौन करेगा, तो यही सप्लाई मर्चेंट करेंगे। बात अगर ही समझ रहे। अब एक बार माल ये पोर्ट में पहुंच गया तब क्या होगा, देखिए। At the port the big shippers, यहाँ पे बड़े शिपर्स है और एक्सपोर्ट मर्चेंट है, ठीक है, इनके ब्रोकर्स यहाँ पे काम कर रहे होते हैं। ये ब्रोकर्स क्या करते हैं, नेगोशिएट करते हैं प्राइस इनके साथ, सप्लाई मर्चेंट के साथ, कि इतना रुपया देंगे, और मोल मोल, मोल भाव करने का बाद वो सामान खरीद लेते थे, कपड़े खरीद के, किससे खरीदते थे, from the supply merchants operating inland. यही सप्लाई मर्चेंट से ये ब्रोकर्स जो इनके बिहाफ में काम करते हैं, ये ब्रोकर्स इनसे कपड़े ले लेते हैं और ये लेके कहाँ भेज देते हैं, दूसरे कंट्री के पोर्ट में, समझे कि नहीं। तो ऐसा सिस्टम उस समय बना हुआ था। चलिए आगे देखिए। लेकिन ये जो नेटवर्क था ना, ये जो काम करने का नेटवर्क था, ये नेटवर्क सेवनटीन फिफ्टीज़ तक आते आते ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हो गया। पहले ये नेटवर्क कौन कंट्रोल कर रहा था, तो इंडियन मर्चेंट जो थे, एक्सपोर्ट मर्चेंट हो गए, सप्लाई मर्चेंट हो गए, वो लोग इस नेटवर्क को कंट्रोल करके रखे हुए थे। लेकिन जैसे जैसे कॉलोनियल कंट्री, जो यूरोपियन कंट्रीज आई इंडिया में राज करने के लिए सेवनटीन फिफ्टीज़ तक, वैसे वैसे ये जो इंडियन मर्चेंट का जो ये नेटवर्क डेवलप किया हुआ था, ये नेटवर्क ब्रेक डाउन होना स्टार्ट हो गया। अब ये कैसे हुआ देखिए, जो यूरोपियन कंपनीज आ रहे थे धीरे धीरे वो लोग पावर गेन कर रहे थे इंडिया में, ठीक है, राजा महाराजा से हाथ मिला के ज़्यादा पावर लेते जा रहे थे ये लोग, ठीक है। पहले क्या पावर लिए ये लोग, first securing a variety of concession from local courts. वहाँ के किसी भी रीजन में जाते थे, वहाँ के लोकल कोर्ट से कई टाइप के कंसेशन लेते थे, मतलब छूट काम करने के लिए, ठीक है। उसके बाद then the monopoly rights to trade, और धीरे धीरे बहुत ज़्यादा दोस्ती हो गया इनका राजा महाराजा के साथ, तो ये क्या ले लेते, क्या ले लेते थे, तो मोनोपोली राइट्स टू ट्रेड, मतलब ये जो ट्रेड है, व्यापार है, वो करने का राइट सिर्फ इन्हीं का है, कोई और इंसान, कोई और मर्चेंट वो ट्रेड नहीं कर सकता है, ठीक है। इस टाइप का राइट ले, ले लेते थे ये लोग, समझे। तो इस वजह से ये दो रीजन का वजह से, number one variety of concession लेते थे लोकल कोर्ट से, और दूसरा मोनोपोली राइट टू ट्रेड, ये दो रीजन का वजह से क्या हो गया, डिक्लाइन हमें देखने को मिला of the old ports of Surat and Hooghly through which local merchants had operated. ये जो जाने माने पहले मेन पोर्ट थे सूरत और हुगली और मसूलीपट्टनम, इनका अब डिक्लाइन होना शुरू हो गया, ठीक है। इन सब पोर्ट्स में पहले कौन काम करते थे, लोकल मर्चेंट, जो सप्लाई मर्चेंट, एक्सपोर्ट मर्चेंट हो गए, वो उनका डिक्लाइन होना शुरू हो गया।
Exports from these ports fell dramatically. अब चूंकि ये पोर्ट से अब ट्रेड होना कम हो गया तो यहाँ से एक्सपोर्ट का जो वॉल्यूम है वो, वो भी काफ़ी डाउन चला गया। The credit that had finance the earlier trade began drying up. वो पैसा जो इस पूरे ट्रेड को पहले फाइनेंस कर रहा था, इस पूरे नेटवर्क को, वो पैसा धीरे धीरे ख़त्म होने लग गया, ठीक है। और जो लोकल बैंकर्स थे वो लोग क्या हो गया, बैंकरप्ट, उनके पास एकदम ही पैसा ख़त्म हो गया, समझे कि नहीं। चलिए ये सब चीज़ अभी आप, आप भी ऐसे तरीके से अंडरलाइन करते चलिए, अभी हम आपको बताएंगे कि इसके ऊपर क्वेश्चन कैसा बनेगा। फिर यहाँ पे कुछ डेटा है, उतना डेटा पे नहीं जाएंगे, मेन काम का बात इतना ही है अभी तक हमने यहाँ पे समझा। देखिए एक बार रिकैप करते हैं, अगर ऊपर से देखें, हमने अभी हम पढ़ रहे हैं एज ऑफ Indian textiles. हमने समझा था कि ये जो इंडिया का सिल्क और कॉटन गुड्स थे वो काफ़ी अच्छे क्वालिटी के होते थे, जिस कारण से इंटरनेशनल मार्केट में ये काफ़ी डोमिनेट कर रहे थे, इनके सामने किसी का माल नहीं बिकता था, ठीक है। और ये सब जो ट्रेड है वो होता कहाँ से था, तो प्री कॉलोनियल टाइम पे जो मेन पोर्ट्स थे वो तीन ही थे, सूरत, मसूलीपट्टनम और हुगली, इन्हीं के जरिए होते थे। एक नेटवर्क बना हुआ था, उस नेटवर्क को हमने यहाँ पे समझा। इस नेटवर्क में दो टाइप के मर्चेंट्स थे, सप्लाई मर्चेंट, एक्सपोर्ट मर्चेंट, ये कैसे काम करते थे वो हमने देखा, ठीक है। लेकिन सेवनटीन फिफ्टीज़ तक आते आते ये नेटवर्क ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हो गया। क्यों? क्योंकि उस समय, उस समय तक यूरोपियन कंपनीज आ चुकी थी सीन में और ये लोग लोकल कोर्ट से कंसेशन ले रहे थे, फिर मोनोपोली राइट्स ले रहे थे ट्रेड करने का, जिस वजह से जो ये पोर्ट्स थे, मेन पोर्ट सूरत, हुगली, मसूलीपट्टनम, इनसे जो ट्रेड का वॉल्यूम है वो डिक्लाइन कर गया, ठीक है। इससे एक्सपोर्ट काफ़ी ड्रामेटिकली रिड्यूस हो गया, क्रेडिट ड्राई अप हो गया और लोकल बैंकर्स बैंकरप्ट हो गए, समझे कि नहीं। इतना अभी तक हमने मेन मेन बात जाना है। आगे देखिए, तो आगे यहाँ पे लिखा है कि while Surat and Hooghly decayed, ये दो जो पोर्ट थे उनका डिक्लाइन हो, हो गया, उसी के साथ साथ बॉम्बे और कलकत्ता ये नए दो पोर्ट ग्रू होना स्टार्ट हो गए, यहाँ से ज़्यादा एक्सपोर्ट होने लग गया, ठीक है। तो ये बात आप याद रखिएगा, जो ओल्ड पोर्ट थे ये दोनों थे ओल्ड, ठीक है, जहाँ से पहले ट्रेड होता था, यहाँ पे इंडियन मर्चेंट्स लोग ट्रेड करते थे, ठीक है। इनका डिक्लाइन हो गया और अब नए दो नए पोर्ट डेवलप हो गए, बॉम्बे और कलकत्ता, ठीक है। तो ये जो आप शिफ्ट देख रहे हैं, this shift from the old port, ये दोनों ओल्ड पोर्ट है, to the new ones, to the new ones, ठीक है। ये इंडिकेट कर रहा था ग्रोथ ऑफ कॉलोनियल पावर, बता रहा था कि देखो ये ब्रिटिश का इन्फ्लुएंस का वजह से ऐसा हुआ है, ठीक है। Trade through the new ports came to be controlled by European companies and was carried in European ships. यहाँ पे खास बात यह था कि ये जो नए पोर्ट के जरिए जो भी ट्रेड होता था उसको कौन कंट्रोल कर रहा था, तो ये European companies, East India Company हो गया और भी जो दूसरे दूसरे कंपनीज थे वो लोग इसको कंट्रोल कर रहे थे। और यहाँ, यहाँ पे जो ट्रेड होता था वो यूरोपियन शिप्स में जो सामान होता, होता था वो कैरी होता था, ठीक है।
While many of the old trading house, ये जो ओल्ड ट्रेडिंग हाउस थे, जो पहले के मर्चेंट थे, वो क्या क्या तो कोलैप्स कर गए, वो काम ही छोड़ दिए, या फिर वो काम इस तरीके से करते थे, ये जो यूरोपियन कंपनीज है इनके टर्म्स एंड कंडीशन में इनको काम करना पड़ता था, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है कि those that wanted to survive, जिनको वो पहले वाला ट्रेड करना भी था, हैड ना had to now operate within a network shaped by European trading companies. ये जिस तरीके से बोलेंगे उस तरीके से इनको काम करना पड़ेगा, ऐसा सिस्टम डेवलप हो गया था, ठीक है। तो अब हम आगे पढ़ने वाले हैं कि how did this changes affect the life of weavers and other artisans, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे कि ये सब जो चेंजेस हो रहा था, ये सब चेंजेस का क्या इम्पैक्ट पड़ा weavers के ऊपर और दूसरे आर्टिजन्स के ऊपर, कारीगर के ऊपर, ठीक है। क्योंकि हम स्टार्टिंग में यहाँ पे देखे थे कि ये जो हम पढ़ रहे हैं ये किसके रेफरेंस में पढ़ रहे हैं। यहाँ पे लिखा हुआ था कि we will limit our discussion primarily to textile industries, हम सिर्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्री के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। Industrialisation मतलब में तो सारा इंडस्ट्री आता है, लेकिन सारे पे नहीं फोकस करके हम सिर्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्री पे फोकस कर रहे हैं। तो पहले क्या सीन था, क्या क्या चेंजेस हुआ, वो हमने पहले टॉपिक में देख लिया। अब हम देखेंगे कि ये सब चेंजेस का क्या इम्पैक्ट पड़ा weavers के ऊपर, जो कपड़े बनाते थे, बुनते थे, उन पर क्या इम्पैक्ट पड़ा वो देखेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले एक देख लेते हैं, इसके ऊपर एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है। आपसे पूछेंगे कि explain why the port of Surat declined by the end of the eighteen century. ये जो सूरत पोर्ट है क्यों डिक्लाइन कर गया उसको एक्सप्लेन कीजिए। तो आपको ये रीज़न देना पड़ेगा कि बाई सेवनटीन फिफ्टीज़ ये जो यूरोपियन कंपनीज थे इनका पावर बढ़ गया। पहले तो ये कंसेशन लेते थे कोर्ट से, फिर मोनोपोली राइट लेने लग गए ट्रेड्स के लिए, तो इससे यहाँ पे जो ट्रेड था वो डिक्लाइन कर गया, एक्सपोर्ट काफ़ी रिड्यूस हो गया, क्रेडिट ड्राई अप हो गया, लोकल बैंकर्स बैंकरप्ट हो गए। इतना एक्सप्लेन करेंगे आप, ठीक है। चलिए तो अब अगला अगला टॉपिक है what happened to weavers. Weavers का क्या हालत था वो हम स्टडी करेंगे, ठीक है। देखिए लिखा है कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी का पावर जब बढ़ने लगा, खासकर से सेवनटीन सिक्सटीज़ के बाद, तो ऐसा नहीं है कि इंडिया से जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट जो पहले हो रहा था वो एकदम से डिक्लाइन कर गया, समझे कि नहीं। ईस्ट इंडिया कंपनी आया, वो उसका पावर अब बढ़ते जा रहा है, कंसोलिडेट होते जा रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि इंडिया से टेक्सटाइल एक्सपोर्ट कम जाए। इंडिया से अभी भी माल बाहर जा रहा था और दूसरे दूसरे कंट्री में बिक रहा था, ठीक है। तो ये बात आप याद रखिएगा, इनिशियली यानी बिगिनिंग में जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट है इंडिया से वो डिक्लाइन नहीं हुआ, ठीक है। British cotton industries had not yet expanded and Indian fine textiles were in great demand in Europe. अब इसका रीज़न हम जान रहे हैं कि क्यों इंडिया का, का एक्सपोर्ट डिक्लाइन नहीं किया। दो रीज़न है, देखिए। पहला रीज़न तो ये है कि जो ब्रिटिश जो कॉटन इंडस्ट्रीज़ है वो उतना एक्सपेंड नहीं किया था अभी तक, ब्रिटेन में अभी इंडस्ट्रीज़ उतना डेवलप नहीं हुआ था इस समय तक। और दूसरा रीज़न ये है कि Indian fine textiles were in great demand in Europe. Europe में जो इंडिया के जो कपड़े थे उनका काफ़ी ज़्यादा डिमांड था। तो ये दो रीज़न के वजह से आ, ये ब्रिटिशर्स को इंडिया से ही कपड़ा ले जाना पड़ रहा था, इसीलिए स्टार्टिंग में जो इंडिया से जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट है वो डिक्रीज नहीं हुआ, समझे कि नहीं। So the company was keen on expanding textile exports from India. तो इसलिए कंपनी यानी ईस्ट इंडिया कंपनी भी चाहती थी कि वो क्या करे, एक्सपैंड करे, मतलब इंक्रीज करे इंडिया से टेक्सटाइल एक्सपोर्ट, ठीक है। चलिए फिर आगे देखिए, आगे लिखा है कि before establishing political power in Bengal and Carnatic in the 1760s and 1770s, the East India Company had found it difficult to ensure a regular supply of goods for export. देखिए ये कंपनी नया नया इंडिया में आई हुई थी, तो जब, जब तक इसने बंगाल और कर्नाटिक रीजन, कर्नाटिक रीजन जो अभी हम लोग का जो तमिलनाडु स्टेट है और साउदर्न जो आंध्र प्रदेश है, वो रीजन को बोलते हैं कर्नाटिक रीजन, ठीक है। तो जब तक कंपनी ने इन दो रीजन में पॉलिटिकल पावर गेन नहीं किया था, ठीक है, इस समय तक, तब तक ईस्ट इंडिया कंपनी को दिक्कत हो रहा था। क्या चीज़ में दिक्कत हो रहा था? To ensure a regular supply of goods for export. अभी हमने ऊपर वाले पैराग्राफ में देखा ये कंपनी जो है वो क्या चाहती है, इंडिया से जो टेक्सटाइल है वो कहाँ जाए, ब्रिटेन में जाए, क्योंकि ब्रिटेन में एक तो इंडस्ट्रीज़ उतना डेवलप नहीं है, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री, और दूसरा यहाँ पे इंडियन गुड्स का बहुत ज़्यादा डिमांड रहता है। इसलिए ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो चाहती है कि ये सब इंडियन जो कपड़े हैं वो कहाँ एक्सपोर्ट हो, ब्रिटेन में हो एक्सपोर्ट, ठीक है। लेकिन इस समय तक ये कंपनी इन दो रीजन में उतना पावरफुल नहीं थी, इसलिए इस कंपनी को काफ़ी दिक्कत हो रहा था ये सामान खरीद के ब्रिटेन में भेजने में, समझ रहे। सामान जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी को मिल नहीं रहा था, कॉटन टेक्सटाइल। अब कैसे नहीं मिल रहा था देखिए, उस समय में फ्रेंच थे, डच थे, पोर्चुगीज़ थे, as well as local traders, ये लोग मार्केट में कम्पीट करते थे to secure woven cloth. Indian जो टेक्सटाइल्स था उसका इतना ज़्यादा डिमांड था कि ख़रीदने वाले बहुत लोग थे, ऐसा नहीं कि सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी ही था। फ्रेंच थे, डच थे, पोर्चुगीज़ थे और as well as local trader, ये सब लोग कम्पीट करते थे सामान को ख़रीदने के लिए। जैसे ही सामान बन के आता था, वुवन क्लोथ जैसे ही बन के आता था वैसे ही मार्केट में सब बिक जाता था। तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी को मिला नहीं, ठीक है, मिलता नहीं था। तो कब तक ऐसा सीन था, जब तक ये कंपनी ने बंगाल और कर्नाटिक रीजन में पॉलिटिकल पावर इस्टेब्लिश नहीं किया था तब तक, ठीक है। तो फिर आगे देखिए, so the weaver and supply merchants could bargain and try selling the produce to the best buyer. तो इस सिचुएशन में वीवर जो थे, जो कपड़े बुनते थे और जो सप्लाई मर्चेंट थे, ये अच्छा खासा मोल भाव करते थे और उनसे अपना सामान बेचते थे जो सबसे अच्छा प्राइस देते थे। तो इनका कंडीशन इस समय तक तो काफ़ी अच्छा था, समझ रहे हैं। चलिए अब इसी के ऊपर एक छोटा सा क्वेश्चन बन जाता है, आपसे एग्जाम में पूछेंगे कि why was it difficult for East India Company to to produce regular supply of goods for export in the beginning, explain. East India Company के लिए स्टार्टिंग में क्यों दिक्कत हो रहा था रेगुलर सप्लाई ऑफ गुड्स को खरीदने में, तो आपको ये रीज़न देना पड़ेगा यहाँ से लेके यहाँ तक, क्योंकि बहुत सारे बायर्स थे आपस में कम्पीट करते थे, जैसे ही माल आता था वैसे ही बिक जाता था, ठीक है, तो इसको मिलता नहीं था उतना। दूसरा रीज़न ये था कि जो वीवर, सप्लायर और मर्चेंट थे अच्छा खासा बार्गेन करते थे और उस सेलर को अपना सामान बेचते थे जो सबसे अच्छा प्राइस देता था उनको, ठीक है। चलिए आगे मूव करते हैं। लेकिन एक बार जब ईस्ट इंडिया कंपनी को पॉलिटिकल पावर इस्टेब्लिश हो गया, ठीक है, खासकर से इन दो रीजन में, बंगाल और कर्नाटक रीजन में, जब इन दो रीजन में ईस्ट इंडिया कंपनी को पॉलिटिकल पावर मिल गया तब क्या हुआ देखिए। It proceeded to develop, sorry, it could assert a monopoly right to trade. तब जैसे ही इसको पॉलिटिकल पावर मिला, ये सबसे पहला कौन सा राइट लिया, मोनोपोली राइट टू ट्रेड। मतलब जो ट्रेड होगा, व्यापार होगा, वो सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता है, ठीक है। ये सबसे पहले इसने काम किया। फिर इसके बाद it proceeded to develop a system of management and control that would eliminate competition, control cost and ensure regular supply of cotton and silk goods. फिर ये ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया जिससे कि वो पूरे सिस्टम को मैनेज और कंट्रोल कर पाए। किन किन सेंस में? सबसे पहले उसने कंपटीशन ख़त्म कर दिया, ये सब लोगों को सामान बेचता ही नहीं था, ठीक है। कॉस्ट को कंट्रोल करना स्टार्ट कर दिया, ज़्यादा लोग खरीदेंगे नहीं तो अपने आप प्राइस कम हो जाएगा, ठीक है। Ensure regular supply of cotton and silk goods, और ये कर लिया कि सारा माल इन्हीं को बिके, ठीक है, ऐसा कुछ इन्होंने लाया। अब ये सब चीज़ ये लोग कैसे किए, तो this it did through a series of steps. कुछ स्टेप्स उन्होंने फॉलो किया, देखिए अब वो स्टेप्स हम पढ़ेंगे कि कैसे ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो कंपटीशन था उसको ख़त्म किया। First, the company try to eliminate the existing traders and brokers connected with the cloth trade and establish a more direct control over the weaver. सबसे पहले कंपनी ने क्या किया कि जो भी बीच के ट्रेडर्स और ब्रोकर्स थे उनको हटा दिया इस सिस्टम से, ठीक है, और एक ऐसा डायरेक्ट कंट्रोल इस्टेब्लिश किया वीवर के ऊपर। मतलब ये कंपनी है, इधर वीवर है जो कपड़े बना रहे हैं, ठीक है। पहले बीच में बहुत सारे ट्रेडर्स होते थे, ब्रोकर्स होते थे, तो इन सबको कंपनी ने बोला तुम लोग अब हट जाओ, कोई काम नहीं है तुम लोग का। कंपनी डायरेक्ट अब किससे ट्रीट करेगी, वीवर से ट्रीट करेगी, डील करेगी, ठीक है। It appointed a paid servant called Gomastha to supervise weavers, collect supplies and examine the quality of cloth. Company ने एक बिचौलिए को अपॉइंट किया जिसको बोला जाता है गोमस्ता। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आता है, ठीक है। गोमस्ता का तीन काम होता था, टू सुपरवाइज वीवर, एक बीच में इंसान था जिसको गोमस्ता बोलते थे, इसको कंपनी ने अपॉइंट किया था ताकि ये गोमस्ता क्या कर पाए, तीन काम कर पाए। नंबर वन, weavers को सुपरवाइज कर पाए कि वो ठीक से काम कर रहे हैं कि नहीं, सप्लाई कलेक्ट कर पाए, सब weavers जो उस कपड़ा बना दिए उस कपड़े को कलेक्ट कौन करेगा, तो यही गोमस्ता ही करेंगे। फिर examine the quality of cloth, उस कपड़े का क्वालिटी कैसा है वो चेक करने का काम भी इसी गोमस्ता का है, ठीक है। तो ऐसा कुछ कंपनी ने सिस्टम निकाला। अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन बनता है एग्जाम में, आपसे गोमस्ता का डेफिनेशन पूछेंगे, ठीक है, ये कौन थे। तो gomasta was a paid servant appointed by the East India Company, ठीक है, to supervise weavers, collect supplies and examine the quality of cloth, ऐसे लिख सकते हैं आप। या फिर इसी को अलग वे में भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि why did East India Company appoint gomastas, give three reason. तीन रीजन बताइए कि क्यों ईस्ट इंडिया कंपनी गोमस्ता को अपॉइंट की हुई थी। तो पहला रीज़न हो गया टू सुपरवाइज weavers, दूसरा रीज़न टू कलेक्ट सप्लाई, और तीसरा रीज़न हो गया examine the quality of clothes. लिख लेंगे इतना काम। चलिए, ये हो गया पहला स्टेप। अब आते हैं दूसरे स्टेप पे कि कैसे कंपनी ने जो पहले वाला सिस्टम था उसको तोड़ा। देखिए दूसरा, it it prevented company weavers from dealing with other buyers. One way of doing this was through a system of advances. Once an order was placed, the weavers were given loans to purchase the raw material for their production. Those who took the loans had to hand over the cloth they produced to Gomasta. They could not take it to any other trader. दूसरा तरीका यह था कि जो कंपनी के जो weavers थे वो किसी और बायर के साथ डील नहीं कर सकता है। देखिए इधर है ईस्ट इंडिया कंपनी और इधर है बहुत सारे weavers, ठीक है। अब ईस्ट इंडिया कंपनी चाहती थी कि जो weavers है वो किसी और से अपना मतलब डील ना कर ले, ठीक है, वो अपना सारा माल इन्हीं के लिए बनाए। अब ये उन्होंने कैसे इंश्योर किया, देखिए एक सिस्टम होता है एडवांस करने का, मतलब ऑर्डर प्लेस करते वक्त ही जब ऑर्डर एक बार प्लेस हो गया तो ये weavers को ये ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करती थी, कुछ लोन्स देती थी, कुछ पैसे दे देती थी कि लो तुम इस पैसे को पूंजी की तरह इस्तेमाल करो और जो भी रॉ मटेरियल चाहिए प्रोडक्शन के लिए उसको परचेस कर लो उस पैसे से। तो एक बार कंपनी ने इसको लोन दे दिया तो अब ये इंश्योर हो गया कि ये माल भी किसको बेचेगा, इसी को बेचेगा, क्योंकि लोन तो चुकाना है, समझ रहे हैं। तो यहाँ पे लिखा है जैसे जो लोगों ने लोन लिया उनको जो कपड़ा बन गया वो वापस गोमस्ता को ही हैंड ओवर करना पड़ेगा। गोमस्ता मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी का ही आदमी है, ठीक है, तो इसको ही वो कपड़ा देना पड़ेगा। तो they could not take it to any other trader. तो यहाँ पे ये weavers बंद गई, ये अब अपना माल किसी और वीवर को नहीं बेच सकते, समझ रहे हैं। तो ऐसा सिस्टम उन्होंने निकाला।
तो ऐसा कुछ सिस्टम वो लोग फॉलो कर रहे थे, ठीक है। चलिए फिर आगे देखते हैं। As loans flowed in and demand for fine textile expanded, we, uh, weavers eagerly took the advances, hoping to earn more. तो जैसे जैसे कंपनी ज़्यादा ज़्यादा लोन ऑफर कर रही थी और अच्छे कपड़े का डिमांड भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, तो weavers जो थे वो काफ़ी इच्छा से वो लोन्स ले रहे थे, ये आस में कि वो ज़्यादा कमाएंगे, ठीक है, क्योंकि weavers के लिए अब अच्छा ही सिचुएशन था। क्या weavers सोच रहे थे कि क्या बुराई है, ईस्ट इंडिया कंपनी अगर उन्हें पैसा दे रही है कोई चीज़ प्रोड्यूस करने के लिए तो हम माल भी इन्हीं को बेचेंगे, तो ये सोच के ये लोग काफ़ी खुश थे और काम किए जा रहे थे, ठीक है। Many weavers had small plots of land which, uh, they had earlier cultivated along with weaving and the produce from this took care of their family need. इसमें से जो कई सारे जो weavers है ना, ये वीवर का क्या होता था, एक छोटा सा ज़मीन भी होता था, तो इस ज़मीन में ये लोग क्या करते थे, कल्टीवेशन करते थे। तो मतलब ये वीवर का दो काम था, एक तो वीविंग करना, कपड़ा बुनना, और दूसरा थोड़ा मोड़ा खेती भी करना, और इन दोनों से इन दोनों इन लोग का घर चलता था, ठीक है। अब ईस्ट इंडिया कंपनी के आने के बाद ये weavers इतना बिजी हो गए कि इनको ज़मीन में खेती करने का टाइम नहीं मिल रहा है, इसलिए इस ज़मीन को ये क्या करते हैं, भाड़े पे लगा देते हैं, लीज आउट द लैंड, ठीक है, और अपना सारा टाइम किसको देते हैं, वीविंग को देते हैं, समझे। तो weaving in fact required the labour of the entire family with children, women all engage in different stages of process. और वीविंग का काम इतना बढ़ गया था कि इसमें सारा फैमिली इन्वॉल्व हो जाता था, बच्चे से लेके औरत से लेके सब, ठीक है, और सब बिजी थे कमाने में, समझे कि नहीं। अब देखिए, soon however in many weaving villages there were reports of clashes between weavers and gomasta. लेकिन ये सिचुएशन ज़्यादा दिन तक नहीं रहा ठीक ठाक, जल्दी ही एक ऐसा खबर आया कि कई सारे विलेजेस में जहाँ पे वीविंग होता था वहाँ पे क्लैश हो रहा है, झगड़ा हो रहा है दो लोगों के बीच में, एक है weavers और एक है गोमस्ता, ठीक है। अब ये कैसे हो रहा था देखिए, पहले क्या होता था कि जो सप्लाई मर्चेंट होते थे वो weavers वीविंग विलेजेस में ही रहते थे, ठीक है, और उनका एक अच्छा रिलेशनशिप होता था weavers के साथ, वो जानता था कि weavers को क्या प्रॉब्लम है, फैमिली को अच्छे से जानता था, ठीक है। तो ये जो पहले के सप्लाई मर्चेंट थे ये उनके नीड्स को लुक आफ्टर करता था और उन, आ, क्राइसिस के टाइम पे उनको हेल्प भी करता था। कौन? ये सप्लाई मर्चेंट। पहले का सिस्टम ऐसा था, ठीक है। और अब तो सप्लाई मर्चेंट का सिस्टम ही ख़त्म हो गया, क्योंकि हमने यहीं पे पढ़ा था ये पहले पॉइंट में कि ईस्ट इंडिया कंपनी क्या की, जितने भी एग्जिस्टिंग ट्रेडर्स और ब्रोकर्स थे उनको एलिमिनेट कर दी थी, ठीक है। तो ये अर्ली मर्चेंट का टाइम तो ख़त्म, सप्लाई मर्चेंट वाला, ठीक है। अब क्या आ गया है, गोमस्ता सब आ गए हैं। तो ये गोमस्ता जो थे ये आउटसाइडर थे, इनका कोई सोशल लिंक नहीं था विलेज के साथ, ठीक है। तो ये काफ़ी एरोगेंटली एक्ट करते थे, march into villages with sepoys. Sepoy क्या होता है?
ये सिपोई का मतलब होता है सिपाही। जो ब्रिटिश थे उन्होंने सिपाही को सिपोई करके प्रोनाउंस करते थे, ठीक है। एक इंडियन सोल्जर जो ब्रिटिश के लिए काम करता हो, तो इसको, इसका मतलब सिपाही है, सिंपल सा। तो ये जो गोमस्ता थे ये विलेजेस में आ जाते थे सिपाही को लेके, पियोन्स को लेके, और फिर weavers को पनिश करते थे जब भी कोई डिले होता था सप्लाई में तब, ठीक है। Often beating and flogging them, और मारते थे उनको, ठीक है। तो ऐसा सब काम सप्लाई मर्चेंट नहीं करते थे, लेकिन गोमस्ता के साथ ये प्रॉब्लम था, ठीक है। The weaver lost the space to bargain for prices and sell to different buyers. अब weavers का ये फ्रीडम खत्म हो गया था कि वो प्राइस के लेके बार्गेन करे और दूसरे सेलर से सेलने का, दूसरे बायर से बेचने का तो सवाल ही नहीं उठता यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसा कुछ सीन था। The price they receive from the company was miserably low. काफ़ी कम दाम मिलता था कंपनी से, कंपनी काफ़ी कम दाम में खरीदती थी। अब, अब देखिए यहाँ पे है ईस्ट इंडिया कंपनी, यहाँ पे है weavers. पहले तो ईस्ट इंडिया कंपनी इसको लोन देता था कि तुम ये सब ये सब प्रोड्यूस करो, ठीक है। फिर लोन देने के बाद ये गोमस्ता भी आके इनको पीटते थे, कुछ अगर डिले हो गया तो लगभग डोमिनेट कर रहे हैं। फिर धीरे धीरे अब ये चूँकि इसको लोन दिए हैं तो इनको सामान भी इसी को बेचना पड़ेगा। अब ये कंपनी के ऊपर है कि ये सामान कितने में खरीदे, तो काफ़ी कम दाम में ये सामान को खरीदती थी। तो इन, इससे क्या हो गया, weavers का प्रॉफिट जो है वो काफ़ी डिक्लाइन कर गया, समझ रहे। चलिए, and the loans they accepted tied them to the company. अब ये weavers यहाँ पे क्यों फंस गए थे, इसलिए फंस गए थे कि क्योंकि इन्होंने कंपनी से लोन ले रखा है और लोन लेने की वजह से ये लोग कंपनी से टाई अप हो गए हैं। ये इनसे, इनके चंगुल से निकल ही नहीं पा रहे हैं, ये किसी और, अ, बायर के पास जा ही नहीं पा रहे, समझ रहे। तो ऐसा कुछ सीन था उस समय में। फिर आगे देखिए, in many places in Carnatic and Bengal. Carnatic याद है कि भूल गए आप, अभी आपको बताए थे कौन, कौन सा रीजन है ये। उस समय का मद्रास प्रेसिडेंसी, मतलब अभी का तमिलनाडु स्टेट जो है वो रीजन, और साउदर्न आंध्र प्रदेश वो वाला रीजन, ठीक है, उसको कर्नाटिक रीजन कहते हैं। तो वो रीजन में और बंगाल में weavers जो थे वो विलेजेस को छोड़ के दूसरे जगह माइग्रेट कर गए और वहाँ पे अपना लूम सेटअप करते थे और वहाँ पे वीविंग करते थे, ठीक है। Elsewhere weavers along with the village traders revolted opposing the company and its official. कहीं कहीं पे weavers क्या करने लग गए, विलेज ट्रेडर्स का सहायता से रिवोल्ट किए, आंदोलन किए, ठीक है, और कंपनी और ऑफिशियल यानी गोमस्ता को अपोज करने लगे, ठीक है। फिर समय के साथ साथ कई weavers ऐसे थे जो, अ, लोन लेना बंद किए, ठीक है, बोले कि हमें लोन नहीं चाहिए आपका, और वो अपना वर्कशॉप ही, काम ही छोड़ दिए वो, ठीक है, और क्या करने लग गए, एग्रीकल्चर लेबर बन गए, वो खेती करना स्टार्ट कर दी। तो सोचिए एक ज़माने में जो weavers का इतना डिमांड था, कितना मतलब फ्रीडम के साथ काम करते थे, वो फ्रीडम छीन गया। अब उनको उनका काम ही छोड़ना पड़ा और अब वो किस में कन्वर्ट हो गए हैं, एक मात्र एग्रीकल्चरल लेबर में कन्वर्ट हो गए हैं। ऐसा कुछ सीन क्रिएट हो गया था, ठीक है।
और इतना ही नहीं, by the turn of nineteen century, जब नाइनटीन सेंचुरी आया तो ये जो कॉटन weavers थे इनको तो और कुछ और भी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा। अब ये क्या कौन सा कौन सा प्रॉब्लम्स है उसके बारे में हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। उससे पहले एक छोटा सा क्वेश्चन देख लेते हैं। आपसे पूछेंगे एग्जाम में कि explain the effects of East India Company's exploitative methods of asserting monopoly over trade. मतलब जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने मोनोपोली राइट टू ट्रेड ले लिया तो उसका इफेक्ट क्या क्या पड़ा, ठीक है। तो इफेक्ट यही आप लिख सकते हैं, ये एक पॉइंट लिखेंगे, ये एक पॉइंट लिखेंगे, ये एक पॉइंट लिखेंगे, ठीक है। और ज़्यादा मार्क्स का है तो ये ये भी पॉइंट लिख सकते हैं, ठीक है, कि weavers इस प्राइस के लिए बार्गेन नहीं कर पा रहे थे, फिर दूसरे बायर को सेल नहीं कर पा रहे थे, उनको काफ़ी लो प्राइस मिल रहा था, ठीक है। ये सब बात आप लिख सकते हैं। चलिए आगे मूव करते हैं। इन सब का डिटेल आंसर आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है। आप इस वीडियो को देखने के बाद आप सीधा मेरे वेबसाइट पे जाइएगा W W W dot C B S E guidance web dot com. यहाँ पे क्लास टेन वाले सेक्शन पे जाके सब्जेक्ट के नेम पे क्लिक करेंगे, आपको इस चैप्टर का जितना भी क्वेश्चन है वो एक जगह पे मिल जाएगा, ठीक है। अभी आप सिर्फ समझते चलिए। चलिए स्टार्ट करते हैं तीसरा sub topic, Manchester comes to India. Manchester एक सिटी है इंग्लैंड में, ठीक है। देखिए क्या हुआ इस समय। इन 1717 हेनरी पाटुलो एक कंपनी ऑफिशियल थे, इन्होंने एक बात बोला था। वो बात ये था, वो वो बोले थे कि जो Indian textile का जो डिमांड है ना वो कभी भी रिड्यूस नहीं होगा, क्योंकि कोई भी ऐसा कंट्री नहीं है जो इतना Indian textile इतना अच्छा कपड़ा बना पाए, इस क्वालिटी का कपड़ा बना पाए। ये बात किसने बोला था? हेनरी पटुलो ने बोला था, ठीक है। तो ये कब बोला था? ये एटीन सेंचुरी में बोला था, ये तो एटीन सेंचुरी है, ठीक है। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी आते आते तक हमने देखा कि जो Indian textile का जो एक्सपोर्ट है वो डिक्लाइन करने लग गया, वो डिक्रीज़ करने लग गया। मतलब हेनरी पुटलो का बात गलत साबित हो गया। अब ऐसा कैसे हुआ, why did this happen और इसका इम्प्लीकेशन क्या क्या हुआ वो समझते हैं। देखिए जैसे जैसे इंग्लैंड में इंडस्ट्रीज डेवलप होते गए, जो industrial ग्रुप्स थे इंग्लैंड के, उनमें एक चिंता आ गया कि अगर हमारे कंट्रीज़ में, अगर उनके मतलब इंग्लैंड में या फिर ब्रिटेन में ऐसे ही इंडिया से इंपोर्ट आता रहा, इंडिया या फिर और भी इंडिया जैसे कंट्रीज़ से अगर सामान आता रहा, तो जो सामान इंग्लैंड में बन रहा है वो तो बिकेगा ही नहीं। नहीं समझे आप? देखिए ये मान लीजिए इंग्लैंड है, अब यहाँ पे बहुत सारा इंडस्ट्रीज़ डेवलप हो रहा है, ठीक है। तो ये इंडस्ट्रीज़ भी क्या बना रहे हैं, टेक्सटाइल्स, यानी जो भी है कॉटन टेक्सटाइल्स है वो बना रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब ये तो ब्रिटेन है, मान लीजिए ब्रिटेन में पहले से ही इंडिया और भी इंडिया जैसे कंट्रीज से बहुत ज़्यादा क्या आ रहा है, टेक्सटाइल का इंपोर्ट आ रहा है, है कि नहीं। इंडिया से अच्छा क्वालिटी का कपड़ा आ रहा है। तो ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट ग्रुप थे, ये इनमें टेंशन आ गया कि अगर इनका कपड़ा आता रहा तो इनका बनाया हुआ कपड़ा नहीं बिकेगा, सब इंडिया का कपड़ा ही खरीद लेंगे, ठीक है।
तो इसीलिए यहाँ के जो इंडस्ट्रियलिस्ट ग्रुप थे, ये इंडस्ट्रियलिस्ट इंडस्ट्रियल ग्रुप, इन्होंने प्रेशराइज किया गवर्नमेंट को उस समय में ताकि वो क्या करे, इंपोर्ट ड्यूटी लगा दे कॉटन टेक्सटाइल पे, so that Manchester goods could sell in Britain without facing any competition from outside. ये जो इंडस्ट्रियल ग्रुप्स थे, इन्होंने गवर्नमेंट से बोला, ब्रिटेन गवर्नमेंट से, ठीक है, कि आप क्या कीजिए, इंपोर्ट ड्यूटी लगा दीजिए जो बाहर से कॉटन गुड्स आ रहे हैं उन पे, ठीक है। इंपोर्ट ड्यूटी मतलब एक टाइप का टैक्स है। मान लीजिए ये यहाँ पे सौ रुपये का सामान आ रहा था और पहले इंपोर्ट ड्यूटी जो था वो मान लीजिए दस रुपये था, तो दस रुपये ड्यूटी लगने के बाद इसका दाम कितना हो गया ब्रिटेन में, तो एक सौ दस रुपया हो गया टोटल। अब ये इंडस्ट्रियल ग्रुप बोलते हैं कि आप ये इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाइए। अब मान लीजिए ये यहाँ के गवर्नमेंट ने इसको बढ़ा के कर दिया है पचास रुपया, तो अब इसका दाम कितना हो गया, सौ और पचास, एक सौ पचास रुपया में ये सामान बिकेगा इस इंग्लैंड या फिर ब्रिटेन में, ठीक है। तो एक सौ पचास तो काफ़ी महंगा हो गया, तो क्या यहाँ के लोग खरीदेंगे वो सामान को? नहीं खरीदेंगे। अब वहाँ के लोग जो इंग्लैंड के लोग हैं वो कहाँ का सामान खरीदेंगे, वहीं के इंडस्ट्रीज से बने हुए सामान को खरीदेंगे, समझे। तो यहाँ पे लिखा है दे, यानी ये जो इंडस्ट्रियल ग्रुप्स थे उन्होंने प्रेशराइज किया गवर्नमेंट को कि वो इंपोर्ट ड्यूटी इम्पोज करे कॉटन टेक्सटाइल पे, ताकि जो Manchester में बने हुए सामान है वो ब्रिटेन में बीते बिके, ठीक है, बिना कोई कंपटीशन फेस किए। At the same time industrialist persuaded the East India Company to sell British manufacturers in Indian market as well. अब देखिए यहाँ पे दो सीन क्रिएट हो रहा था। ये मान लीजिए है ब्रिटेन या फिर इंग्लैंड, और ये यहाँ पे है इंडिया मान लीजिए, ठीक है। तो पहला काम तो क्या हुआ कि इंडिया से जो भी एक्सपोर्ट आ रहा था, ठीक है, तो वो यहाँ पे अब बिकना बंद हो गया, क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या लगा दिया, उस पर काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट ड्यूटी लगा दिया, पैसा बढ़ा दिया तो दाम यहाँ पे ज़्यादा हो गया, तो ये सामान अब यहाँ पे बिक नहीं रहा है। एक तर, एक तरीका तो ये था। और साथ ही साथ ये इंडस्ट्रियल ग्रुप्स ने एक और काम किया, इन लोगों ने जो यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी है उसको मना लिया कि वो क्या करे, ब्रिटिश मैन्युफैक्चरर्स इंडियन मार्केट में भी बेचे। मतलब यहाँ के जो इंडस्ट्रीज़ में जो सामान बन रहे वो सामान बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बन रहे, वो यहाँ पे तो बिक ही रहा है, साथ साथ और भी ज़्यादा बन रहा है, तो वो अब सामान कहाँ बिके, इंडिया में भी बिके, समझ रहे हैं। तो पहले तो यहाँ का weavers तो एक तरीका से इनका कमाई पहले कम गया क्योंकि इनका एक्सपोर्ट कम गया, और दूसरा कमाई कम ऐसे कमेगा कि जब यहाँ से जो सामान आके बिकेगा तो इनका सामान कोई खरीदेगा नहीं, समझ रहे, वही सीन यहाँ पे हो रहा है। तो export of British cotton goods increase dramatically in the early nineteen century. तो बहुत ज़्यादा ब्रिटिश में बने हुए जो कॉटन गुड्स थे वो इंडिया में आने लगे, ठीक है। At the end of eighteen century there had been virtually no import of cotton piece goods in into India. Eighteen century के एंड तक कोई भी कॉटन का सामान इंडिया में नहीं आता था, लेकिन अर्ली नाइनटीन सेंचुरी आते आते तक काफ़ी ज़्यादा ब्रिटिश का सामान आने लगा इंडिया में, ठीक है।
तो कॉटन weavers दस यहाँ पे दो प्रॉब्लम्स फेस कर रहे थे। पहला तो प्रॉब्लम ये था कि उनका एक्सपोर्ट मार्केट कोलैप्स कर गया, अब उनका सामान ब्रिटेन में बिक नहीं रहा है, ठीक है। और दूसरा प्रॉब्लम ये था कि जो उनका लोकल मार्केट है, इंडिया का खुद का मार्केट, वो भी श्रैंक कर गया। क्यों? क्योंकि वहाँ पे Manchester में बने हुए जितने भी सामान थे, जो Manchester इंपोर्ट्स थे, वो आके मार्केट को में फ्लड करके रखे हुए थे, ठीक है। तो मशीन से बना हुआ सामान ऑलरेडी इंडिया में आ चुका है, तो अब इंडियन weavers का सामान कोई खरीद नहीं रहा था, ठीक है। तो produced by machines at lower cost, the imported cotton goods were so cheap that weavers could not easily compete with them. तो ये जो कॉटन गुड्स थे जो Manchester से आ रहे थे, यानी इंग्लैंड यानी ब्रिटेन से आ रहे थे, ये कॉटन गुड्स चूँकि मशीन में बने हुए थे तो इनको बनाने में खर्च काफ़ी कम लगा था, तो ये उसी तरीके से कम दाम में भी बिक रहे थे। तो इतना कम दाम में बिक रहे थे कि weavers कम्पीट ही नहीं कर पा रहे थे। weavers जो अपने कपड़ा बना रहे थे वो काफ़ी महंगा हो रहा था इनके तुलना में, ठीक है। तो इसलिए इंडियन मार्केट में भी, जो इंडियन का लोकल मार्केट है, वहाँ पे भी इनका इंडियन weavers का सामान नहीं बिक रहा था, ना बाहर सामान बिक रहा है ना इंडिया में बिक रहा है। अब क्या होगा इन weavers का? तो देखिए, तो ये दो प्रॉब्लम तो था ही weavers को, साथ ही साथ कुछ और प्रॉब्लम आया। देखिए, बाई एटीन सिक्सटीज़ मतलब मिड नाइनटीन सेंचुरी तक weavers एक नया प्रॉब्लम फेस करने लगे। वो प्रॉब्लम ये था कि they could not get sufficient supply of raw cotton for of good quality. अब इनको कपड़ा बनाने के लिए कॉटन तक नहीं मिल रहा था अच्छे क्वालिटी का। क्यों ऐसा हुआ? देखिए, when the American civil war broke out and cotton supply from the US were cut off, Britain turn to India. तो as raw cotton exports from India increase, the price of raw cotton shot up. ये मान लीजिए ब्रिटेन है, यहाँ पे है अमेरिका और यहाँ पे है इंडिया, ठीक है। यहाँ पे बहुत, ब्रिटेन में बहुत सारा इंडस्ट्रीज़ है। तो अभी तक ये इंडस्ट्रीज़ कपड़े बनाने के लिए कॉटन कहाँ से लाती थी? तो अमेरिका से मंगवा रही थी। तो जब अमेरिका में सिविल सिविल वॉर स्टार्ट हो गया, ठीक है, तो यहाँ से कॉटन एक्सपोर्ट बंद हो गया, ठीक है। तो अब ये ब्रिटेन की जो इंडस्ट्रीज़ है इनको रॉ कॉटन तो चाहिए, तो ये रॉ कॉटन कहाँ से लेने लग गए? इंडिया से लेना स्टार्ट कर दिए, ठीक है। तो रॉ कॉटन काफ़ी ज़्यादा बिकने लगा, ठीक है। तो ये रॉ कॉटन का प्राइस जो है वो काफ़ी बढ़ गया, ठीक है। ये यहाँ पे लिखा है price of raw cotton shot up. तो रॉ कॉटन का प्राइस जैसे ही बढ़ गया तो यहाँ के जो weavers थे वो लोग अब रॉ कॉटन भी नहीं खरीद पा रहे थे। तो weavers in India starved of supplies and forced to buy raw cotton at exorbitant prices. तो इंडिया के जो weavers थे वो सप्लाई के लिए काफ़ी तड़पने लग गए, ठीक है, और फोर्स मजबूर हो गए रॉ कॉटन काफ़ी हाई प्राइसेस में ख़रीदने के लिए। आप देखिए weavers समझ रहे कितना प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। पहला तो इनका एक्सपोर्ट कम गया, दूसरे कंट्री में इनका सामान बिक नहीं रहा है। दूसरा लोकल मार्केट, इंडिया का जो लोकल मार्केट है वहाँ पे भी इनका सामान बिक नहीं रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो Manchester गुड्स है वो मशीन में बने हुए थे, काफ़ी कम दाम में आके यहाँ पे बिक रहे थे, तो उनसे वो कम्पीट नहीं कर पा रहे थे। और तीसरा प्रॉब्लम अभी हम देखें कि इनको रॉ कॉटन जो है वो भी काफ़ी हाई प्राइस में ख़रीदना पड़ रहा था। जो सक रहे थे वो ख़रीद रहे थे, जो नहीं सक रहे थे नहीं खरीद रहे थे।
क्योंकि क्या ही होगा ये रॉ कॉटन खरीद के हाई प्राइस में, क्योंकि इनका सामान तो बिकने वाला है नहीं, समझे। तो in this situation weaving could not pay. तो ऐसा सीन क्रिएट हो गया था कि ये लोग वीविंग से अपना मतलब रोजी रोटी नहीं चला पा रहे थे, ठीक है। Then by the end of nineteen century, और नाइनटीन सेंचुरी के एंड तक weavers and other craft person faced yet another problem. एक और प्रॉब्लम ये लोग फेस किया। वो प्रॉब्लम क्या था? ये था कि factories in India began production flooding the market with machine goods. इस समय तक एंड ऑफ नाइनटीन सेंचुरी तक इंडिया में भी कई सारे Factories बन चुके थे, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो फैक्ट्री में बने हुए गुड्स थे वो भी अब इन्हीं के मार्केट में बिक रहे थे, तो यहाँ अब इनसे भी कम्पीट करना पड़ता पड़ रहा था इन weavers को, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है मार्केट को फ्लड कर दिए थे मशीन मेड गुड्स से, तो यहाँ पे भी मतलब उनका सेल जो था और भी डिक्लाइन कर दिया लोकल मार्केट में, समझे कि नहीं। तो एक बार अगर हम रिकैप करें इस टॉपिक में पूरा हमने क्या पढ़ा, देखिए ऊपर में हमने देखा था, यहाँ पे लिखा हुआ था कि ऊपर weavers तो ये सब प्रॉब्लम फेस कर ही रहे थे कंपनी के आने के बाद, लेकिन नाइनटीन सेंचुरी तक कॉटन weavers को नया सेट ऑफ प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ा। वो प्रॉब्लम क्या था देखिए, इस समय में जो Manchester था वहाँ पे बहुत सारा कॉटन इंडस्ट्रीज आने लगा, तो यहाँ पे industrial ग्रुप ने डिमांड किया कि गवर्नमेंट इंपोर्ट ड्यूटी इम्पोज करे। साथ ही साथ इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को भी मना लिया कि वो India में ब्रिटिश मैन्युफैक्चरर्स मतलब ब्रिटिश में बने हुए सामान को बेचे। तो कॉटन weavers को यहाँ पे दो प्रॉब्लम को फेस करना पड़ा, number one export market collapse और लोकल मार्केट श्रैंक, ठीक है। ये दो प्रॉब्लम वो फेस कर रहे थे। 1860 यानी मिड नाइनटीन सेंचुरी तक इनको रॉ कॉटन मिलना भी मुश्किल हो गया, ठीक है। और फिर एंड ऑफ नाइनटीन सेंचुरी में इन्हें एक और नया प्रॉब्लम फेस करना पड़ा, वो था कि इंडिया में जो Factories थे अब उनसे भी इनको कम्पीट करना पड़ रहा था, समझे। तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम था उस समय में। तो ये सारा पॉइंट आप तैयार रखेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा इस पर। चलिए इतना ही था ये टॉपिक। अब स्टार्ट करते हैं इंडिया में जो Factories है उसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन उम्मीद करते हैं आप थोड़ा थक गए होंगे, हम भी थक गए हैं, थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक
नहीं, मैं नहीं मानता।
लेने के बाद इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं फोर्थ टॉपिक पे, Factories come up, ठीक है। इसमें हम पढ़ने वाले हैं तीन चीज़ कि इंडिया में जो अर्ली इंडस्ट्रीज़ थे वो किसने सेटअप किया, ठीक है। वो इंडस्ट्रीज सेटअप करने के लिए जो पैसा था, कैपिटल, वो कैपिटल कहाँ से आता था वो देखेंगे। और इस इंडस्ट्रीज़ में काम करने वाले इंडस्ट्रीज़ या फिर मिल्स या फिर Factories जो भी बोल लीजिए, ठीक है, इसमें काम करने के लिए workers कहाँ से आते थे वो हम देखेंगे। ये तीन चीज़ हमें इस टॉपिक में स्टडी करना है, समझे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे कुछ स्टैट्स दिया हुआ है वो देख लेते हैं।
लिखा है कि जो पहला कॉटन मिल था बॉम्बे में वो कब सेटअप आया, कब सेटअप हुआ था? 1854 में, ये पहला बात, ठीक है। फिर इसी टाइम के अराउंड 1855 में जो जूट मिल था, पहला जूट मिल, वो बंगाल में सेटअप किया गया, ठीक है। फिर नॉर्थ इंडिया में एक एल्गिन मिल था जिसमें कपड़ा बनाया जाता था, टेक्सटाइल प्रोडक्शन होता था, ठीक है। ये सेटअप किया गया कानपुर में एटीन सिक्सटीज़ के टाइम पे, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि जो लेट एटीन सेंचुरी है इसमें कई सारे इंडस्ट्रीज सेटअप हो रहे थे इंडिया में। तो सवाल आता है कि ये इंडस्ट्रीज सेटअप कौन कर रहा था, इस इंडस्ट्रीज़ को सेटअप करने के लिए पैसा, पूंजी, कैपिटल कहाँ से आ रहा था, और इस इंडस्ट्रीज़ में काम करने के लिए जो workers थे वो कहाँ से आ रहे थे। ये तीन चीज़ हमें देखना है इस टॉपिक में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सब टॉपिक है द अर्ली entrepreneurs. देखिए लिखा हुआ है कि अलग-अलग रीजन में जो इंडस्ट्रीज़ थे वो अलग-अलग टाइप के लोग स्टार्ट कर रहे थे। From the late eighteen century जो इंडिया में जो ब्रिटिशर्स थे वो क्या करते थे, चाइना में ओपियम एक्सपोर्ट करते थे। ओपियम अफीम होता है एक टाइप का, ठीक है। तो वो चाइना में एक्सपोर्ट किया जाता था और बदले में चाइना से टी लेकर ये ब्रिटिशर्स कहाँ एक्सपोर्ट करते थे, इस टी को इंग्लैंड में भेजते थे, ठीक है। तो इसी ट्रेड में जो कई सारे इंडियंस थे वो जूनियर प्लेयर बन गए, ठीक है। देखिए यहाँ पे वही लिखा है कि many Indians became junior player in this trade. In this trade मतलब ये जो चाइना ट्रेड है इसमें कई सारे इंडियंस भी पार्टिसिपेट करने लग गए। कोई पैसा प्रोवाइड करता था, कोई सप्लाई को खरीदता था, कोई शिपिंग कंसाइनमेंट इसमें काम करता था, ठीक है। तो कई सारे इंडियंस भी इसमें रोल प्ले करने लग गए, ठीक है। और इसी का यही काम करते करते बहुत सारे लोगों ने क्या किया, पैसा कमा लिया, समझे कि नहीं, इसी चाइना ट्रेड से। फॉर एग्जाम्पल देखिए, फॉर एग्जाम्पल बंगाल में एक इंसान थे जिसका नाम है द्वारका नाथ टैगोर। इन्होंने इसी चाइना ट्रेड से अपना किस्मत बदल लिया, ठीक है, और इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया और फाइनली इन्होंने क्या किया, six joint stock company setup किया एटीन थर्टीज़ और एटीन फोर्टीज़ में। तो ये नाम आप याद रखेंगे, ठीक है। इन्होंने ये जॉइंट स्टॉक कंपनी सेटअप किया था एटीन थर्टीज़ और एटीन फोर्टीज़ में, और इन्होंने पैसा कमा कहाँ से कमाया था, इसी चाइना ट्रेड से कमाया था, ठीक है। इसी तरीके से बॉम्बे में कुछ पारसीज थे, जैसे कि पहले हो गए दिनशॉ पेटिट और दूसरे हो गए जमशेद जी नुसर, नुसरवान जी टाटा। इन्होंने ह्यूज इंडस्ट्रियल एम्पायर्स बिल्ड किया इंडिया में, ठीक है। इन्होंने भी पैसा कहाँ से कमाया था, तो इन्होंने अपना शुरुआती पैसा जो था वो एक्सपोर्ट टू चाइना यहाँ से कमाया था, और ये लोग रॉ कॉटन शिपमेंट करते थे इंग्लैंड से। तो ये दो काम से इन्होंने पैसा कमा के इंडिया में ह्यूज इंडस्ट्रियल एम्पायर सेटअप किया, समझे।
फिर उसी तरीके से एक और इंसान थे जिसका नाम, जिनका नाम है सेठ हुकुम चंद। ये एक मारवाड़ी बिजनेसमैन थे। इन्होंने first Indian jute mill setup किया कहाँ पे? कलकत्ता में 1971 में। ये भी पैसा कहाँ से कमाए थे? पहले ये भी चाइना के साथ ट्रेड करते थे और इसी के ज़रिए पैसा कमाया था इन्होंने। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है। एक फिल इन द ब्लैंक आपसे, आपसे पूछेंगे, आपसे बोलेंगे कि the first Indian jute mill was setup in Calcutta by dash. तो कलकत्ता में पहला जूट मिल किसने सेटअप किया, किया, किया था? तो आपको ये नाम याद रखना है, सेठ हुकुम चंद, ठीक है। टाइम भी याद रखेंगे 1917, समझे। फिर उसी तरीके से जो जी डी बिरला थे, फेमस इंडस्ट्रियलिस्ट, इनके फादर और ग्रैंडफादर भी इसी चाइना ट्रेड से पैसा कमा के अब बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट बने थे, समझे। चलिए, तो एक तरीका तो हमने ये देखा, इस टॉपिक में हमने कुछ कुछ नाम देखा, ये नाम, फिर ये नाम, ये नाम, सेठ हुकुमचंद का नाम, ये सब कुछ बड़े बड़े नाम देखे, इन्होंने पैसा कहाँ से कमाया था और कैसे इंडस्ट्री सेट किया वो हम देख, वो हमने देखा। अब ऐसा नहीं है कि सभी इंडस्ट्रियलिस्ट जो इंडिया में थे वो चाइना ट्रेड से ही पैसा कमा रहे थे, कुछ और तरीका भी था पैसा कमाने का, कैपिटल लाने का, तो वो तरीका यहाँ पे बताया गया है। Capital also capital was accumulated through other trade networks, दूसरे कंट्री से भी ट्रेड करके कैपिटल यानी पैसा आता था। कुछ मर्चेंट ऐसे थे जो मद्रास से ट्रेड करते थे बर्मा, आज के टाइम पे जो म्यांमार कंट्री है उससे ट्रेड करते थे, और दूसरे जो मर्चेंट है वो मिडल ईस्ट और ईस्ट अफ्रीका के कंट्री से ट्रेड करके पैसा कमाए और फिर इन्होंने इंडस्ट्री सेटअप किया, ठीक है। फिर कुछ, फिर कुछ ऐसे भी इंडियन मर्चेंट थे जो ट्रेड में, मतलब एक्सटर्नल ट्रेड में डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं थे। ये लोग कहाँ से पैसा कमाए थे? तो ये लोग इंडिया के अंदर ही ऑपरेट करते थे, they operated with in India. ये लोग गुड्स को कैरी करते थे एक प्लेस से दूसरे प्लेस में, मनी सप्लाई करते थे, फंड ट्रांसफ़र करते थे बिटवीन सिटीज़ और ट्रेडर्स को फाइनेंस करते थे। ये सब काम करके कुछ लोगों ने पैसा कमा लिया और जब इनको अपॉर्चुनिटी मिला तो इन्होंने इंडस्ट्रीज़ में इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर दिया और कई सारे फैक्ट्री सेटअप किए, समझे कि नहीं। तो हमने यहाँ पे तीन सोर्स देखा जहाँ से पैसा आता था। एक हो गया चाइना ट्रेड, दूसरा हो गया अदर ट्रेड नेटवर्क जैसे कि बर्मा से और मिडल ईस्ट, ईस्ट अफ्रीका से ट्रेड करके, और दूसरा हो गया कंट्री के अंदर ही ऑपरेट करके। ये तीन तरीके से पैसा आता था और अलग-अलग फैक्ट्री सेटअप किया गया, समझे। तो अभी तक हमें दो क्वेश्चन का आंसर मिल चुका है इस टॉपिक में। हु सेटअप इंडस्ट्रीज, तो अलग-अलग टाइप के लोगों का नाम देखा हमने, कैपिटल कहाँ से आता था वो हमने देख लिया। अब आगे हम ये स्टडी करेंगे, ठीक है, कि workers कहाँ से आते थे। लेकिन उससे पहले दो पॉइंट यहाँ पे और है, उसको देख लेते हैं पहले। ये देखिए, अगला सब टॉपिक यहाँ पे वही दिया हुआ है कि where did the workers come from, इसको देखेंगे, उससे पहले ऊपर का कुछ स्टडी कर लेते हैं।
लेकिन वक्त के साथ साथ ये तो कब का बात बताया जा रहा है, लेट एटीन सेंचुरी का। जैसे जैसे वक्त बीता वैसे वैसे जो कॉलोनियल कंट्रोल था, ब्रिटिश का कंट्रोल इंडियन ट्रेड पे, वो टाइट होते गया और इसके कारण जो इंडियन मर्चेंट थे उनका फंक्शन का स्कोप काफ़ी लिमिटेड हो गया, ठीक है। इस इंडियन मर्चेंट और इंडस्ट्रियलिस्ट को आ, मतलब बार कर दिया गया, मतलब रोक दिया गया यूरोप में किसी भी टाइप का मैन्युफैक्चर्ड गुड बेचने से। बोला गया कि इंडियन मर्चेंट को कि आप सिर्फ रॉ मटेरियल्स और फूड ग्रेन्स ही सप्लाई करें ब्रिटिश को, जो ब्रिटिश को चाहिए, कॉटन, ओपियम, वीट, इंडिगो, आप यही सब चीज़ सप्लाई कीजिए, मैन्युफैक्चर्ड गुड आप यूरोप में नहीं भेजेंगे। ऐसा करके कंडीशन लगा दिया गया ब्रिटिशर्स के द्वारा इंडियन मर्चेंट पे, समझे। तो धीरे धीरे इनका शिपिंग बिजनेस भी ख़त्म हो गया इस इंडियन मर्चेंट का, समझे उस समय में। चलिए फिर एक और वहाँ पे सीन क्रिएट हो रहा था कि till the first world war, पहले वर्ल्ड वॉर तक कुछ यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज थी जो लोग जो क्या करते थे, इंडियन इंडस्ट्रीज़ को कंट्रोल करके रखे हुए थे। यहाँ पे तीन बड़े यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज का नाम दिया हुआ है। पहला है बर्ड हाइलर्स एंड को, दूसरा है एंड्रयू यूल और तीसरा है जार्डिन स्किनर एंड को, ठीक है। ये एजेंसीज का काम क्या था, ये लोग कैपिटल मोबिलाइज करते थे, मतलब पैसा इकट्ठा करते थे, फिर जॉइंट स्टॉक कंपनी सेटअप करते थे और उसको मैनेज करते थे। ज़्यादातर केसेस में यही होता था कि जो इंडियन फाइनेंसर्स थे वही लोग पैसा प्रोवाइड करते थे और ये जो यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज है वो क्या करते थे, ये सारा इन्वेस्टमेंट और बिजनेस डिसीजन है वो ये यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज लेते थे, समझे। इस तरीके से काम होता था उस समय में। तो ये छोटा सा दो पॉइंट था, आप ये ध्यान में रखेंगे, जितना अंडरलाइन किया है वैसे आप भी अंडरलाइन कर लीजिए। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट सब टॉपिक पे कि workers कहाँ से आते थे। देखिए Factories बनते जा रहे थे, उनमें workers का डिमांड भी बढ़ते जा रहा था, workers चाहिए होगा Factories में। यहाँ पे कुछ डेटा दिया हुआ है कि 1901 में इतना workers थे इंडियन Factories में और यही 1946 आते आते ये नंबर्स इंक्रीज होकर इतना हो गया। तो ये सब आपको याद नहीं रखना है, बस समझना है कि इतना workers आ कहाँ से रहा था। तो उसका जवाब अब हमें मिलेगा। देखिए ज़्यादातर इंडस्ट्रियल रीजन्स में जो workers थे आसपास के डिस्ट्रिक्ट से ही आ रहे थे। जो पीजेंट और आर्टिजन्स थे, जब उनके पास विलेज में कोई काम नहीं होता था तब ये लोग इंडस्ट्रियल सेंटर्स आते थे काम की खोज में, ठीक है। फॉर एग्जांपल जो बॉम्बे कॉटन बॉम्बे में जो कॉटन इंडस्ट्रीज़ है नाइनटीन नाइनटी, नाइनटीन इलेवन में, वहाँ पे जो नेबरिंग एक डिस्ट्रिक्ट है रत्नागिरी, यहाँ के workers आते थे काम करने के लिए इस बॉम्बे कॉटन इंडस्ट्रीज़ में, ठीक है। उसी तरीके से कानपुर में जो मिल्स थे, तो इस मिल्स में कहाँ से वर्कर आते थे, तो उसी कानपुर डिस्ट्रिक्ट का जो विलेजेस है, इस विलेजेस से workers निकल के इसमें आते थे, समझे। तो उस समय एक ऐसा सिस्टम बन गया था कि जो मिल workers थे वो विलेज और सिटी में मूव करते रहते थे। जब विलेज में हार्वेस्ट हो, फेस्टिवल हो, तब विलेज में रहते थे ये workers लोग, और जैसे ही हार्वेस्ट फेस्टिवल ख़त्म, जब कोई काम नहीं होता था विलेज में, तो ये लोग सिटी में मूव कर जाते थे इंडस्ट्रीज़ और मिल्स में काम करने के लिए, समझे।
फिर आगे लिखा हुआ है कि जैसे जैसे वक्त बीता तो जैसे ही कोई एम्प्लॉयमेंट का न्यूज़ इस आता था तो workers ग्रेट डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए भी रेडी हो जाते थे in search in hope of work. ठीक है, एक यहाँ पे एग्जांपल दिया गया है कि लोग तो लोग जो थे उस समय में यूनाइटेड प्रोविंसेस, मतलब आज का जो प्रेजेंट है उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड वाला जो जगह है, वहाँ से लोग ट्रैवल करते थे बॉम्बे तक मिल्स में काम करने के लिए और कलकत्ता तक जूट मिल्स में काम करने के लिए। तो आप देख ही सकते हैं कि उस समय में ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी उतना अवेलेबल नहीं था, तभी भी लोग इतना दूर दूर ट्रैवल करते थे जॉब पाने के लिए। समझे कि नहीं? चलिए आगे देखते हैं। लेकिन उस समय में भी जॉब पाना एक काफ़ी मुश्किल काम होता था। भले ही मिल्स का नंबर बढ़ते जा रहा है, factory बनते जा रहे हैं, workers का डिमांड भी बढ़ रहा है, लेकिन तभी भी पॉपुलेशन भी उसी स्पीड से बढ़ रहा था। ठीक है, कितना भी मिल्स बने, हमेशा जो workers का नंबर था वो हमेशा ज़्यादा था जॉब्स के नंबर से। ठीक है, तो इसीलिए मिल्स में जॉब पाना उतना ईजी नहीं था, रेस्ट्रिक्टेड था काफ़ी। तो इंडस्ट्रियलिस्ट लोग क्या किए थे, ये लोग एक जॉबर को एम्प्लॉय करके रखे हुए थे। Very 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 important term. Jobber का काम होता था कि ये न्यू रिक्रूट्स को लाना। ठीक है, किसी भी इंडस्ट्री में या फिर मिल में कौन काम करेगा, तो वो इंसान को पढ़ के लाने का काम किसका था, जॉबर का था। जॉबर यूजुअली क्या होता था, एक ओल्ड और ट्रस्टेड वर्कर होता था। उसका काम था कि he got people from his villages, अपने विलेज से लोगों को लाता था, उनको जॉब दिलवाता था और उसको सिटी में सेटल होने में हेल्प करता था। और साथ ही साथ अगर कोई क्राइसिस आ गया, कोई पैसा का कमी आ गया किसी वर्कर को, तो ये जॉबर उनको मनी प्रोवाइड करता था। समझे? बहुत इंपॉर्टेंट, ये फेमस क्वेश्चन बनता है, अभी बताएंगे, पहले पढ़ लेते हैं। तो इसीलिए जॉबर जो था धीरे धीरे कैसा एक ऐसा पर्सन बनने लगा जिसके पास कुछ अथॉरिटी था और पावर था। ठीक है, और इसी का फ़ायदा उठा के ये जॉबर लास्ट में कुछ गंदा काम भी कर देते थे, जैसे कि ये लोग मनी और गिफ्ट डिमांड करते थे workers से, और धीरे धीरे workers के लाइफ को काफ़ी कंट्रोल करने लग गए ये जॉबर्स। एक यहाँ पे जॉबर का पिक्चर दिया हुआ है, आप इसका इसमें देख सकते हैं। इसका खड़ा होने का स्टाइल से आप समझ सकते हैं कि कितना इसका में क्या है, अथॉरिटी है। समझेगी नहीं? तो the number of factory workers increased over time, however as you will see there they were a small proportion of the total industrial workforce. Factories में काम करने वाले workers का नंबर तो बढ़ रहा था, लेकिन अगर पूरा industrial वर्कफोर्स का अगर बात करें, मतलब factory में कम, जैसे कि देखिए अगर सौ लोग हैं जो इंडस्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं, तो उसमें से बहुत कम परसेंटेज ही ऐसे थे जो factory में काम करते थे। अभी भी ज़्यादातर लोग अपने घरों में या फिर जो भी छोटे मोटे कारखाने उसमें काम कर रहे थे। समझे? चलिए, इतना ही चीज़ आपको यहाँ से प्रिपेयर करना था। अब देख लेते हैं क्वेश्चंस कैसा कैसा आएगा इस टॉपिक से।
एक क्वेश्चन तो आपको बता दिए कि इसके ऊपर आएगा, फेमस क्वेश्चन बनता है फिल इन द ब्लैंक में, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपसे इस तरीके से पूछेंगे, आपसे बोलेंगे कि describe the contributions of the early industrialist of India in shaping the industrial development of India. जो अर्ली इंडस्ट्रियलिस्ट थे उनका कंट्रीब्यूशन बताइए। तो आपको ये सारा बात यहाँ से लिखना स्टार्ट करना है, ठीक है। यहाँ से लेके ये सारा जो भी हम अंडरलाइन किए हैं ये पूरा यहाँ तक आप लिखेंगे, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि पैसा कहाँ से आता था, तो ये सारा बात उसका आंसर भी यही सब जाएगा, ठीक है। चलिए फिर एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा जॉबर के ऊपर। आपसे पूछेंगे कि who were the jobbers और explain their main function. Jobber कौन थे, उनका फंक्शन बताइए। तो जॉबर क्या था, एक पेड वर्कर था इंडस्ट्रियलिस्ट का, और they were the old and trusted workers, ये दो बात लिखेंगे। और फंक्शन में आप लिख देंगे ये, यहाँ से यहाँ तक आप एक पॉइंट बना देंगे कि वो लोगों को लाता था विलेज से, उनको जॉब दिलवाता था और सिटी में सेटल करवाता था। और दूसरा फंक्शन आप ये लिख देंगे कि उनको क्राइसिस के टाइम में भी हेल्प करता था, ठीक है। ऐसे दो पॉइंट करके लिख देंगे, समझे। यही तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट यहाँ से बनता है, बाकी हम जितना अंडरलाइन किए हैं वो भी सब आप ध्यान में रखेंगे, काफ़ी होगा यहाँ से, ठीक है। चलिए इतना ही था इस टॉपिक में, आ जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। आइए अब स्टार्ट करते हैं फिफ्थ टॉपिक। इसका नाम है the peculiarities of industrial growth. Peculiarity शब्द का मतलब होता है कुछ अनयूजुअल या फिर स्ट्रेंज कैरेक्टरिस्टिक्स। इंडिया में जो industrial growth हो रहा था लेट नाइनटीन सेंचुरी और अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में, उसका कुछ अजीब सा फीचर्स था। वो कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या था वो हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज पे। इसका बारे में थोड़ा सा जिक्र हमने लास्ट, अ, पिछले टॉपिक में भी किया था। तीन, अ, मेजर यूरोपियन मैनेजिंग कंपनीज का नाम हमने देखा था, ठीक है। हमने पढ़ा था कि ये जो एजेंसीज है ये इंडिया में इंडस्ट्रियल प्रोडक्शंस को काफ़ी कंट्रोल करके रखी हुई थी, लेकिन ये जो एजेंसीज थे ना ये कुछ ही प्रोडक्ट्स में इंटरेस्ट था इनका। ये लोग क्या किए थे, टी और कॉफ़ी प्लांटेशन इस्टेब्लिश किए थे, कॉलोनियल गवर्नमेंट से लैंड लिए थे काफ़ी चीप रेट में, ठीक है। और ये लोग इन्वेस्टमेंट किए थे माइनिंग में, इंडिगो में, जूट में, ठीक है। और ज़्यादातर जो ये सब प्रोडक्ट्स थे ये लोग एक्सपोर्ट के लिए ये लोग यूज़ करते थे, ठीक है, ना कि इंडिया में सेल के लिए, समझे। तो ये सब कुछ बात आप याद रखेंगे यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज के बारे में, पहला पॉइंट। अब बात करते हैं कि देखिए उस समय में कॉलोनियल कंट्रोल काफ़ी टाइट होते जा रहा था, तो इस सिचुएशन में भी जो इंडियन बिजनेसमैन थे, मर्चेंट थे, जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, वो इस सिचुएशन, सिचुएशन में भी क्या किए, सर्वाइव किए। कैसे सर्वाइव किए, क्या-क्या फैक्टर इनको हेल्प किया, वो देखेंगे हम, ठीक है। देखिए, When Indian businessman began setting up industries in the late nineteen century, तो ये लोग क्या कर रहे थे, अवॉइड किए compete करना Manchester गुड के साथ इंडियन मार्केट में। जो, अ, ब्रिटेन से गुड, अ, सामान बन के आ रहा था उससे कंपटीशन ये लोग अवॉइड किए Manchester गुड से, ठीक है। देखिए, अब ब्रिटेन, ब्रिटिश, ब्रिटेन से जो इंपोर्ट हो रहा था इंडिया में, उसमें यार्न नहीं था। यार्न मतलब थ्रेड, जो धागा है वो ब्रिटेन से बन के नहीं आ रहा था। इसलिए जो पहले के जो कॉटन मिल्स थे इंडिया में, वो लोग क्या किए, ये कोर्स कॉटन यार्न बनाना शुरू कर दिए रादर देन फैब्रिक। ये लोग कपड़ा नहीं बना के ये मिल्स क्या करते थे, कॉटन यार्न बनाते थे, थ्रेड बनाते थे। समझे कि नहीं? क्यों? क्योंकि इसका रीज़न यही है, ये जो कॉटन मिल्स या फिर जो इंडियन बिजनेसमैन थे, ये लोग चाह रहे थे कि जितना हो सके उतना हम Manchester गुड्स से कंपटीशन को अवॉइड करें, ठीक है। तो वो सामान जो यहाँ से बन के नहीं आता था, वो सामान ये इंडिया में बनता, बनाया जाता था उस समय में, ठीक है। तो उस समय में ब्रिटेन से फैब्रिक कपड़ा बन के आता था, तो ये लोग कपड़ा नहीं बनाए, ये लोग क्या बनाना शुरू कर दिए, धागा बनाना शुरू कर दिए, यार्न, ठीक है। और जो कुछ यार्न थोड़ा मोड़ा ब्रिटेन से आता भी था तो वो काफ़ी सुपीरियर वैरायटी का होता था, ठीक है। और देखिए, हमें पता है कि जो इंडियन कॉटन मिल्स थे वो लोग क्या बनाने लग गए, कॉटन यार्न बनाने लग गए, ठीक है। ये यार्न ये लोग कैसे बेचते थे, तो ये यार्न ये लोग हैंडलूम वीवर जो हाथ से कपड़ा बुनते थे उनको सप्लाई करके इस प्रोडक्ट को यूज़ करवाते थे, या फिर कुछ प्रोडक्ट को वो चाइना में एक्सपोर्ट कर देते थे। तो ये दो तरीका से इंडियन कॉटन मिल में जो सामान बनता था वो यूज़ होता था। समझे कि नहीं समझे ये बात? चलिए, ये हो गया पहला पॉइंट जिससे कि इंडियन इंडस्ट्री सर्वाइव की है कॉलोनियल कंट्रोल को, ठीक है। अब आ जाइए दूसरे पॉइंट पे। By the first decade of the twentieth century, 1900 से लेके 1910 तक, पहला डिकेड, पहला जो 10 साल का पीरियड था ट्वेंटियथ सेंचुरी का, उसमें कुछ चेंजेस हुआ जिससे कि Industrialisation पैटर्न काफ़ी इफेक्ट हुआ, जिसमें से एक था स्वदेशी मूवमेंट इस समय में स्टार्ट हुआ था। 1905 में जब बंगाल का पार्टीशन किया गया तो स्वदेशी मूवमेंट में काफ़ी जोर दिया गया। इसमें जो नेशनलिस्ट लोग थे वो लोग लोगों को मोबिलाइज़ किए कि वो क्या करें, फॉरेन गुड्स को बॉयकॉट करें, मतलब उसको यूज़ नहीं करें और इंडिया में बना हुआ सामान को यूज़ करें, ठीक है। जितने भी इंडस्ट्रियल ग्रुप्स थे वो सब एक साथ आए ताकि अपने कलेक्टिव इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर पाए। गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर, प्रेशर क्रिएट किए ताकि वो लोग क्या किए करें, टैरिफ प्रोटेक्शन को इंक्रीज़ करें। मतलब ये इंडिया है, इंडिया में अगर कहीं बाहर से कोई सामान आ रहा है तो इस पर ज़्यादा टैक्स लगाए, जिसको टैरिफ बोलते हैं, ठीक है। इससे क्या हुआ कि बाहर का सामान इंडिया में काफ़ी महंगा हो जाएगा, लोग ये सामान को नहीं खरीदेंगे और इंडिया का जो मिल या फिर Factory में जो सामान बन रहा है लोग उसको खरीदेंगे, ठीक है। तो ये इंडस्ट्रियल ग्रुप्स ने प्रेशराइज किया गवर्नमेंट को टैरिफ प्रोटेक्शन इंक्रीज़ करने के लिए और भी कई सारा कंसेशंस लिया उन्होंने, ठीक है, कॉलोनियल गवर्नमेंट से। फिर आगे देखिए, from 1906 the export of Indian yarn to China decline. अब 1906 में एक अलग चीज़ हुआ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
हमने ऊपर में देखा अभी कि जो इंडियन कॉटन मिल्स में जो यार्न बनते थे वो यार्न क्या किया जाता था, चाइना में एक्सपोर्ट किया जाता था, ठीक है। तो 1906 में क्या हुआ कि जो इंडियन यार्न जो चाइना में एक्सपोर्ट होता था वो डिक्लाइन कर गया। इसका रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि इस समय में चाइनीज़ और जापानीज़ मिल्स भी सेटअप हो रहे थे, तो इन इनका बना हुआ सामान ही चाइनीज़ मार्केट में बिक रहा था, ठीक है। तो इसलिए इंडिया का बना हुआ सामान चाइनीज चाइना में जाना थोड़ा कम हो गया क्योंकि बिकता नहीं था उतना। तो इसके ऊपर एक क्वेश्चन बन जाता है, आपसे एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लेंगे कि give reason why the export of Indian yarn to China declined in 1906, reason बताइए उसका। तो रीज़न आपको ये लिखना पड़ेगा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, कि produce from Chinese and Japanese mills flooded the Chinese market. चलिए आगे बढ़ते हैं। So industrialist in India began shifting from yarn to cloth production. तो जैसे ही इंडियन यार्न चाइना में बिकना बंद हो गया तो इंडिया के जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो यार्न प्रोड्यूस करना बंद कर दिए, वो अब क्या प्रोड्यूस करने लग गए, फैब्रिक यानी क्लोथ प्रोड्यूस करने लग गए। Cotton piece goods production India में डबल हो गया इस 12 साल के पीरियड में, समझे। फिर एक अगला फैक्टर आता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। इसका टाइम क्या था, 1914 से लेकर 1918 तक चला था ये। इस समय में भी industrial growth काफ़ी चेंज हुआ, ठीक है। War created dramatically new situation. इस समय हुआ क्या था देखिए, इस समय में जो ब्रिटिश के जो मिल्स थे वो काफ़ी बिजी हो गए वॉर प्रोडक्शन करने में, ठीक है। वॉर प्रोडक्शन में जो आर्मी का नीड्स था उसको पूरा कर रहे थे। Manchester इंपोर्ट्स जो इंडिया में आ रहा था वो भी कम हो गया क्योंकि ये जितना भी सामान बना रहे थे वो ब्रिटिश ब्रिटेन में ही यूज़ हो जा रहे थे। तो सडनली यहाँ पे जो इंडियन मिल्स थे उनको एक अपॉर्चुनिटी मिल गया कि वो अपना होम मार्केट में सप्लाई करे। मतलब ये इंडियन मार्केट है, पहले यहाँ पे तो यूरोप से बन के सामान, ब्रिटेन में बन के सामान यहाँ पे बिकता था, Manchester गुड्स सब बिकते थे, लेकिन अब ये लोग अपने ही वॉर में बिजी हो गए हैं, आर्मी को सप्लाई कर रहे हैं वो सब सामान, तो यहाँ पे इंपोर्ट कम गया। तो यहाँ के जो इंडस्ट्रीज़ है, इंडियन मिल्स जो है, वो अब यहाँ के मार्केट को, होम मार्केट को सप्लाई कर रहे हैं, समझे। फिर अगला पॉइंट है कि एज द वॉर प्रोलॉन्ग, जैसे जैसे वॉर चलता गया, इंडियन Factories को वर कॉल्ड अपन, मतलब इनको बोला गया कि ये लोग war supply war needs, war में जो रोज चीज़ का ज़रूरत है उस चीज़ को भी सप्लाई करें इंडियन Factories. क्या क्या चीज़ का ज़रूरत पड़ता है वॉर में, देखिए, जूट बैग्स हो गया, फिर आर्मी यूनिफॉर्म के लिए क्लोथ हो गया, टेंट हो गया, लेदर बूट्स हो गया, horse and mule saddles. Mule क्या होता है, डोंकी और हॉर्स का एक हाइब्रिड होता है जिसको म्यूल कहते हैं। इसमें जो सीट होता है, सैडल, ठीक है, वो चीज़, और होस्ट ऑफ अदर आइटम्स, ये सब चीज़ बनाने के लिए बोला गया इंडियन Factories को। तो यहाँ पे भी इनको बूस्ट मिला, समझे।
तो इस ऐसे ही करके क्या हुआ, न्यू फैक्ट्रीज वर सेटअप, नए नए फैक्ट्री सेटअप किए गए और जो पुराने फैक्ट्रीज थे वो मल्टीपल शिफ्ट में काम कर रहे थे, कई सारे workers को हायर किया गया और सबको लंबे समय तक काम करना पड़ रहा था। तो over the years industrial, industry over the war years, जब तक वॉर चला फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, तब तक इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन काफ़ी बूम हुआ, इंक्रीज हो गया, समझे। और एक बार जब वॉर ख़त्म हुआ तब वापस जो ये Manchester था वो अपना पुराना वाला जो इमेज था, ओल्ड पोजीशन, वो रिकैप्चर नहीं कर पाया इंडियन मार्केट में, समझे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर बहुत फेमस क्वेश्चन बनता है, ये टॉपिक आपको मस्ट प्रिपेयर करके जाना है। आपसे पूछेंगे कि why did industrial production in India increase during the first world war, क्यों बढ़ गया फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम में? तो एक, दो, तीन, चार और लास्ट में Manchester वाला पॉइंट, ये पाँच, ये सॉरी ये पाँच, ये पाँच पॉइंट देके आप इस आंसर को समझा देंगे, समझे। पॉइंट पाँच पॉइंट में लिख देंगे। इसी क्वेश्चन को ये लोग अलग वे में भी फ्रेम कर सकते हैं। आपसे पूछेंगे कि why could Manchester never recapture its old position in the Indian market after the first world war, explain. ये Manchester क्यों वापस अपना वो पुराना इमेज कैप्चर नहीं कर पाया? तो इसके लिए भी यही सेम आंसर जाएगा, यही पाँच पॉइंट को वापस आपको फिर से लिख देना है इसमें, ठीक है। चलिए, तो वॉर ख़त्म हो गया तो क्या हुआ देखिए, द इकोनॉमी ऑफ ब्रिटेन, ये क्या हुआ, मॉडर्नाइज नहीं, उतना नहीं हो पाया, कम्पीट नहीं कर पाया यूएस, अमेरिका, जर्मनी, जापान के इकोनॉमी के साथ, ठीक है। तो इसका इकोनॉमी काफ़ी ठप पड़ गया। कॉटन प्रोडक्शन कोलैप्स हो गया ब्रिटेन का, और ब्रिटेन जो पहले कॉटन को कॉटन क्लोथ एक्सपोर्ट किया करता था वो भी काफ़ी रिड्यूस हो गया। और जहाँ तक बात करें colonies का, गुलाम देशों का, तो यहाँ के जो लोकल इंडस्ट्रियलिस्ट थे ये लोग काफ़ी अपना पोजीशन को कंसोलिडेट स्ट्रॉन्ग किए और होम मार्केट को काफ़ी अच्छे तरीके से कैप्चर किए, फॉरेन मैन्युफैक्चरर्स को सब्सटीट्यूट कर दिए डोमेस्टिक मैन्युफैक्चर से, समझे। तो इतना सारा पॉइंट आपको यहाँ से तैयार करना है। अब इसी में एक छोटा सा दूसरा सब टॉपिक है, वो है small scale industries predominate. ये क्या है चलिए पढ़ के देखते हैं। हम देख रहे थे कि वॉर के समय और वॉर के बाद भी फैक्ट्री इंडस्ट्रीज़ काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे थे, लेकिन जहाँ तक बात करें इंडस्ट्रीज़ भी तो बहुत टाइप के होते हैं, एक होते हैं लार्ज इंडस्ट्रीज़ और एक होते हैं small scale industries. तो बात करें अगर लार्ज इंडस्ट्रीज़ का तो इनका नंबर काफ़ी कम था। ज़्यादातर जो लार्ज इंडस्ट्रीज़ थे वो मेनली बंगाल और बॉम्बे में ही लोकेटेड थे और बाकी पूरे कंट्रीज़ में स्मॉल स्केल प्रोडक्शन ही ज़्यादा चल रहा था, यही ज़्यादा डोमिनेट कर रहे थे। बात करें वर्कफोर्स का, लेबर वर्कफोर्स का, तो ये भी ज़्यादा स्मॉल स्केल प्रोडक्शन में ही इन्वॉल्व थे, ठीक है। लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ में बहुत कम वर्कर काम करते थे। चलिए, इनफैक्ट कुछ ऐसे केसेस भी थे जहाँ पे handicraft production actually expanded in the twentieth century. हाथ से जहाँ पे प्रोडक्शन होता था, ठीक है, वो एक्सपेंड किया ट्वेंटियथ सेंचुरी में। खासकर से हम हैंडलूम सेक्टर का अगर बात करें, जहाँ पे हाथ से बुन के कपड़ा बनाया जाता था, यहाँ पे प्रोडक्शन इंक्रीज़ कर गया। अब ये सब चीज़ कैसे हुआ उसका रीज़न अब हम समझेंगे। देखिए, तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ का ग्रो करने का पीछे एक रीज़न है टेक्नोलॉजिकल चेंजेस। हैंडीक्राफ्ट पीपल जो थे, जो हाथ से काम करके कोई चीज़ को प्रोड्यूस करते थे, इन लोगों ने नए टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट किया। इससे इनका प्रोडक्शन काफ़ी इंप्रूव हो गया और बिना खर्चा बढ़ाए, खर्चा भी ज़्यादा नहीं बढ़ा, ठीक है। By the second decade of twentieth century हम देखते हैं कि weavers ऐसे लूम्स का इस्तेमाल कर रहे थे जिसमें फ्लाई शटल लगा हुआ है। फ्लाई शटल क्या होता है? ये एक टाइप का मैकेनिकल डिवाइस है जो वीविंग, कपड़ा बुनने में यूज़ किया जाता है। इतना ज़्यादा टेक्निकल एस्पेक्ट में नहीं जाएंगे, सिर्फ आप इतना समझ के रखिए कि ये फ्लाई शटल से जो weavers थे वो लार्ज लूम्स पे काम कर पा रहे थे और इससे जो चौड़े चौड़े कपड़े हैं वो ये बुन पा रहे थे, ठीक है। तो अब ऐसे लूम्स यूज़ किए जा रहे थे जिसमें क्या लगा हो, फ्लाई शटल लगा हो। तो इससे प्रोडक्टिविटी पर वर्कर बढ़ गया काफ़ी, प्रोडक्शन का स्पीड भी बढ़ गया और लेबर डिमांड भी कम हो गया। तो ये एक रीज़न था जिससे कि हैंडीक्राफ्ट यानी small scale industries, handloom industry काफ़ी ग्रो किया, ठीक है, टेक्नोलॉजिकल चेंज का वजह से। इसके अलावा और भी कई सारे छोटे-छोटे इनोवेशंस थे जिससे कि weavers को काफ़ी हेल्प मिला प्रोडक्टिविटी बढ़ाने में और मिल सेक्टर से कम्पीट करने में, समझे। चलिए फिर अगला पॉइंट है weavers के बारे में। जहाँ तक बात करें weavers का, तो weavers दो कैटेगरी के पाए जाते थे उस समय में। एक ऐसे weavers थे जो काफ़ी कोर्स खुरदुरा कपड़ा, अ, बुनते थे और एक ऐसे कुछ ऐसे ग्रुप ऑफ weavers थे जो काफ़ी अच्छे क्वालिटी के कपड़े बुनते थे, ठीक है। अब दोनों का कुछ फीचर्स है। ये ग्रीन से हाईलाइट है तो ग्रीन से वाला इसका पॉइंट है, ये ब्लू से हाईलाइट है मतलब ये ब्लू वाला पॉइंट इसके, इसके लिए है, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं कोर्स क्लोथ, अ, वीव करने वाले weavers के बारे में। देखिए ये जो कोर्स क्लोथ था ये पुअर लोग खरीदते थे, जाहिर सा बात है, और इसका जो डिमांड था वो काफ़ी फ्लक्चुएट होता था। कभी डिमांड ज़्यादा होता था, कभी डिमांड कम होता था। अब कैसे देखिए, जब कभी हार्वेस्ट काफ़ी बैड हुआ या फिर कभी अगर फेमाइन आ गया तो ये रूरल पुअर के पास तो खाने के लिए पैसा नहीं होता था, ये लोग कहाँ से कपड़ा खरीदेंगे, इसीलिए इनका डिमांड कभी बढ़ता था कभी घटता था। हार्वेस्ट अगर अच्छा हुआ तो डिमांड बढ़ जाएगा, हार्वेस्ट कम हुआ तो डिमांड कम, कम जाएगा, ठीक है। और वहीं अगर बात करें फाइन वैरायटी के क्लोथ्स का, तो इसका डिमांड जो था वो काफ़ी स्टेबल था। जो पैसे वाले लोग थे वो कितना भी बुरा सिचुएशन हो जाए कंट्री में, वो पैसे वाले लोग ये अच्छे वैरायटी के कपड़े खरीदते रहते थे, ठीक है। भले ही वो गरीब लोग भूख से मर जाए, फेमाइन आ जाए, जो भी आ जाए, बैड हार्वेस्ट हो, ऐसा इम्पैक्ट कुछ रिच पे देखने को नहीं मिलता था। ये रिच लोग ये कपड़े खरीदते थे, मतलब इनका डिमांड काफ़ी स्टेबल था, समझे। चलिए इसको कुछ एग्जाम्पल से भी यहाँ पे समझाया गया है। बोला गया कि अगर फेमाइंस आ गया तो फेमाइन से बनारसी या फिर बलूचारी साड़ीज़ का सेल पे का डिमांड पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता था, ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी अच्छे क्वालिटी के कपड़े थे, फाइन वैरायटी थे, तो ये रिच लोग कंज्यूम करते थे, ये इसका डिमांड स्टेबल था, ठीक है। और हमने ये भी देखा जो मिल्स में जो कपड़े बनते हैं वो इस क्वालिटी के कपड़े तो नहीं बना सकते हैं, ठीक है। साड़ीज़ विथ वुवन बॉर्डर्स या फिर फेमस लुंगी, हैंकरचीफ ऑफ मद्रास, इसको मिल प्रोडक्शन इजीली रिप्लेस नहीं कर पा रहा था। ये सब अभी भी हैंडलूम से ही प्रोड्यूस होते थे, ठीक है। चलिए तो ये सब हम अभी क्या पढ़ रहे हैं, कुछ कुछ फीचर्स पढ़ रहे हैं, peculiarities पढ़ रहे हैं industrial growth का इंडिया में, ठीक है। फिर अगला चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है कि weavers and other craft person who continue to expand production through the twentieth century did not necessarily prosper. ये जो weavers है और जो बाकी क्राफ्ट पर्सन थे, ये लोग अपना प्रोडक्शन तो इंक्रीज कर रहे थे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये लोग, इनका कंडीशन भी इंप्रूव हो रहा था, ये लोग प्रॉस्पर नहीं कर पा रहे थे। ये काफ़ी, इनका लाइफ काफ़ी हार्ड था उस समय में, लंबे समय तक काम करते थे। घर का पूरा सदस्य, वुमेन से लेकर बच्चा से लेकर सब अलग अलग स्टेजेस ऑफ प्रोडक्शन प्रोसेस में इन्वॉल्व थे, ठीक है। जो पहले का इनका जो समय था, पास्ट टाइम, वो समय वापस इनका लौट के नहीं आ पाया, ठीक है। Their life and labour was integral to the process of industrialisation. Industrialisation पे पूरा डिपेंडेंट थे ये लोग, ठीक है। ये कुछ पॉइंट यहाँ पे लिखा है। इतना ही था इस टॉपिक में। आप इस मैप में भी देख सकते हैं कि जो लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ थे वो मेनली बंगाल और बॉम्बे में ही पाए जाते थे, बाकी ये सब में भी छोटा छोटा इंडस्ट्रीज़ थे। मेजोरिटी इंडिया में स्मॉल स्केल प्रोडक्शन ही डोमिनेट कर रहा था, ठीक है। चलिए इसके ऊपर एक क्वेश्चन बनता है, इस पूरे टॉपिक से एक क्वेश्चन बनेगा ऐसे बड़े रूप में कि small scale production continue to predominate in India, ये स्टेटमेंट देंगे और पूछेंगे वाई, क्यों प्रीडोमिनेट कर रहा था। तो आपको ये सब पॉइंट लिखना पड़ेगा, यहाँ से लिखना पड़ेगा। आप पहले ये लिखेंगे, ठीक है, ये क्यों हुआ वो बताएंगे, फिर उसके बाद ये पॉइंट लिखेंगे और ये सब पॉइंट लिख के समझा देंगे, समझे। चलिए चलिए अब आ जाते हैं आखिरी टॉपिक पे इस चैप्टर का। आखिरी टॉपिक है Market for goods. जो भी सामान बन रहा है, भले ही वो उसको ब्रिटिशर्स बनाते हो या फिर इंडियंस बनाते हो, उस सामान का मार्केटिंग कैसे किया जाता था, मतलब कैसे वो सामान को लोगों तक पहुंचाया जाए और कैसे लोगों को मनाया जाए कि लोग उस सामान को खरीदें, तो उसका मार्केटिंग कैसे होता था वो हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं इंट्रोडक्शन में क्या लिखा हुआ है। हमने अभी तक देख रखा है कि कैसे ब्रिटिश मैन्युफैक्चरर्स ने इंडियन मार्केट को टेक ओवर करने का अटैम्प्ट किया था, ठीक है। फिर हमने ये भी देखा कि कैसे जो इंडियन weavers और जो क्राफ्टमैन है, ट्रेडर्स है, इंडस्ट्रियलिस्ट है, कैसे इस कॉलोनियल कंट्रोल को रेसिस्ट किए, सर्वाइव किए इसमें, वो भी हमने देखा। हमने देखा था कि इन लोगों ने टैरिफ प्रोटेक्शन डिमांड किया, अपना स्पेस खुद क्रिएट किया और अपने मतलब try to extend the market for their produce और अपने सामान को खुद ही मार्केटिंग करवा के बेचा, ठीक है। लेकिन जब भी कोई नया सामान बनता है, भले ही वो नया सामान ब्रिटिश मैन्युफैक्चरर बना रहे हो या फिर इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट बना रहे हो, वो सामान को क्या करना पड़ेगा, लोगों तक पहुंचाना पड़ेगा। लोगों को ये विश्वास दिलाना पड़ेगा कि वो सामान वो यूज़ करे, ठीक है। They have to feel like using the product. लोगों को ये फील होना चाहिए कि वो उस सामान को यूज़ करे। तो ये फील कैसे क्रिएट किया जाता था, मतलब सामान का यानी गुड्स का मार्केटिंग कैसे किया जाता था, वो हम देखेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे पाँच छः तरीका बताया है गुड्स का मार्केटिंग करने का। सबसे पहला तरीका है एडवर्टीजमेंट।
One way in which new consumers are created is through advertisement. नया ग्राहक को अपने तरफ अट्रैक्ट करने का तरीका है एडवर्टीजमेंट। एडवर्टीजमेंट क्या करता है? प्रोडक्ट को डिजायरेबल और नेसेसरी अपीयर करवाता है, ठीक है। लोगों का माइंडसेट चेंज होता है और लोगों को मतलब ज़रूरत नहीं भी हो फिर भी एडवर्टीजमेंट देख देख के लोग सोचते हैं कि ये हमारे ज़रूरत का सामान है और लोग खरीदते हैं सामान को, ठीक है। आज हम ऐसे वर्ल्ड में रह रहे हैं जहाँ पे एडवर्टीजमेंट हर जगह हमें देखने को मिलता है। न्यूज़पेपर हो गया, magazine, hoardings, street walls, television screen, हर जगह एडवर्टीजमेंट दिखता है, ठीक है। और अगर हम History में देखें तो हम पाएंगे कि इंडस्ट्रियल एज के शुरुआत से ही एडवर्टीजमेंट एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था in expanding the market for product, ठीक है। किसी भी प्रोडक्ट का मार्केटिंग में एडवर्टीजमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इंडस्ट्रियल एज से ही। And in shaping a new consumer culture, और लोग कोई एक प्रोडक्ट को यूज़ करें मतलब उस उनका माइंडसेट भी चेंज हुआ एडवर्टीजमेंट का वजह से ही, समझे कि नहीं। तो इतना आप प्रिपेयर करेंगे। ये जो बीच का लाइन है इसको आप एज ए जनरल लाइंस बोला गया है, इसको आप ऐसे राइटिंग इंग्लिश में या फिर पैराग्राफ राइटिंग में भी यूज़ कर सकते हैं एडवर्टीजमेंट के बारे में। मेन आपको ये सब या प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। तो पहला तरीका हो गया एडवर्टीजमेंट। अब आ जाइए दूसरे तरीके पे। दूसरा तरीका है लेबल्स का यूज़ करना। जब मर्चेंट इंडस्ट्रियलिस्ट अपना कपड़ा India में सेल करना स्टार्ट किए तो वो क्या करते थे, उस कपड़े के बंडल पे लेबल्स लगाते थे। लेबल से दो फ़ायदा होता था। नंबर वन, एक तो प्लेस ऑफ मैन्युफैक्चर क्लियर होता था कि ये सामान कहाँ पे बना है, अगर इंग्लैंड में बना है या फिर Manchester में बना है तो काफ़ी हाई क्वालिटी सामान होगा, ठीक है। और दूसरा फ़ायदा ये होता है कि इससे, अ, बायर यानी लोगों को कंपनी का नाम याद हो जाता है, लोग उस कंपनी के नाम से फेमिलियर हो जाते हैं, ठीक है। ये दो फ़ायदा होता है लेबल लगाने से। फिर लेबल का एक और फ़ायदा ये भी है कि लेबल एक मार्क है क्वालिटी का। अगर कोई ख़रीदार या फिर इंसान देखता था कि कपड़े पे मेड इन Manchester लिखा हुआ है बोल्ड में, ठीक है, तो वो बायर ये श्योर हो जाता था कि ये सामान का क्वालिटी काफ़ी अच्छा होगा, बायर काफ़ी कॉन्फिडेंटली उस सामान को ख़रीदता था। तो ये इम्पैक्ट होता है लेबल्स का, समझे। ये तो हम आज भी फील करते हैं, अगर किसी भी ब्रांड का, किसी सामान पर कोई ब्रांड का लोगो लगा हुआ है तो हम उस सामान को चाहते हैं कि ख़रीद लें, ठीक है। चलिए, अगर पैसा हो तो। तो ये अभी तक हमने दो तरीका देखा जिससे कि गुड्स का मार्केटिंग होता है। सबसे पहले एडवर्टीजमेंट, दूसरा है लेबल्स। अब आते हैं तीसरे तरीके पे। तीसरा तरीका है images of gods, Indian gods and goddesses. Labels का मतलब ये नहीं था कि सिर्फ आप उसमें शब्दों में कुछ चीज़ लिख दें, लेबल्स में इमेजेस का भी यूज़ होता था और ये इमेजेस काफ़ी अच्छे तरीके से बनाए जाते थे उस पर, ठीक है। अगर हम पुराने लेबल्स को देखें तो देखिए इस पर कुछ लिखा तो हुआ ही हुआ है टेक्स्ट में, लेकिन साथ ही साथ देवी देवताओं का इमेज भी यूज़ किया हुआ है, ठीक है।
ये देवी देवताओं का इमेज यूज़ करने का मतलब ये है कि मानो ये प्रोडक्ट का एसोसिएशन है गॉड के साथ और गॉड इसको अपना डिवाइन अप्रूवल, इसको मंजूरी दे रहे हो कि ये सामान अच्छा है, लोग इसको खरीद लो, ठीक है। तो ऐसा कुछ इमेज क्रिएट होता है अगर आप भगवान का फ़ोटो यूज़ करते हैं किसी प्रोडक्ट पे तो, ठीक है। ये देखिए साबुन का पैकेट है, इस पर ये सनलाइट सोप लिखा हुआ है और यहाँ पे भगवान का इमेज यूज़ किया हुआ है, ठीक है। मानो भगवान इस सामान को मंजूरी दे रहे, दे रहे हो कि ये सामान अच्छा है, लोगों को यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो तीसरा तरीका हो गया इंडियन गॉड्स एंड गॉडेसेस का इमेज यूज़ करके गुड्स का मार्केटिंग किया जाता था, ठीक है। आ जाइए चौथे तरीके पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे है कैलेंडर्स का यूज़ करना गुड्स का मार्केटिंग के लिए, ठीक है। लेट नाइनटीन सेंचुरी आते आते तक मैन्युफैक्चरर्स क्या किए, कैलेंडर्स प्रिंट करना स्टार्ट कर दिए अपने प्रोडक्ट को पॉपुलराइज करने के लिए। जो भी उनका ब्रांड नेम था उस ब्रांड नेम को लेके एक कैलेंडर प्रिंट करते थे, ऊपर में यहाँ पे ब्रांड नेम लिखा होता था, ठीक है। कैलेंडर्स का फ़ायदा ये है कि कैलेंडर्स वो लोग भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो पढ़े लिखे नहीं है, ठीक है। ज-, जबकि न्यूज़पेपर और मैगजीन वाला जो एडवर्टीजमेंट होता है ये सिर्फ पढ़े लिखे लोग ही इस्तेमाल करते हैं, है कि नहीं। लेकिन कैलेंडर में ये प्लस पॉइंट है कि जो पीपल पढ़ नहीं सकते हैं वो भी कैलेंडर्स, कैलेंडर्स यूज़ करते हैं, ठीक है। लोग इसको टी शॉप, चाय का दुकान में, गरीब लोग अपने घर में, ऑफिसेस में, मिडिल क्लास अपार्टमेंट में, हर जगह ये कैलेंडर्स यूज़ होता है। अमीर हो या फिर गरीब हो, सब इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। और जो भी कैलेंडर्स को एक बार अपने घर में टांग लिया तो उसको डे आफ्टर डे, रोज़ रोज़ कैलेंडर देखने का ज़रूरत पड़ता था और कैलेंडर देखते वक्त वो एडवर्टीजमेंट भी देखते थे, उस ब्रांड का नाम देखते थे यहाँ पे, और धीरे धीरे इस नाम से काफ़ी फेमिलियर हो जाते थे और सोचते थे कि ये ब्रांड अच्छा है, ठीक है। तो इन दिस कैलेंडर और इस कैलेंडर में भी फिर से हम देखते हैं कि figures of gods being use to sell new product. Calendar में भी भगवान का फोटो बना दिया जाता था ताकि लोग और भी अट्रैक्ट हो उससे, समझे कि नहीं। और ये कैलेंडर वाला ट्रेंड तो आज भी देखने को मिलता है। आप समझ ही रहे हैं कि कोई भी आप किसी, किसी दुकान का अगर आप रेगुलर कस्टमर है तो वो दुकान आपको एक अप्रैल या फिर जो, जो भी बंगाली न्यू ईयर होता है तब कैलेंडर देते हैं आपको, है कि नहीं। उसमें ब्रा-, दुकान का नाम होता है। तो ये कैलेंडर से भी गुड्स का मार्केटिंग किया जाता है, समझे। चलिए, और ये कैलेंडर वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, आपसे डायरेक्ट पूछ लेंगे। आपसे पूछेंगे कि explain the role of calendars in creating new consumer for the British product. Calendars का रोल बताइए। तो यहाँ पे जितना भी सेंटेंस है उन सबको पॉइंट वाइज लिख देना है। ये एक पॉइंट, ये एक पॉइंट, फिर ये एक पॉइंट, फिर ये एक पॉइंट और ये एक पॉइंट, समझे। चलिए, तो ये हो गया चौथा। अब आ जाते हैं पांचवें तरीके पे जिससे कि गुड्स का मार्केटिंग किया जाता था। पांचवा तरीका है इम्पॉर्टेंट पर्सोनेजेस का फिगर यूज़ करके। पहले के ज़माने के जो एम्पायर थे, नवाब्स थे, इनका भी इमेज यूज़ किया जाता था एडवर्टीजमेंट करने के लिए और कैलेंडर्स में भी इनका इमेज यूज़ करते थे, ठीक है। मैसेज काफ़ी सिंपल था कि अगर आप इन रॉयल फिगर्स, इन एम्पायर और नवाब को अगर आप रेस्पेक्ट करते हैं तो आपको इस प्रोडक्ट को भी रेस्पेक्ट करना चाहिए। या फिर अगर ये एम्पायर और या फिर नवाब जब ये प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे थे तो आप भी इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं, इससे क्वालिटी पे आपको सवाल खड़ा नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा कुछ इमेज इमेज का मतलब मैसेज जाता था, समझे। चलिए ये हो गया पांचवा तरीका। और एक छठा तरीका ये है कि जब इंडियन मैन्युफैक्चरर्स अपना सामान को एडवर्टाइज़ करना स्टार्ट किए तो वो लोग भी नेशनलिस्ट मैसेज का यूज़ करते थे। नेशनलिस्ट मैसेज से ये क्लियर होता था कि अगर आप देशभक्त हैं, अगर चाहते हैं कि इंडिया का भलाई हो तो आप इस सामान को खरीदिए। तो इस तरीके से इंडियन मैन्युफैक्चरर्स अपने प्रोडक्ट को मार्केट करते थे। आप यहाँ पे एक इमेज में भी देख सकते हैं, इस इमेज को देखिए, an Indian mill cloth label है ये। इसमें लिखा है हिंदुस्तानामा बनोलो माल, मतलब हिंदुस्तान में ये माल बना हुआ है, आप इसको खरीदेंगे तो जो भारत माता है इनका बिल्डअप होगा, ठीक है। देखो देखिए यहाँ पे भारत माता कपड़े दे रही है, ये कपड़ा आप खरीदेंगे स्वदेशी देश का कप, देश में बना हुआ कपड़ा, तो देश का भलाई होगा, ठीक है। ऐसा कुछ तरीका था एडवर्टीजमेंट करने का, समझे। चलिए तो ये टॉपिक एंड हुआ। चलिए देखते हैं इसके ऊपर क्वेश्चंस कैसा कैसा आएगा। एक क्वेश्चन तो आपको बता दीजिए कैलेंडर के ऊपर, बहुत इंपॉर्टेंट है वो, ठीक है। और एक पूरे टॉपिक पे एक ब्रॉड क्वेश्चन बनेगा, आपसे पूछेंगे इस तरीके से कि what were the methods used by the British manufacturers to expand their market in India, क्या क्या मेथड्स थे। तो आपको ये पाँच छः मेथड का नाम लिख देना है, मार्क्स के मार्क्स पे डिपेंड करेगा। या फिर इसी क्वेश्चन को अलग वे में फ्रेम कर सकते हैं कि explain any five ways by which new markets and consumers were created in India by British manufacturers. वो पांच तरीका बताइए जिससे कि न्यू मार्केट और न्यू कंज्यूमर को अट्रैक्ट किया जाता था। तो यही एडवर्टीजमेंट, लेबल्स, फिर images of gods and goddesses, calendar, figure of important personages, ये पांच तरीका आप लिख देंगे, समझे। चलिए अब आ जाते हैं कंक्लूजन पे। कंक्लूजन इसका यही है लास्ट में, देखिए clearly the age of industries में बहुत मेजर टेक्नोलॉजिकल चेंजेस तो हुआ ही, क्योंकि इंडस्ट्रीज आए तो टेक्नोलॉजी चेंज का वजह से ही आया, ठीक है। इसमें Factories का नंबर इंक्रीज़ हुआ, फिर इंडस्ट्रियल लेबर जो थे वो लोग जो इंडस्ट्रीज़ में काम करते हैं उनका नंबर भी इंक्रीज़ हुआ, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ एज ऑफ इंडस्ट्रीज़ में ऐसा नहीं कि सिर्फ बड़े इंडस्ट्रीज़ ही थे, इसमें जो हैंड टेक्नोलॉजी वाले और स्मॉल स्केल जो इंडस्ट्रीज़ थे ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट रोल प्ले कर रहे थे इंडस्ट्रियल लैंडस्केप में, समझे। चलिए यही है कंक्लूजन। इसी के साथ ये जो हमारा चैप्टर है ये एंड हो गया। और ये जो एक्सरसाइज में क्वेश्चंस दिया हुआ है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे लगभग सारा क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं, एक बार हम सिर्फ ये ट्रू फॉल्स डिस्कस करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है कि at the end of nineteen century 80% of total workforce in Europe was employed in the technologically advance industrial sector. बहुत इंपॉर्टेंट, ज़रा सोच के बताइए इसका आंसर क्या होगा। अगर आपका इसका आंसर आप नहीं बता पा रहे तो हम तो रिकमेंड करेंगे कि आप बुक में वापस इस चैप्टर में वापस ढूंढें कि ये लाइन कहाँ पे है, ठीक है। इससे आपका ये रिकॉल करने में हेल्प मिलेगा।
तो ये आपको मिलेगा पेज नंबर 84 में। पेज नंबर 84 का टॉप में आप देखेंगे कि उसमें एक लाइन लिखा है कि even at the end of nineteen century less than 20% of total workforce was employed in technologically advance industrial sector. 20% से भी कम वर्कर जो थे वो यहाँ पे एम्प्लॉयड थे। यहाँ पे लिखा हुआ है 80%, तो ये हो गया रॉन्ग स्टेटमेंट, ये फॉल्स हो जाएगा, समझे कि नहीं। चलिए दूसरा, the international market for fine textiles was dominated by India till the eighteen century, तो ये तो राइट स्टेटमेंट है, true. American civil war resulted in the deduction of cotton export from India. जब अमेरिका में सिविल वॉर हुआ तो इससे कॉटन एक्सपोर्ट इंडिया से रिड्यूस हो गया, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, इंक्रीज हो गया उल्टा, क्योंकि ब्रिटेन को जब यहाँ से अमेरिका से रॉ कॉटन मिलना बंद हो गया तो ब्रिटेन इंडिया से कॉटन मंगाने लग गया, तो इंडिया का कॉटन एक्सपोर्ट इंक्रीज होना चाहिए, ठीक है। चलिए, और D, the introduction of fly shuttle enabled handloom worker to improve their productivity. हाँ, इससे प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो गया, अब वाइडर क्लोथ ये लोग प्रोड्यूस कर पा रहे थे, प्रोडक्टिविटी पर वर्कर बढ़ गया था, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा ट्रू। तो ये फर्स्ट में फॉल्स, फिर है ट्रू, फिर है फॉल्स और फिर है ट्रू, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया। और बाकी ये सब explain the following, what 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 explain what is mean by proto industrialisation, ये सब डिस्कस कर चुके हैं डिटेल में। बाकी ये सब का आंसर अगर आपको डिटेल में चाहिए तो आपको मेरे वेबसाइट में जाना पड़ेगा, W W W dot C B S E guidance web dot com. यहाँ पे जाएंगे और क्लास टेन वाले सेक्शन पर चैप्टर के नेम पे क्लिक करेंगे तो इस चैप्टर से जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स है वो सब एक जगह पे आपको मिल जाएगा। तो अभी आप चैप्टर समझ लीजिए अच्छे से, जैसे हम अंडरलाइन किए हैं, उम्मीद करते हैं आप भी अंडरलाइन कर लिए होंगे। वो आपका बेस मटेरियल तो हो ही गया, साथ ही साथ जो वेबसाइट पर हम क्वेश्चंस दे रखे हैं उसको आप प्रिपेयर कर लीजिए। इतना कर लेंगे तो काफ़ी होगा, इस चैप्टर के लिए आप पूरे तरीके से तैयार हो जाएंगे, समझे। चलिए, तो इतना ही था ये वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर एक लाइक कीजिए, कोई अगर कन्फ्यूजन है मन में तो बेझिझक कमेंट करके पूछिए, ठीक है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और चैनल पर देखिए और भी कई सारे सब्जेक्ट के वीडियो है, साइंस के, मैथ्स के, इंग्लिश के, आपको वो भी हेल्प करेंगे, आप देख सकते हैं एक बार। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.